Hello students, welcome to the official YouTube channel of Origin Coaching. आज हम आपको क्लास स्टार्ट कर रहे हैं क्लास ट्वेल्थ के इंग्लिश मीडियम का physics, वो भी वन शॉट। देखिए, सबसे पहले मैं आपको अपनी प्लानिंग बता दूं कि हम इस वीडियो में पूरे चैप्टर को वन शॉट में कंप्लीट करेंगे और ऐसा भी नहीं कि उसको हम सुपरफिशियल पढ़ा देंगे फटाफट, पूरा डिटेल में। ऐसा करने के पीछे हमारा पर्पज़ है कि आप एक ही वीडियो पे पूरे चैप्टर की तैयारी एक साथ कर सकेंगे और वो पूरा कंटेंट्स आपके कंप्लीट हंड्रेड परसेंट सिलेबस पर होगा। इंग्लिश मीडियम का क्लास होगा और हम हर टॉपिक के बाद जहां पर ज़रूरी हो साथ में न्यूमेरिकल्स भी कराएंगे। साथ ही आपको एक इंपॉर्टेंट बात मैं आपको ये बता दूं कि वन शॉट हमारा किसी चैप्टर का दो पार्ट में बनेगा। पहला पार्ट जो आप देख रहे हैं वो पूरा थ्योरी, पूरा कॉन्सेप्ट और पूरे फार्मूला के डेरिवेशन पर होगा और सेकंड पार्ट इसी पर बेस्ड प्योर न्यूमेरिकल्स होगा। न्यूमेरिकल्स अभी मैं साथ में भी कराऊंगा, लेकिन न्यूमेरिकल का एक वीडियो और बनेगा। इस तरह से ये दो पार्ट, किसी भी चैप्टर के दो पार्ट का देखने के बाद आप हंड्रेड परसेंट प्रिपेयर हो जाएंगे। आपको फिर वहां पर कहीं से कुछ भी और कंटेंट्स का जरूरत नहीं पड़ेगा। हंड्रेड परसेंट सिलेबस पर बेस्ड मेरा लेक्चर होगा। आपको इस लेक्चर का कंप्लीट नोट्स, पूरा हंड्रेड परसेंट नोट्स जैसा मैं पढ़ाऊंगा वो पूरा नोट्स आपको हमारे एप्लीकेशन पर मिलेगा। आप उस नोट्स के हेल्प से और इस लेक्चर के हेल्प से आप जिस बोर्ड के भी स्टूडेंट होंगे, CBSE board, ICSE board, regional board, state board के जिस जिस किसी भी बोर्ड के स्टूडेंट आप होंगे, आप हंड्रेड परसेंट मार्क्स गेन कर सकते हैं। प्लस कॉम्पिटिटिव के लेवल तक डेप्थ पर हम आपसे इस क्लास में लेक्चर करेंगे। तो आप रेडी हो जाइए पढ़ने के लिए और वन शॉट में आपको हंड्रेड परसेंट सिलेबस के साथ हम इस वीडियो में आपको कंप्लीट कराएंगे। चलिए तो हम क्लास स्टार्ट करें। और हमारा आज का जो चैप्टर है क्लास ट्वेल्थ का सिलेबस का पहला chapter electric charges and field. Electric charges and field हमारा पहला चैप्टर है और इस चैप्टर से हम क्लास स्टार्ट करते हैं। बिल्कुल जीरो लेवल से स्टार्ट करेंगे आपके साथ में डिस्कशन पूरे फार्मूला डेरिवेशन के साथ में। देखिए, तो सबसे पहले हम देखें कि हमारे चैप्टर का जो नाम है Electric Charges. Electric Charges, देखो हमारा चैप्टर है Electric Charges and field. तो सबसे पहले हम चैप्टर का जो मेन हेडिंग है उसके कॉन्सेप्ट पर डिस्कस करें तो हमारे चैप्टर में दो टेक्निकल वर्ड यूज हुए हैं, इलेक्ट्रिसिटी एंड चार्ज। तो सबसे पहले देखें भाई, what is electricity, what is the concept of electricity.
तो बेसिकली हमारा जो पूरा यूनिवर्स है, पूरा हमारा जो गैलेक्सी है, वो चार्ज से, सॉरी, एनर्जी से मिलके बना हुआ है। हर तरह का एनर्जी जो आप अपने सराउंडिंग में देख रहे हो, वहाँ पर कुछ भी नहीं हो रहा है, ओनली एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है। एग्जैक्टली उसी तरह से electricity is also the form of energy. Electricity भी एनर्जी का एक फॉर्म है। आगे हम देखेंगे कि किस तरह से इस एनर्जी के बारे में पता चला। तो electricity is the form of energy. Electricity energy के एक फॉर्म है। कभी आपसे कोई पूछे व्हाट इज इलेक्ट्रिसिटी, आप सिंपल वर्ड में आंसर दे सकते हो कि electricity is the form of energy. अब इलेक्ट्रिसिटी का प्रॉपर हमको जानकारी कैसे मिला, इसकी बहुत लंबी स्टोरी है, बहुत बड़ी हिस्ट्री है, लेकिन मैं सीधा पॉइंट टू पॉइंट आपसे बात करूं तो बेंजामिन फ्रैंकलिन ने सबसे पहले इसको प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस किया। बेंजामिन फ्रैंकलिन ने जो एक्सपीरियंस किया वो मैं आपको अभी एक्सप्लेन करता हूं। उसके बेस पर हम कॉन्सेप्ट ऑफ चार्ज को समझते हैं कि चार्ज का कॉन्सेप्ट कहाँ से आया। यहाँ पर मैंने मोस्टली जितने भी, एक चीज़ आप हमेशा ध्यान में रखना, यदि आपको बोर्ड एग्जाम में अच्छा मार्क्स स्कोर करना है तो डेफिनेशन, साइंटिस्ट के रूल्स के स्टेटमेंट, ये आपको वर्ड टू वर्ड लर्न होना चाहिए, तभी आप अच्छा स्कोर करोगे। इसलिए मैंने अपने वीडियो में जहाँ पर किसी साइंटिस्ट का स्टेटमेंट है, रूल्स हैं, डेफिनेशन है, उनको मैंने आपको कंप्लीट दिया हुआ है, वहाँ से आप स्टडी करके साथ में नोट्स भी बना सकते हैं। तो देखिए चार्ज क्या है, मैं इस पर आपसे इस डेफिनेशन पर बाद में डिस्कस करूंगा एक बार। पहले मैं आपको बता दूं कि बेंजामिन फ्रैंकलिन का एक्सपेरिमेंट क्या रहा। Benjamin Franklin kite experiment. Benjamin Franklin का काइट एक्सपेरिमेंट क्या था? एक्चुअल में बेंजामिन फ्रैंकलिन जो यूएसए के साइंटिस्ट थे, और ये साइंटिस्ट होने के साथ साथ और बहुत सारी प्रतिभा इनमें थी। ऐसा बोला जाता है बेंजामिन फ्रैंकलिन के बारे में कि इनमें 10 लोगों की प्रतिभा थी। ये अच्छे प्लेयर थे, पॉलिटिशियन थे, आर्ट में, पेंटिंग, म्यूजिक सब में इनका अच्छा कमांड था, और साथ ही एक अच्छे स्पोर्ट्समैन थे। काइट फ्लाइंग पर इनका बहुत इंटरेस्ट था। पतंग उड़ाते थे और वहाँ पर पतंग का कंपटीशन होता है, बहुत हाइट तक पतंग उड़ाते हुए कंपटीशन होता है। जैसे हमारे इंडिया में भी गुजरात वगैरह बहुत से स्टेट में मकर संक्रांति में पतंग उड़ाते हैं, आपको मालूम है। उसी तरह से बेंजामिन फ्रैंकलिन जब पतंग उड़ा रहे थे तो पतंग उड़ाने के दौरान इन्होंने क्या देखा कि इनका पतंग जब बहुत हाइट में था, यहाँ पर मैं एक सिंबॉलिक फिगर बना देता हूँ, इस तरह से इनका पतंग जब बहुत हाइट में था तो पतंग उड़ाते समय इन्होंने क्या देखा कि अचानक जब आसमान में बिजली चमकने लगी, लाइटनिंग होने लगा, लाइटनिंग कंडक्टिंग के कारण उन्होंने देखा कि जब भी लाइटनिंग होता है, स्काई में जब भी लाइटनिंग होता है तो उस दौरान इनको अपने थ्रेड पर कुछ इलेक्ट्रिकल स्पार्किंग या शॉक ऑब्जर्व होता है। एक्चुअल में उनका थ्रेड बारिश से भीगा हुआ रहता है, तो बारिश से भीगा रहने पर वो कंडक्टर हो जाता है।
इस तरह से फर्स्ट टाइम उन्होंने इसको एक्सपीरियंस किया कि जब भी स्काई में लाइटनिंग होता है तो कुछ अजीब तरह का एहसास उनको थ्रेड से होता था। इसको उन्होंने ऑब्जर्व किया। देखो साइंस के जितने भी कॉन्सेप्ट हैं वो नेचुरल इवेंट से आए हैं, चाहे न्यूटन ने एप्पल को ड्रॉप होते हुए देखा, चाहे बेंजामिन फ्रैंकलिन ने लाइटनिंग देखा, मैक्सिमम कॉन्सेप्ट नेचुरल इवेंट से आते हैं। इसीलिए बोलते हैं physics is the study of nature and natural phenomena. ये physics का बेसिक डेफिनेशन ही है। तो यहाँ पर इनको वॉच किया और बाद में उन्होंने यहाँ पर एक की रिंग पर बहुत से कीज को यहाँ पर उन्होंने लटकाया। उन्होंने रेशम के एक ऐसे धागे से उसको लटकाया और उस एक्सपेरिमेंट को बार बार उन्होंने किया, उस इवेंट्स को ऑब्जर्व किया। तो देखा कि जब भी लाइटनिंग होता था तो वो जो कीज है उसमें मूवमेंट होता था वो दूर हो जाते थे। ये सब ऑब्जर्वेशन उन्होंने देखा और सबसे पहले बेंजामिन फ्रैंकलिन ने ही सबसे पहले इस काइट एक्सपेरिमेंट के बेस पर डिक्लेयर किया और बोला कि यहाँ पर जो लाइटनिंग दिखता है एक्चुअल में वो इलेक्ट्रिसिटी है, यह लाइट नहीं यह इलेक्ट्रिसिटी है। ये कॉन्सेप्ट आया और यहाँ से फिर सोचना स्टार्ट हुआ कि एक्चुअल में स्काई में जो लाइटनिंग होता है किस कैसे होता है, क्यों होता है। तो वहाँ से जो कॉन्सेप्ट सामने आया वो है कि यहाँ पर क्लाउड्स के बीच में फ्रिक्शन होते हैं। क्लाउड्स के बीच में क्या होते हैं, फ्रिक्शन होते हैं। That means friction is the basic concept और origin of the production of electricity. सबसे पहले ये पता चला कि फ्रिक्शन के कारण इलेक्ट्रिसिटी डेवलप होता है, क्योंकि स्काई में क्लाउड्स कोलिजन करते हैं, क्लाउड्स आपस में टकराते हैं या अगल-बगल से गुजरते समय एक दूसरे से फ्रिक्शन करते हैं और इसी के कारण क्या होता है, वहां पर इलेक्ट्रिसिटी डेवलप होता है। तो चार्ज का जो डेफिनेशन आया, देखिए यहाँ पर चार्ज के डेफिनेशन में हमने लिखा हुआ है electric charge in an intrinsic property. Intrinsic मतलब होता है उसके अंदर की प्रॉपर्टी, कि किसी भी एटम के अंदर का उसका इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी है कि उसके पास पॉजिटिव और निगेटिव चार्ज ऑलरेडी होते हैं, लेकिन positive negative charge neutralise condition में रहते हैं, इसलिए वो चार्ज शो नहीं करता। Of the elementary particles such as electrons and proton, electrons and protons of an atom of the substances which make it possible for them to exert electrical force and to respond to electrical force. Electricity is a scalar physical quantity. ये आप ध्यान में रखना, इलेक्ट्रिसिटी क्या है, charge, sorry charge, charge is a scalar quantity. Charge एक स्केलर क्वांटिटी होता है। ये चार्ज का डेफिनेशन है और यहां से हमको पता चलता है कि friction is the origin of electricity. अब हम डिस्कस करें कि एक्चुअल में जो इलेक्ट्रिसिटी का बेसिक कॉन्सेप्ट है, electronic theory of frictional electricity. देखो सबसे पहले क्या हुआ कि जब फ्रिक्शन के बारे में पता चला तो इस फ्रिक्शन को लैब में एक्सपेरिमेंट करना स्टार्ट किए। तो बेसिक एक्सपेरिमेंट जो इसमें हुए, इसमें से कुछ एक्सपेरिमेंट मैं आपको शेयर करता हूं। देखो, बेसिक एक्सपेरिमेंट इसमें ये हुए कि सबसे पहले जो लैब में एक्सपेरिमेंट हुआ, ये मैं आपको समझा रहा हूं लैब का एक्सपेरिमेंट। काइट एक्सपेरिमेंट के बाद लैब में देखा गया कि भाई फ्रिक्शन से इलेक्ट्रिसिटी डेवलप हो रहा है, तो क्यों ना लैब में फ्रिक्शन करके चार्ज डेवलप या इलेक्ट्रिसिटी डेवलप करने का को ट्राई किया जाए। तो सबसे पहले एक एक्सपेरिमेंट हुआ कि हमने क्या किया, एक ग्लास राड ले लिया, ये हमने एक ग्लास का राड ले लिया और इस ग्लास के राड को हमने क्या किया, आ, सिल्की ग्लास से, या इसको तो कैट का जो हेयर होता है उससे सबसे पहले एक्सपेरिमेंट हुआ था, बिल्ली के ऊपर जो बाल होता है उसके बॉडी में, उससे फ्रिक्शन कराया इस तरह के ग्लास राड को और उसको फ्रीली सस्पेंडेड कर दिया। इसको फ्रीली सस्पेंडेड करने के बाद एक और ग्लास राड लेके आए और इस ग्लास राड को भी क्या किया गया, फ्रीली सस्पेंडेड किया गया इस तरह से फ्रिक्शन करा के। और जब दोनों ग्लास राड को हम पास लेके आते हैं तो ग्लास, ग्लास राड को पास लेके आने पर क्या हुआ कि इस तरह से ये ग्लास राड इस ग्लास राड को क्या करता है, रिपल करता है। यहाँ पर ध्यान रखना कि यहाँ पर रिपल्सन हुआ, यहाँ पर रिपल्सन हुआ ग्लास राड ग्लास राड के बीच में। ये एक्सपेरिमेंट नंबर फर्स्ट था। अब क्या किया, इस एक्सपेरिमेंट को हमने थोड़ा दूसरे तरीके से किया लैब में। कैसे किया देखो, ये एक ग्लास राड लिया और ग्लास राड को इसी तरह से फ्रिक्शन करके हमने फ्रीली सस्पेंडेड कर दिया। और अब जो दूसरा राड लिया उसको ग्लास राड ना लेके हमने इसको एबोनाइट का राड लिया। जब एबोनाइट का राड लिया गया और एबोनाइट के राड को जब हम ग्लास राड के पास लाते हैं फ्रिक्शन करा के, तो यहाँ पर देखा गया कि यहाँ पर अट्रैक्शन होता है, यहाँ पर अट्रैक्शन होता है। इस तरह से टू इवेंट्स देखने को मिला, एक रिपल्सन का, एक अट्रैक्शन का। तो हमको मैग्नेट के बारे में पहले से पता था कि भाई मैग्नेट में टू पोल्स होते हैं, नॉर्थ और साउथ पोल, क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी के बहुत पहले हम मैग्नेट के बेसिक प्रॉपर्टीज को जानते थे। तो वहां ये पता चला कि जैसे नॉर्थ और नॉर्थ पोल में रिपल्सन होता है, नॉर्थ और साउथ पोल में अट्रैक्शन होता है, जस्ट उसी तरह से यहाँ पर भी कोई नॉर्थ और साउथ पोल की तरह कोई दो चीज तो होगा, तभी तो टू टाइप के इवेंट्स देखने को मिले। तो यहाँ पर फिर चार्ज का कॉन्सेप्ट आया और चार्ज यहाँ से इमेजिन किया गया। क्या इमेजिन किया गया? कन्वेंशन है, एक्चुअल में चार्ज कन्वेंशन है। चार्ज को माना गया कि भाई जब यहाँ पर ग्लास राड ग्लास राड में जब रिपल्सन हो रहा है, that means दोनों में सिमिलर टाइप के चार्जेस होंगे और इसको बोला गया पॉजिटिव चार्ज। मतलब स्टार्टिंग में बोला गया कि ग्लास राड में जो चार्ज डेवलप हो रहा है that is positive charge and the Charge developed on ebonite is negative charge. ये सबसे पहले इमेजिन किया गया, इसीलिए यहाँ पर ग्लास राड ग्लास राड के बीच में रिपल्सन हुआ और यहाँ पर ग्लास राड और एबोनाइट के राड के बीच में अट्रैक्शन हुआ। तो ये बेसिक कॉन्सेप्ट है जो स्टार्टिंग में फ्रिक्शन के कॉन्सेप्ट से आया। क्लियर? देखो मैं क्लास भले ही यह वन शॉट है, लेकिन आपको स्टार्टिंग में मैं बता दिया कि पूरा टॉपिक पूरे डेप्थ में डिस्कस करूंगा, इसलिए आप ऐसा मत समझना कि वन शॉट वीडियो जनरली बहुत स्किप करके फटाफट पढ़ा दिया जाता है, ऐसा नहीं है। ये पूरा हंड्रेड परसेंट डेप्थ में सिलेबस है। बस मैं ऐसा इसलिए कर रहा हूं ताकि स्टूडेंट्स का टाइम वेस्ट मत हो छोटा छोटा पार्ट पार्ट में वीडियो देखने के लिए, और वो सिंगल सिटिंग में लंबे पोर्शन को कवर कर सके, क्योंकि हायर क्लास में लॉन्ग सिटिंग बहुत जरूरी है। आप दस मिनट, पंद्रह मिनट, बीस मिनट पढ़ाई करेंगे तो आप कुछ नहीं कर पाएंगे, आपको थोड़ा सा थ्री आवर्स फोर आवर्स का सिटिंग चाहिए। तो पूरा डेप्थ में पढ़ाऊंगा मैं उसको। तो देखिए यहाँ से क्या पता चला कि बेसिकली फ्रिक्शन से चार्ज डेवलप होता है, लेकिन यहाँ पर प्रॉपर ये एक्सप्लेन नहीं हो पाया कि ग्लास राड में ही पॉजिटिव चार्ज डेवलप होगा, लेकिन ऐसा नहीं है, ग्लास राड में निगेटिव चार्ज भी डेवलप हो सकता है। तो ये जब आगे हमने मॉडर्न टाइम में जब इस पर स्टडी किया तो ये पता चला कि आफ्टर फ्रिक्शन उसमें इलेक्ट्रॉन का जो ट्रांसफर होता है उसके बेस पर पॉजिटिव निगेटिव चार्ज बनता है। तो हमारा जो पहला कॉन्सेप्ट हम इसमें समझेंगे that is electronic theory of frictional electricity. देखो इलेक्ट्रिसिटी डेवलप करने के हमारे पास कई तरीके हैं, जिसमें से मेन तरीका है एक फ्रिक्शनल इलेक्ट्रिसिटी और सेकंड इज इलेक्ट्रोस्टैटिक इंडक्शन। ये हम दो तरीके से इलेक्ट्रिसिटी डेवलप कर सकते हैं। तो पहले हम फ्रिक्शनल इलेक्ट्रिसिटी पर बात करें, जो भी हम उसी पर डिस्कस कर रहे हैं। तो इलेक्ट्रॉनिक थ्योरी क्या कहता है? इलेक्ट्रॉनिक थ्योरी का कॉन्सेप्ट कहता है कि सपोज अपने पास टू टू अलग अलग डिफरेंट टाइप के सपोज एटम है। सपोज एक एटम हमने ये इमेजिन कर लिया और सेकंड एटम सपोज हमने ये इमेजिन कर लिया। टू डिफरेंट डिफरेंट टाइप के एटम्स हैं। ये थ्योरी बहुत ध्यान से समझना, क्योंकि इसी के बाद आपको समझ में आएगा कि एक्चुअल में इलेक्ट्रिसिटी है क्या। अब ये एटम ये है, एक ये है, इसके न्यूक्लियस में पॉजिटिव चार्ज है, इसके भी न्यूक्लियस में पॉजिटिव चार्ज प्रोटॉन होता है, और इलेक्ट्रॉन्स क्या होते हैं, इसके अराउंड चारों तरफ क्या करते हैं, मोशन करते हैं, सर्कुलर मोशन भी करते हैं एज वेल एज वो रोटेशनल मोशन भी करते हैं। तो आउटर मोस्ट ऑर्बिटल में जो इलेक्ट्रॉन होते हैं, इसके आउटर मोस्ट ऑर्बिटल में जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो अपने न्यूक्लियस के साथ में लूजली बाउंडेड होते हैं। ये न्यूक्लियस के साथ में लूजली बाउंडेड होते हैं, क्योंकि आगे हम कूलाम्स लॉ में पढ़ेंगे कि जैसे जैसे चार्जेस के बीच के डिस्टेंस इंक्रीज होते जाते हैं तो उनका फोर्स डिक्रीज होते जाता है। तो आउटर मोस्ट ऑर्बिटल्स में जो इलेक्ट्रॉन होते हैं, जिसको जनरली हम फ्री इलेक्ट्रॉन भी कहते हैं, ये इलेक्ट्रॉन अपने न्यूक्लियस के साथ लूजली बाउंडेड होते हैं। अब जब दोनों एटम के बीच में हम फ्रिक्शन कराते हैं, जब दोनों के बीच में हम फ्रिक्शन कराते हैं, जैसा कि हमने कॉन्सेप्ट, यही कॉन्सेप्ट हमने बेंजामिन फ्रैंकलिन के काइट एक्सपेरिमेंट से और ग्लास रॉड एबोनाइट से लिया। तो जब इसके बीच में हम इस तरह से फ्रिक्शन कराते हैं तो आफ्टर फ्रिक्शन इनके जो इलेक्ट्रॉन होते हैं, ये इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, एक्सटर्नल एनर्जी गेन कर लेते हैं। एक्सटर्नल एनर्जी गेन करने के बाद ये एक्साइटेड कंडीशन में आ जाते हैं, ये एक्साइटेड हो जाते हैं और एनर्जी गेन करने के बाद वो एक, दोनों में से कोई भी एक एटम का जो इलेक्ट्रॉन होता है वह अपने ऑर्बिटल को छोड़ के दूसरे को ज्वाइन कर लेता है, दूसरे को ज्वाइन कर लेता है इस तरह से। मतलब इसमें एटम ए का जो इलेक्ट्रॉन है वो एटम बी में ट्रांसफर हो गया। तो स्टार्टिंग में जब फ्रिक्शन हम नहीं कराए थे तो उसमें number of electron number of proton के इक्वल होता है, तो उस टाइम में वो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होता है। जनरली जिस बॉडी में चार्ज नहीं होता उसमें number of electron number of proton के इक्वल होता है, इसलिए इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन क्या करते हैं, अपने निगेटिव और पॉजिटिव चार्ज होने के कारण वो अपना एक दूसरे को न्यूट्रलाइज कर देते हैं, न्यूट्रल कर देते हैं। लेकिन जैसे ही इलेक्ट्रॉन ये देता है, डोनेट करता है, तो इस, इस बॉडी में पॉजिटिव चार्ज डेवलप हो जाता है, क्योंकि लूज करता है। ये इलेक्ट्रॉन क्या करता है, लूज करता है, और ये क्या करता है, इलेक्ट्रॉन गेन करता है, इसलिए क्या बन जाता है, निगेटिव चार्ज बन जाता है। इस तरह से after friction, after friction who lose electron is positive charge and who gain electron is called negative charge. तो यहाँ पर एक ग्लास रॉड एबोनाइट का जो कॉन्सेप्ट था वो यही था कि जब हमने उसको फ्रिक्शन कराया तो फ्रिक्शन कराने से जो चार्ज देते हैं, जो चार्ज देता है वो पॉजिटिव बन जाता है, जो रिसीव करता है वो निगेटिव बन जाता है। आपने कभी ऐसा आ, कभी इस तरह से आपने खेला होगा, इस तरह से आप बचपन में किए होंगे कि हम किसी बच्चे को, किसी भी आदमी को चेयर में बिठा दें, प्लास्टिक के चेयर में, और उसके पैर ऊपर हो, ज़मीन पर ना हो, और उसको अपन क्लास से फ्रिक्शन कराएं, और क्लास से फ्रिक्शन कराने के बाद जब उसके बॉडी को टच करते हैं तो इलेक्ट्रिक शॉक लगता है। आप में से बहुत से स्टूडेंट्स ने ऐसा कभी किया होगा या नहीं किया होगा तो आप देख सकते हैं, इतना शॉक नहीं लगेगा कि आपको कुछ प्रॉब्लम हो, थोड़ा शॉक लगेगा, आप उसको एक्सपीरियंस कर सकते हैं। ये सब क्या है, cause of the production of charge, that is frictional electricity. After friction, after friction who lose electron is positive charge and who gain electron is called negative charge. तो ये होता है फ्रिक्शनल इलेक्ट्रिसिटी का कॉन्सेप्ट। यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट बात आपको नोट करके रखना है, वो ये है कि इलेक्ट्रॉन पर जो चार्ज होता है, इलेक्ट्रॉन पर जो चार्ज होता है वो 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb होता है, यह निगेटिव होता है। और प्रोटॉन पर जो चार्ज होता है वह पॉजिटिव 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb होता है। दैट मीन्स इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन पर अमाउंट ऑफ चार्ज क्या होता है, इक्वल होता है।
लेकिन इनके मास अलग अलग होते हैं। मास ऑफ इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन का जो मास होता है वह 9.1 point one into ten to the power minus thirty one K G होता है, और mass of the proton, proton का जो मास होता है वह 1.67 point six seven into ten to the power minus twenty seven K G ये होता है। ये आपको याद करके रखना है, ये इसका mass. That means proton heavy particle होता है इसीलिए न्यूक्लियस में होता है, और इलेक्ट्रॉन लाइट पार्टिकल होता है इसलिए न्यूक्लियस के अराउंड क्या करता है, वो घूमता है। ये ध्यान रखना। अब यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट, कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट आपको ध्यान में रखना है। वो ये है कि जब कोई भी, जब कोई भी एटम इलेक्ट्रॉन लूज करता है, दैट मीन्स निगेटिव चार्ज बनता है, तो मास उसका डिक्रीज होता है। ठीक है, आफ्टर निगेटिव चार्ज जब किसी भी पार्टिकल में निगेटिव चार्ज डेवलप होता है तो निगेटिव चार्ज डेवलप होने से मास डिक्रीज होता है, मास डिक्रीज होता है। अब जब कोई भी पार्टिकल पॉजिटिव चार्ज बनता है, जब कोई भी चार्ज पार्ट होता है तो उसका मास, उसका मास क्या होता है, इंक्रीज होता है। ये ध्यान रखना, उसका मास इंक्रीज होता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जब ये इलेक्ट्रॉन लूज करता है तो इलेक्ट्रॉन का मास भी है। ये देखो इलेक्ट्रॉन का मास है, तो इलेक्ट्रॉन का अपना मास होता है, तो इतना मास, एक इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन यदि किसी एटम से दूसरे एटम को ज्वाइन करता है तो उस एटम में 9.1 point one into ten to the power minus thirty one K G उसका मास डिक्रीज हो जाता है, क्योंकि उसने एक इलेक्ट्रॉन डोनेट कर दिया। तो ये बात आप ध्यान में रखना कि जब हम किसी भी बॉडी में निगेटिव चार्ज डेवलप करते हैं तो निगेटिव चार्ज डेवलप करने से क्या होता है, उसका मास डिक्रीज हो जाता है, और जब किसी बॉडी में पॉजिटिव चार्ज डेवलप करते हैं तो उसका मास इंक्रीज हो जाता है। अभी हम इसके चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन को आपको एक्सप्लेन करेंगे कि कैसे कैसे बॉडी को कॉन्टेक्ट में लाते हैं तो चार्ज किस तरह से डिस्ट्रीब्यूट होता है। देखो, आपको एक चीज़ आप हमेशा ध्यान में रखना, यदि आपका कॉम्पिटिटिव टारगेट है तो आप physics को बहुत डेप्थ में स्टडी करो। फर्स्ट फंडा वही है कि कॉन्सेप्ट आपको बहुत अच्छा क्लियर होना चाहिए, क्योंकि मैंने देखा है, मेरा बहुत लॉन्ग टीचिंग एक्सपीरियंस है, मैंने देखा है कि बहुत से स्टूडेंट IIT JEE NEET की प्रिपरेशन में बहुत डिफिकल्ट लेवल के न्यूमेरिकल्स पे अपना स्टडी ज़्यादा फोकस करते हैं और उस पर अपना वर्क स्टार्ट करते हैं, बहुत हार्ड वर्क करते हैं, बट कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होने के कारण वो उनको समझ में नहीं आता। ये मैंने देखा है। <clears throat> तो मेरा आप सबको सजेशन है कि पहले आप अपने फाउंडेशन, पहले आप अपने फाउंडेशन को अच्छा से स्ट्रांग करिए, और जब आप फाउंडेशन स्ट्रांग करोगे, बेसिक कॉन्सेप्ट आपका क्लियर रहेगा, तो आगे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। इस तरह से छोटी-छोटी बातों को आपको समझना है। मैं कोशिश करूंगा कि हर मैटर पर आपसे मैं डीपली डिस्कस करूं। अब हम देखते हैं थोड़ा सा इलेक्ट्रोस्टैटिक इंडक्शन। ये तो चार्ज डेवलप होने का फ्रिक्शन इलेक्ट्रिसिटी का केस हुआ।
इलेक्ट्रोस्टैटिक इंडक्शन में होता क्या है कि सपोज हमारे पास कोई इस तरह से एक चार्ज बॉडी है, यहाँ पर भी हम इमेजिन कर लेते हैं कि सपोज ये अपने पास एक बॉडी है और एक दूसरा है, सपोज ये सेकंड नंबर का है ये। अब यहाँ पर होता क्या है, जो फर्स्ट नंबर का चार्ज, फर्स्ट नंबर की जो बॉडी है ये ए है सपोज, इसमें हमने ऑटोमेटिकली इसको प्लस चार्ज दिया हुआ है, दैट मीन्स ये चार्ज बॉडी है, पहले से इसमें चार्ज है और इसमें अभी चार्ज नहीं है, चार्ज इसका जीरो है, ये भी बॉडी है। तो इंडक्शन का मतलब क्या होता है कि जैसे किसी भी चार्ज बॉडी के पास, इसके पास ऑलरेडी पॉजिटिव चार्ज पहले से है, इसके पास हम यदि किसी न्यूट्रल बॉडी को लेके आते हैं जिसमें चार्ज नहीं है, तो इसके पास में जब लेके आते हैं तो ड्यू टू इंडक्शन, इंडक्शन के कारण क्या होता है, ये पॉजिटिव चार्ज का नेचर होता है कि अपने नियर में जो न्यूट्रल चार्ज बॉडी है उसके निगेटिव चार्ज पार्टिकल को अपने तरफ अट्रैक्ट करता है। इस तरह से ये उसको अपने तरफ अट्रैक्ट करता है और इसके इस एंड में, इस एंड में निगेटिव चार्ज डेवलप कर देता है और इसके आउटसाइड में मतलब दूसरे साइड में पॉजिटिव चार्ज अपने आप सेपरेट हो जाते हैं। That is polarization of the electron and proton कह सकते हैं, पोलराइज हो जाते हैं वो, और इस तरह से इस बॉडी में भी चार्ज डेवलप हो जाता है। ये प्रोसेस कहलाता है इलेक्ट्रोस्टैटिक इंडक्शन। इस तरह से चार्ज हम टू टाइप से डेवलप कर सकते हैं। आफ्टर फ्रिक्शन, तो फ्रिक्शन करते हैं तो दोनों में पहले से कोई चार्ज नहीं होता, दोनों में डेवलप हो जाता है। And the second is due to induction. Induction में एक चार्ज बॉडी में पहले से चार्ज होना जरूरी है, तभी वो दूसरे बॉडी में चार्ज डेवलप करता है। क्लियर? तो ये है हमारा electronic theory and electrostatic induction. यहाँ पर कुछ कॉन्सेप्ट आपको बहुत ध्यान से समझना है, वो ये है कि कुछ नोट मैं आपको बता रहा हूँ, इसको आप स्पेशली केयर करना। वो ये है कि देखो कुछ एग्जाम्पल मैं आपको दे रहा हूँ, फटाफट ये मैं बता दूं आपको कि जैसे ये एक चार्ज बॉडी है और ये दूसरा एक चार्ज बॉडी है। नोट नंबर फर्स्ट, ये ए है, ये बी है, इस पे सपोज Q1 चार्ज है, इस पे सपोज Q2 चार्ज है। अब इन दोनों को हमने क्या किया, ये दोनों चार्ज बॉडी को हमने एक दूसरे के कांटेक्ट में लाया। इस तरह से हमने एक दूसरे के कांटेक्ट में लाया ए और बी को, और कुछ देर तक साथ में रखा, और इसके बाद फिर हमने क्या किया, दोनों को फिर सेपरेट कर दिया। ये ए है और ये सपोज क्या है, बी है। दोनों को हमने कुछ देर तक साथ में रखा, उसके बाद फिर हमने क्या किया, उसको सेपरेट कर दिया, अलग-अलग कर दिया। तब इसमें जो टोटल चार्ज होगा अलग करने के बाद, ये होगा Q1 plus Q2 upon two, और इसमें भी हो जाएगा Q1 plus Q2 upon two. That means charge क्या होते हैं, इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाते हैं। चार्ज इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है, दैट मीन्स इसमें जितना चार्ज था और इसमें जितना चार्ज था दोनों का सम अपॉन टू हो जाता है, चार्ज एवरेज हो जाता है। ये ध्यान रखना, ये कॉन्सेप्ट आपको न्यूमेरिकल्स बनाते समय काम आएगा। Okay, now second is, second concept is, देखो दूसरा पॉइंट आप ध्यान से समझना। सपोज अपने पास कोई एक चार्ज बॉडी है, ये ए है और एक बी है।
ये ए और बी दो चार्ज बॉडी है, और यदि हमने क्या किया, ये दोनों चार्ज बॉडी, सपोज इसमें क्यू चार्ज है, इसमें क्यू चार्ज है और ये इसमें कोई चार्ज नहीं है, इस तरह से कोई चार्ज नहीं है। अब हमने इन दोनों को भी क्या किया, कांटेक्ट में किया, ये ए और बी को हमने कांटेक्ट में कर दिया। अब ऐसा करने के बाद, ऐसा करने के बाद जब दोनों को हमने सेपरेट किया तो सपोज ये एक चार्ज बॉडी है और ये बी एक चार्ज बॉडी है, तो एक Q1 चार्ज आ गया, इसमें Q2 चार्ज आ गया ड्यू टू इंडक्शन। अभी मैंने आपको बताया इसके पास Q चार्ज था, इसके पास कोई चार्ज नहीं था। हमने दोनों को कांटेक्ट में रखा, कांटेक्ट में रखने के बाद हमने क्या किया, दोनों को फिर सेपरेट कर दिया, तो एक में Q1 एक में Q2 चार्ज डेवलप हो गया। और इस तरह से यहाँ पर जो प्रॉपर्टी इसका डेवलप होगा वो ये है, ध्यान रखना, Q1 is always greater than or equal to Q2। कई बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम में कॉन्सेप्ट पूछा गया है कि टच करने के बाद जब दोनों को अलग करेंगे तो पहले बॉडी में जो पहले जिसके पास चार्ज था उसका चार्ज आफ्टर, अ, सेपरेशन, सेपरेट करने के बाद उसमें जो चार्ज होगा उसका जो वैल्यू होगा वह ग्रेटर होगा सेकंड से। दैट मीन्स दोनों का जो रेशियो होगा, दोनों का जो रेशियो होगा इसको हम क्या कह सकते हैं, therefore Q1 ratio Q2 is always greater than or equal to 1। ये होता है, ये ध्यान में रखना, ठीक है। इस तरह से ये दोनों को हम समझ सकते हैं। तो ये कॉन्सेप्ट आपको ध्यान में रखना है। ऐसे चार्ज के जो कॉन्सेप्ट हैं ये न्यूमेरिकल्स बनाने में ये बहुत काम आता है, ये कॉन्सेप्ट को आपको ध्यान में रखना है। ओके, चलिए तो अब हम नेक्स्ट टॉपिक पर डिस्कस करें। Now our next topic is gold leaf electroscope. देखो, जब गोल्ड लीफ एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट है, जब किसी बॉडी में चार्ज डेवलप हो जाता है तो उसको हम कैसे पता करें कि इसमें चार्ज है या नहीं है, तो इलेक्ट्रोस्कोप उसको बोलते हैं, जिसके हेल्प से अपन चार्ज बॉडी का चार्ज नेचर को स्टडी कर पाते हैं कि उसके पास चार्ज। एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट है, इसको आप फटाफट समझ लो। देखो कि सपोज इस तरह से हमारे पास है कोई कंटेनर है, ऐसा हमने कंटेनर लिया, इस कंटेनर में हमने एक मेटेलिक रॉड, एक मेटेलिक रॉड इसके अंदर में डाल दिया। ये सपोज एक मेटेलिक रॉड है। अब मैं फिगर को बस इस तरह से बना दे रहा हूँ, कोई बहुत प्रॉपर फिगर उसका नहीं बना रहा हूँ मैं, समझाने के लिए बस। और इसको हमने क्या किया, यहाँ से कार्क से ये अटैच कर दिया। चलो ठीक है, ये कार्क है और इसके पास मेटेलिक रॉड है। मेटेलिक रॉड के ऊपर में सपोज एक डिस्क है, इस तरह से मेटल डिस्क है ये, और इसके नीचे में टू गोल्ड लीफ है। ये समझो गोल्ड के लीफ हैं दो, इस तरह से, मतलब गोल्ड से बना हुआ, गोल्ड से बना हुआ टू लीफ है, इस तरह से ये है। अब इसमें क्या होता है, इस एक्सपेरिमेंट में, गोल्ड लीफ एक्सपेरिमेंट में या गोल्ड लीफ इलेक्ट्रोस्कोप में, यदि किसी चार्ज बॉडी को हम पास में लेके आते हैं, जैसे सपोज हमने यहाँ पर कोई पॉजिटिव चार्ज बॉडी को इसके पास में लाया, सपोज हमने इसके ब-, पास में एक चार्ज बॉडी लाया, इसमें पॉजिटिव चार्ज था, इसको हमने क्या किया, इस मेटेलिक डिस्क से हमने उसको टच करा दिया। तो जैसे इसे टच कराएँगे तो क्या होगा, पॉजिटिव चार्ज यहाँ पर निगेटिव चार्ज डेवलप होगा, अपोजिट चार्ज डेवलप हो गया। तो सपोज इसमें भी निगेटिव चार्ज डेवलप होगा, इसमें भी निगेटिव चार्ज डेवलप होगा, क्योंकि गोल्ड लीफ में एक साथ निगेटिव चार्ज डेवलप होगा, तो वो लीफ क्या होता है, फैल जाता है। इस तरह से जो लीफ एक साथ रहता है वो फैल जाता है, क्योंकि दोनों में निगेटिव चार्ज होगा तो निगेटिव चार्ज एक दूसरे को रिपल करेगा। इससे पता चल जाता है कि उसमें चार्ज डेवलप हुआ है। तो चार्ज का प्रेजेंस इससे पता करते हैं, और कुछ बहुत स्पेशल नहीं है इसमें, एग्जाम वगैरह में नहीं आता, लेकिन बेसिक कॉन्सेप्ट को जानने के लिए जरूरी है कि इस एक्सपेरिमेंट से आप समझ सकते हो कि गोल्ड लीफ में किस तरह से हम पता कर सकते हैं कि चार्ज डेवलप हो रहा है। ठीक है, now next topic is quantization of charge. Quantization of charge is very important topic. ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एक बहुत छोटा सा कॉन्सेप्ट है, लेकिन हर एग्जाम में इससे क्वेश्चन पूछा जाता है। physics से रिलेटेड हर एग्जाम में इससे क्वेश्चन पूछा जाता है। तो समझना है कि क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज होता क्या है। देखो यहाँ पर आप ध्यान से, the quantity of charge, the quantity of charge on a substance is always integer multiple of charge of an electrons, of an electrons. मतलब क्या हुआ इसका कि किसी भी बॉडी में जो टोटल चार्ज होगा वह उस बॉडी में जितना इलेक्ट्रॉन होगा वो इंटीजर मल्टीपल के फॉर्म में होगा। दैट मीन्स इसको मैथमेटिकली हम शो करें तो इस तरह से शो कर सकते हैं, Q equal to N into E, Q equal to N E, ये इसका फार्मूला है, where Q is total charge, किसी भी बॉडी का ये टोटल चार्ज है, N क्या है, इंटीजर है, इंटीजर का मतलब plus minus one, plus minus two, plus minus three and so on, ये है। और E is charge in one electron, that means one point six into ten to the power minus nineteen coulomb, ये एक चार्ज पर इलेक्ट्रॉन का वैल्यू है। तो ये कॉन्सेप्ट कहता क्या है कि किसी मीन्स किसी बॉडी पर वन इलेक्ट्रॉन होगा, टू इलेक्ट्रॉन होगा, थ्री इलेक्ट्रॉन होगा, फोर इलेक्ट्रॉन होगा, इंटीजर फॉर्म में होगा। उसको मैं बहुत ईजी लैंग्वेज में आपको एक्सप्लेन करूँ तो क्या कर सकते हैं, electron never can be divided. मतलब ये कॉन्सेप्ट ये कहता है कि इलेक्ट्रॉन डिवाइड नहीं किया जा सकता, कि मेरे पास एक इलेक्ट्रॉन हो और बोले भैया कि इसको थ्री पार्ट में डिवाइड करके एक पार्ट मुझे दे दो, तो मैं इलेक्ट्रॉन को डिवाइड करके किसी को नहीं दे सकता, या तो पूरा एक इलेक्ट्रॉन दूँगा, या दो दूँगा, या थ्री तीन दूँगा। That means electron never can be divided, electron को डिवाइड नहीं किया जा सकता, वो जब भी होगा इंटीजर फॉर्म में होगा। इस तरह से किसी भी बॉडी पर जो टोटल चार्ज होता है वह उस बॉडी के एक इलेक्ट्रॉन पर जितना चार्ज होता है उस एक इलेक्ट्रॉन पर चार्ज का इंटीजर मल्टीपल होता है। यह सबसे पावरफुल वर्ड इस डेफिनेशन में है, इंटीजर मल्टीपल।
फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल हम इलेक्ट्रॉन को क्या सकते हैं, अ, one electron plus minus two electron plus minus three electron and so on, इस तरह से होगा। ये होता है। इस पर बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, छोटा सा कॉन्सेप्ट है, आप ध्यान में रखना। इसके बाद हमको देखना है कि इसमें रिसेंटली, रिसेंटली अभी इसके अगेंस्ट में मतलब एक्सेप्शनल अपने को केस मिला जिसको हम क्वार्क कहते हैं। ये जानना भी आपको बहुत जरूरी है कि क्वार्क क्या होता है। रिसेंटली क्वार्क के बारे में पता, दैट मीन्स क्वार्क, क्वार्क का मतलब होता है रेशनल फॉर्म में इलेक्ट्रॉन होना। तो कुछ एटम्स ऐसे मिले हैं जिसके इलेक्ट्रॉन रेशनल फॉर्म में थे, जिसको क्वार्क बोला गया, और ये क्वार्क मिला अपने को अभी plus minus one upon three e and plus minus two upon three e and that is called quark. इसको क्वार्क कहा जाता है। तो जब इलेक्ट्रॉन इस फॉर्म में मिला, रेशनल फॉर्म में मिला, या इंटीजर फॉर्म में नहीं था, इसको क्वार्क बोला गया। और क्वार्क जो plus minus one upon three e और plus minus two upon three e मिला, इसमें से हम minus one upon three e को डाउन क्वार्क कहते हैं। कभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में काम आ सकता है, इसको ध्यान रखना। ये डाउन क्वार्क कहलाता है और plus two upon three is known as up quark. Plus two upon three is known as up quark. तो डाउन क्वार्क, अप क्वार्क, ये दो क्वार्क होते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। ये करता है ये quantization of charge. That means the total charge, the total amount of charge on any charge body is always is multiple form और मल्टीपल इंटीजर। वो, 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 मल्टी, हाँ, integer form, that means one E two E three and so on. Clear? ये कहलाता है quantization of charge. Now next topic is how many electrons are in one coulombs of charge. यहां पर मैं कुछ न्यूमेरिकल्स आपको, जितने भी मैथमेटिकल टॉपिक मिलेंगे अपने को, वहां पर मैं कुछ कुछ न्यूमेरिकल्स आपको एग्जाम्पल के रूप में समझाऊंगा ताकि आपको समझ में आए कि इस फार्मूला को हम कैसे यूज करते हैं। बाद में हम पूरे चैप्टर पर न्यूमेरिकल का अलग से वन शॉट बनाएंगे। बाद में हम पूरे चैप्टर के न्यूमेरिकल पर अलग से वन शॉट बनाएंगे, वहां पर आपको ओनली न्यूमेरिकल्स न्यूमेरिकल्स कराएंगे। उससे पहले आपका चैप्टर अच्छे से समझ में आना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर मैं एक एग्जाम्पल आपको डील कर रहा हूँ। ये एग्जाम्पल कहता है how many electrons, how many electrons मतलब यहाँ पर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स काउंट करना है। How many electrons are in one coulomb of charge. Suppose किसी बॉडी में वन कूलाम चार्ज है तो उसके पास कितना इलेक्ट्रॉन होगा, हाउ मेनी इलेक्ट्रॉन्स, कितने चार्ज होंगे। तो क्वांटिटाइजेशन पर बेस्ड बहुत इजी क्वेश्चन है ये। सिंस अपने को पता है क्या कि Q equal to N into E। Question में बोला how many electrons, therefore इस फार्मूला को हम लिख सकते हैं N equal to Q upon E। अब इस फार्मूला को यूज करें, that equal Q is अमाउंट ऑफ चार्ज, तो बोला कितना, वन कूलाम ऑफ चार्ज, तो वन कूलाम चार्ज, क्यू का वैल्यू अपन वन पुटअप कर देंगे, और ये charge in one electron one point six into ten to the power minus nineteen. अब वन में वन पॉइंट सिक्स को डिवाइड करेंगे तो सिक्स पॉइंट टू फाइव आता है, ये हो जाता है six point point six two five आता है, और इंटू एक जीरो इसके साथ ले लेंगे तो ये हो जाता है ten to the power eighteen, ten to the power eighteen इतना इलेक्ट्रॉन होता है। मतलब यदि यहाँ से एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट क्लियर होता है कि यदि किसी बॉडी को, यदि किसी बॉडी को six point two five into ten to the power eighteen electron दें तो जिस बॉडी को देंगे उसमें उतना निगेटिव चार्ज डेवलप हो जाएगा, वन कूलाम ऑफ चार्ज डेवलप हो जाएगा। दैट मीन्स किसी बॉडी में यदि वन कूलाम चार्ज है, इसका मतलब इतना इलेक्ट्रॉन या तो वो डोनेट कर रहा है या तो वो रिसीव कर रहा है, तभी उसमें वन कूलाम चार्ज डेवलप हो रहा है। ठीक है, तो ये एक अच्छा छोटा सा न्यूमेरिकल्स, इसको ध्यान रखना। ऐसे हम आ, यूज करते हैं इस फार्मूला को, इस तरह से यूज कर सकते हैं। ये डेटा भी आपको याद रखना चाहिए, six point two five into ten to the power eighteen, ये वैल्यू आपको याद रखना चाहिए। ठीक है, क्लियर। अब हम देखते हैं next topic, laws of conservation of. अभी स्टार्टिंग में मैं आपको जितना पढ़ा रहा हूँ सब बेसिक कॉन्सेप्ट है उसका। देखो laws of conservation of charges, देखो कंजर्वेशन ऑफ चार्ज किसी भी तरह का कंजर्वेशन हो तो कंजर्वेशन का कॉन्सेप्ट ही होता है कि किसी वैल्यू को, किसी अमाउंट को कांस्टेंट करके रखना, कंजर्व करके रखना, दैट मीन्स उसको कांस्टेंट बना के रखना। जैसे laws of conservation of energy, energy never can be created not destroyed, only its form will be change, that is called laws of conservation of energy. आपने बचपन से लोअर क्लास में पढ़ा है। Exactly the total amount of charge will be also constant, that means conserve. तो इसका स्टेटमेंट क्या कहता है, the net charge present on an isolated system, an isolated system, isolated system is a powerful scientific word. What is isolated system, अभी मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा आइसोलेटेड सिस्टम होता क्या है। रिमेनिंग ऑलवेज कंजर्व्ड और कांस्टेंट, मतलब किसी आइसोलेटेड सिस्टम का जो टोटल चार्ज होता है वो क्या कहलाता है, कांस्टेंट होता है। तो आइसोलेटेड सिस्टम का मतलब क्या है कि सपोज अपने पास ये कोई चार्ज, एक बॉडी ये है, दूसरा बॉडी ये है, अभी मैंने बताया ये ए है, ये बी है, दोनों के बीच में हमने फ्रिक्शन कराया, इलेक्ट्रॉन यहाँ चला गया। तो इसने जितना इलेक्ट्रॉन लूज किया उतना इसने इसको क्या किया, गेन किया। तो दोनों मिलके कहलाते हैं आइसोलेटेड सिस्टम। आइसोलेटेड सिस्टम का मतलब होता है किसी वर्क को कंप्लीट करने के लिए जितने उसके पार्ट्स उसमें भाग लेते हैं, जितने उसमें पार्ट्स होते हैं, वो सबको हम कहते हैं क्या, आइसोलेटेड सिस्टम। तो किसी आइसोलेटेड सिस्टम का जो टोटल चार्ज है वो कंजर्व होता है, कांस्टेंट होता है। क्यों, देखो जितना इसने दिया उतना इसने लिया, और कुल मिला के इसका जो टोटल चार्ज है पूरा आइसोलेटेड सिस्टम का, वो चार्ज तो क्या है, कांस्टेंट है, वो चार्ज तो चेंज हुआ ही नहीं, तो वो क्या कहलाता है, कांस्टेंट कहलाता है। That means total charge in any isolated system is always constant, that is called conservation of Laws of conservation of charges. Okay, now next topic is Coulomb's inverse square law. अब इसके बाद हमको पढ़ना है इस चैप्टर का एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक, यहाँ से हमारा स्टार्ट होता है इसका बेसिक मैथमेटिकल पोर्शन पर, और यही क्या है पूरे चैप्टर की जान है। कूलाम्स लॉ पर ही पूरा चैप्टर हमारा बेस्ड है। तो चलिए सबसे पहले हम देखें इसका स्टेटमेंट कि कूलाम ने क्या बोला था। अकॉर्डिंग टू कूलाम, एक बार स्टेटमेंट मैं आपको रीड कर दूं, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन और रिपल्सन। यहां पर एक बात इंपॉर्टेंट बात है ध्यान रखना कि कूलाम्स लॉ में जो फोर्स होता है वो अट्रैक्शन रिपल्सन दोनों हो सकता है। एक्चुअल में कूलाम्स का जो लॉ है वो लिया गया है किसे, ग्रेविटेशन लॉ से। न्यूटन्स का gravitation law of Newton. Newton ने आपको मालूम है कि जो ग्रेविटेशन लॉ दिया, देखो जब मैं कॉम्पिटिटिव का प्रिपरेशन कराता हूं तो मैं स्टूडेंट्स को ये बात सजेस्ट करता हूं कि जब आप इलेवन ट्वेल्थ दोनों क्लास का सिलेबस आपका कंप्लीट हो जाता है, आप या तो ड्रॉपर स्टूडेंट हैं या फिर अर्लियर आपने क्लास स्टार्ट कर दिया है, तो कोर्स कंप्लीट होने के बाद जब भी आप इलेवन ट्वेल्थ का सिलेबस को कंबाइन पढ़ोगे तो मैं कुछ टॉपिक को रिलेट करके बताता हूँ कि आप इलेवंथ का ये टॉपिक पढ़ रहे हो तो सेम टाइम में ट्वेल्थ का ये टॉपिक पढ़ लो जो सिमिलर कॉन्सेप्ट पर है। तो कभी भी इलेवंथ में ग्रेविटेशन का टॉपिक पढ़ा जा रहा है और ट्वेल्थ का भी आपने सिलेबस कंप्लीट कर लिया है तो ग्रेविटेशन के चैप्टर के बाद इमीडिएट आप कूलाम्स लॉ के क्वेश्चन करो, क्योंकि जो जो क्वेश्चन जो जो कॉन्सेप्ट ग्रेविटेशन लॉ पर यूज होगा पूरे के पूरे वही कॉन्सेप्ट कूलाम्स लॉ पर भी। तो उससे क्या होता है, सिमिलर टाइप के क्वेश्चन करने से हमको क्वेश्चन की वेराइटी सेम टाइम के होने से हमको टाइम एनर्जी कम लगता है कि वो मास पार्टिकल के लिए चार्ज पार्टिकल के लिए कॉन्सेप्ट सिमिलर है। कुछ चीज़ों को छोड़ दें तो हंड्रेड परसेंट सिमिलर है। बाद में अपन ग्रेविटेशन लॉ मतलब के साथ उसका कंपेरिजन करेंगे तो आपको हम बताएंगे उसको। तो यहाँ पर न्यूटन ने क्या बताया, देखो न्यूटन ने बताया कि किसी भी चार्ज पार्टिकल के बीच force attraction of repulsion force जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, directly proportional to the product of their magnitude and inversely proportional of the square of distance between them. अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट ध्यान रखना बात है, ये केवल पॉइंट चार्ज के लिए होता है। Two point charges, here point charges is important word. Point charge क्या होता है, तो पहले मैं थोड़ा सा आपको पॉइंट चार्ज एक्सप्लेन कर दूं। पॉइंट चार्ज का मतलब होता है, पॉइंट का मतलब ऐसा नहीं कि छोटा सा पॉइंट, ऐसा मतलब नहीं कि पॉइंट मतलब छोटा सा पॉइंट, ये भी पॉइंट हो सकता है, इसको भी हम पॉइंट कर सकते हैं। आप सोचोगे सर बहुत अजीब बात है, पॉइंट मतलब तो हम एक पॉइंट समझते हैं कि हम इसको पॉइंट कहें, तो पॉइंट एक्चुअल में रिलेटिव क्वांटिटी, रिलेटिव मतलब हम उसको किसी और के साथ में कंपैरिजन करके बता सकते हैं, उसको हम अकेले नहीं बता सकते, है ना। जैसे फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर एक लाइन ड्रा किया, अब इस लाइन के बारे में मैं आपको पूछा कि ये लाइन छोटी है कि बड़ी है, स्मॉल लाइन और लॉन्ग लार्ज लाइन है, तो आप क्या बोलोगे? आप कुछ नहीं बता पाओगे। बोलोगे कि या भाई इस लाइन के बारे में बताओ, ये लाइन छोटी है कि बड़ी है, ये मैं आपसे क्वेश्चन किया, तो बोलोगे सर पता नहीं। लेकिन मैं भी आपको बोलूं कि ये लाइन, ये मैंने पास में एक लाइन ड्रा के बोलूंगा अब ये लाइन क्या है, तो नेचुरली आप इमीडिएट आंसर दोगे कि सर लाइन ये छोटी है। क्यों? क्योंकि आपने इस लाइन के साथ में कंपेयर किया। दैट इज रिलेटिविटी, इसको हम रिलेटिविटी कहते हैं। यदि इसके नीचे मैं एक छोटा लाइन ड्रा कर दूं तो बोलोगे सर ये लाइन बड़ी है। देखो अभी जिसको आपने छोटी लाइन बोला वो लाइन बड़ी हो गई। तो हो सकता है किसी केस में पॉइंट चार्ज ना हो और किसी केस में पॉइंट चार्ज हो जाए। तो फिर किस तरह का केस है पॉइंट चार्ज के लिए? पॉइंट चार्ज के लिए किस तरह का केस हम यूज करते हैं? तो पॉइंट चार्ज के लिए जो केस हम यूज करते हैं वो है if the size of charge particle is small with respect to distance between them. मतलब यदि दो चार्ज पार्टिकल का साइज उनके बीच में जिसका जितना डिस्टेंस है उसके रेस्पेक्ट में क्या हो, कम हो, तब उसको हम पॉइंट चार्ज कहेंगे। और बीच का डिस्टेंस यदि बहुत कम हो तब उसको पॉइंट चार्ज नहीं कहेंगे। क्लियर? तो पॉइंट चार्ज का अपना एक कॉन्सेप्ट है, इसको आप ध्यान रखना कि पॉइंट चार्ज क्या होता है, ये आपको ध्यान रखना, ठीक है। चलिए, तो पॉइंट चार्ज के लिए कूलाम ने जो रूल दिया, ये रूल को हम अब मैथमेटिकली देखते हैं। देखो तो यहाँ पर हम इमेजिन कर लेते हैं, हम दो पॉइंट चार्ज, सपोज ये एक पॉइंट चार्ज है और सपोज ये सेकंड नंबर का पॉइंट चार्ज है, ये हमने दो पॉइंट चार्ज इमेजिन किया। अब इनके बीच का जो डिस्टेंस है, जो सेपरेशन है, suppose distance between them is this, ये दोनों के बीच का डिस्टेंस है। ये सपोज Q1 चार्ज है, पहला वाला चार्ज सपोज Q1 चार्ज है, सेकंड नंबर का चार्ज Q2 है, और इनके बीच का जो डिस्टेंस है वो डिस्टेंस हमने सपोज r कंसीडर कर लिया, r is the distance between them and force between them is suppose F। इनके बीच का फोर्स क्या हमने सपोज कर लिया, F सपोज कर लिया। अब यहाँ पर स्टेटमेंट में बोला है अट्रैक्शन आर रिपल्सन फोर्सेस। क्यों बोला है? क्योंकि Q1 Q2 charge similar charge भी हो सकते हैं, लाइक चार्ज भी हो सकते हैं, अनलाइक चार्ज, अनलाइक चार्ज भी हो सकते हैं, डिफरेंट टाइप के चार्ज, इसलिए अट्रैक्शन और रिपल्सन फोर्स बोला गया ये है। तो अकॉर्डिंग टू न्यूटन, अब न्यूटन के अकॉर्डिंग हम देखें तो पहले स्टेटमेंट में क्या बोला है कि उनके प्रोडक्ट के चार्ज के प्रोडक्ट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। That means according to Newton, sorry Coulomb ना, <laughs> अकॉर्डिंग टू, बार बार न्यूटन का मैं नाम ले रहा हूं उससे सिमिलरिटी करके, अकॉर्डिंग टू कूलाम, तो कूलाम के रूल के हिसाब से क्या हो जाएगा, F proportional to Q one into Q two, this is relation number first, and F proportional to one upon R square, that is relation number second. क्योंकि दो स्टेटमेंट हैं, दो स्टेटमेंट उन्होंने बताया कि उनके चार्ज के प्रोडक्ट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा और उनके बीच के डिस्टेंस के स्क्वायर के।
The inversely proportional of the square of the distance between them, ये स्टेटमेंट में उन्होंने कहा। देयरफॉर अब इसको हम कंबाइन कर दें from first and second, from first and second, first और सेकंड को हम कंबाइन कर दें तो यहाँ पर हो जाएगा F equal to Q one into Q two upon R square. अभी मैं इसको प्रोपोर्शनल ही रखता हूँ, तो एफ प्रोपोर्शनल टू, ये दोनों को हमने कंबाइन कर दिया। दैट इंप्लाइज आगे हम इसको सिंप्लीफाई करें तो एफ इक्वल, यहाँ पर हमें को एक प्रोपोर्शनल कांस्टेंट मल्टीप्लाई करना होगा और प्रोपोर्शनल कांस्टेंट को हमने सपोज के ले लिया तो K Q one into Q two upon R square, ये हो जाएगा इसका फार्मूला एफ इक्वल टू के। अब आगे देखो, आगे न्यूटन ने ये बताया कि फॉर सीजीएस सिस्टम, सबसे पहले हम यूज कर लेते हैं फॉर सीजीएस सिस्टम, मतलब सीजीएस सिस्टम में जो के का वैल्यू बताया तो न्यूटन ने बोला कि for CGS system the value of K is one, therefore force equal to हो जाएगा Q one into Q two upon R square dyne. Dyne is the unit of force in CGS system. But for M K system, हमको मालूम है कि हम अभी एस आई सिस्टम या एम के सिस्टम यूज करते हैं मॉडर्न physics में, तो एम के सिस्टम के लिए न्यूटन ने बताया कि के का जो, सॉरी कूलाम ने बताया कि के का जो वैल्यू होता है, the value of K is one upon four pi epsilon naught and its numeric value is nine into ten to the power nine. ये बताया one upon four pi epsilon naught, और एप्सिलॉन नॉट जो होता है वो कहलाता है electric permittivity, where epsilon naught is, इसको मैं बता दूं, सबसे पहले हम इसका यूनिट भी देख लें, यूनिट जानना आपको जरूरी है। यदि हम इसका आगे उसको यूनिट पर बात करेंगे, चलो इसका यूनिट मैं आगे आपको बताऊंगा उसके साथ में जब कूलाम्स लॉ पर इसको प्रूफ करेंगे। चलिए इसका वैल्यू हम पुटअप कर दें कूलाम्स लॉ पर, तो देयरफॉर एफ इक्वल टू क्या मिल जाएगा, F equal to one upon four pi epsilon naught into Q one into Q two upon R square. अब देखो इसका यूनिट हम यहाँ से बनाएं तो इसका यूनिट कितना हो जाएगा, यहाँ यूनिट हम यहाँ से बनाते हैं, इसका यूनिट चाहिए तो ये वैल्यू इधर ट्रांसफर कर दो, तो एफ तो न्यूटन है, ये हो जाएगा न्यूटन, आर स्क्वायर ऊपर जाएगा तो हो जाएगा मीटर स्क्वायर, और Q one into Q two denominator में आएगा तो चार्ज का होता है कूलाम इनवर्स स्क्वायर। ये इस कांस्टेंट का यूनिट होता है nine into ten to the power nine newton metre square coulomb inverse square. अब यहां पर मैं आपको बताऊं कि एप्सिलॉन नॉट क्या होता है। स्पेशली एप्सिलॉन नॉट को मैंने क्या बोला, इलेक्ट्रिकल परमिटिविटी, इलेक्ट्रिकल परमिटिविटी।
इलेक्ट्रिकल परमिटिविटी, इसको आगे मैं अभी डिफाइन भी करूंगा अलग से, आगे हमारा टॉपिक है इलेक्ट्रिकल परमिटिविटी पर। तो epsilon naught is the electrical permittivity या इलेक्ट्रिक परमिटिविटी बोलते हैं, इलेक्ट्रिकल भी कह सकते हैं, इलेक्ट्रिक भी कह सकते हैं। Epsilon naught is the electric permittivity for air और वैक्यूम। क्योंकि एयर और वैक्यूम है इसलिए हमने इसको एप्सिलॉन not proof, अ, रिप्रेजेंट किया है। यदि हम उसको एप्सिलॉन आर रिप्रेजेंट करेंगे तो वो रिलेटिव परमिटिविटी कहलाता है। आगे मैं उसको डिफाइन करूंगा कि वो क्या होता है, उसके लिए अलग से टॉपिक हम आगे एक्सप्लेन करेंगे। और इसका जो न्यूमेरिक वैल्यू होता है, इसका जो न्यूमेरिक वैल्यू होता है, यहाँ से आप इसको सॉल्व करेंगे क्योंकि इस, इतना का वैल्यू ये होता है, और यहाँ से हम सॉल्व करें, एप्सिलॉन not को इधर ट्रांसफर करें, इसको इधर ट्रांसफर करें और पूरा सिंप्लीफाई करें तो ये eight point eight five four into ten to the power minus twelve आता है। ये वैल्यू आप याद रखना। और इसका यूनिट हो जाता है newton metre square coulomb inverse square, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, six point sorry eight point eight five four, ये डेटा आप याद रखना, न्यूमेरिकल में काम आएगा, ठीक है। कूलाम न्यूटन, न्यूटन सॉरी ये यूनिट कूलाम में आएगा, इधर ट्रांसफर होगा तो ये कूलाम नीचे डिनोमिनेटर न्यूटन कूलाम हो जाएगा, coulomb newton square metre square होगा। ये यूनिट आपको याद रखना है, कई बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा जाता है ये, ठीक है। तो eight point eight five into ten to the power minus twelve coulomb newton inverse metre inverse square होगा, ये ऊपर जाएगा भी इनवर्स में होगा। ये वैल्यू आपको याद रखना है। तो एप्सिलॉन not का वैल्यू बहुत बार जैसे हम न्यूमेरिकल जब सॉल्व करेंगे तो न्यूमेरिकल सॉल्व करते समय इसका हमको जरूरत पड़ेगा, बहुत ज़्यादा जरूरत पड़ेगा, थोड़ा बहुत नहीं, बहुत ज़्यादा जरूरत पड़ेगा। Eight point eight five four into ten power minus twelve, तो के का वैल्यू ये होता है और इसका वैल्यू ये होता है। ये कूलाम्स लॉ का फाइनल इक्वेशन है, ये जो हमने यहाँ पर लिखा है ये कूलाम्स लॉ का फाइनल इक्वेशन है। अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है, वो है concept of unit charge. Concept of unit charge और define unit charge by the help of Coulomb's law. तो यूनिट चार्ज को हम यहाँ पर डिफाइन करें, देखो यूनिट चार्ज, यूनिट चार्ज का नाम से मतलब है कि यूनिट चार्ज मतलब ऐसा चार्ज जिसका स्ट्रेंथ, जिसका चार्ज स्ट्रेंथ क्या हो, यूनिट हो। बट हमको यहाँ पर इसको एक्सप्लेन करना है न्यूटन, अ, कूलाम्स के रूल से। कूलाम्स के रूल से हमको इसको एक्सप्लेन करना है। तो क्या करेंगे, अभी हमने देखा है कूलाम्स का रूल कि एफ इक्वल टू होता है one upon four pi epsilon naught, या इसका मैं यहाँ पर सीधा न्यूमेरिक वैल्यू पुटअप कर दूं तो हो जाएगा nine into ten to the power nine Q one into Q two upon R square. Clear, ये इसका वैल्यू है। ये जो होता है न्यूटन कूलम्ब्स का लॉ, यहाँ पर हम इसके वैल्यू को पुटअप करते हैं, कंडीशन अप्लाई करते हैं। If F equal to nine into ten to the power nine newton, ये कई बार ये एग्जाम में पूछा गया है, बोर्ड एग्जाम में ध्यान रखना। And Q one equal to Q two equal to Q, ये हमने कंसीडर कर लिया, मतलब ये equal and equal and like charge, equal and like charges, and R equal to one metre, R equal to one metre, ये कंडीशन हमने यहां पर कंसीडर कर लिया। तो कूलम्ब्स लॉ में हमने ये कंडीशन कंसीडर कर लिया कि दोनों के बीच में लगने वाला जो फोर्स है वो nine into ten to the power nine newton है, दोनों चार्ज इक्वल हैं और दोनों लाइक चार्ज हैं और दोनों वन मीटर डिस्टेंस अपार्ट रखे हुए हैं। ये कंडीशन को हम यहाँ पर अप्लाई कर दें तो हमको क्या कंडीशन मिल जाएगा, देयरफॉर एफ का वैल्यू पुटअप कर दें nine into ten to the power nine equal to nine into ten to the power nine, Q one and Q two both are same charges, तो ये हो जाएगा क्यू इंटू क्यू और अपान इनके बीच का डिस्टेंस हमने लिया वन, तो that is one. That implies इसको आगे हम सॉल्व करें तो सॉल्व करने से देखो ये वैल्यू पूरा इसके साथ कैंसिल आउट हो जाएगा और Q into Q हो जाएगा Q square, that implies Q square equal to one, therefore Q equal to plus minus one, ये हो गया यूनिट चार्ज। तो अब हम यूनिट चार्ज को डिफाइन कैसे करेंगे, अब यूनिट चार्ज को हम डिफाइन कैसे करेंगे, देखो ये सब मेरे नोट्स में बहुत अच्छे से दिया हुआ है, नोट्स एक बार आप जरूर कंसल्ट कर लेना, हमारे application से नोट्स आप जरूर देख लेना। अब इसको हम डिफाइन कैसे करेंगे, ध्यान से सुनना। इफ टू, यहां से स्टार्ट करें, if two equal and like charges, if two equal and like charges kept one metre distance apart, one metre distance apart and they are repel to each other by the force of nine into ten to the power nine newton. अब बोलेंगे एयर आर वैक्यूम, हमको मीडियम भी बताना जरूरी है क्योंकि ये एयर आर वैक्यूम के लिए है। रिपल क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि दोनों कैसे चार्ज हैं, लाइक चार्ज हैं, लाइक चार्ज हैं तो एक दूसरे को रिपल करेंगे। तो डेफिनेशन क्या हो जाएगा, बहुत ध्यान से समझना, कई बार एग्जाम में पूछा है define unit charge by the help of Coulomb's law. क्या बोलेंगे, if two, if two equal and like charges kept one metre apart in air or vacuum and they are repel to each other by the force of nine into ten to the power nine newton, then the charges are called unit charge. तब हम उस चार्ज को क्या बोलेंगे, यूनिट चार्ज करेंगे। देखो कभी किसी डेफिनेशन को physics में आप रटो मत, physics में आप यदि डेफिनेशन को रटोगे आप कभी प्रिपेयर नहीं कर पाओगे, इसलिए physics में डेफिनेशन को आप पहले समझो और जब कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा तो आप अपने ओन लैंग्वेज में अपने वर्ड में उसको लिख सकते हो। तो ये हमारा कूलम्ब्स लॉ है और कूलम्ब्स लॉ का ये कंप्लीट एक्सप्लेनेशन है, ध्यान में रखना। सबसे पहले एक बार मैं आपको दो मिनट फटाफट बता दूं, ये स्टेटमेंट है कूलम्ब्स लॉ का, फिर हमने स्टेटमेंट से क्या किया, इसको कैलकुलेट किया, देयरफॉर ये हमने इसको कैलकुलेट किया, यहाँ तक कैलकुलेट किया। उसके बाद हमने इसके कांस्टेंट के वैल्यूज आपको बताए कि कांस्टेंट का वैल्यू सीजीएस में वन होता है, एसआई में कांस्टेंट का वैल्यू होता है, ये इसका न्यूमेरिक वैल्यू है, आप यूनिट जरूर याद रखना। इसके बाद हमने इसको उसको इसमें पुटअप कर दिया, यहाँ पर ये न्यूटन हो जाएगा, ये फोर्स का यूनिट यहाँ पर न्यूटन, जैसे मैंने यहाँ पर डायन लिखा है यहाँ पर ये न्यूटन हो जाएगा। एप्सिलॉन not का वैल्यू आपको याद रखना है और एप्सिलॉन not का आपको इसको बोलते हैं इलेक्ट्रिक परमिटिविटी और इसका वैल्यू याद रखना है। ओके, चलिए अब हम नेक्स्ट टॉपिक देखें, relative permittivity of dielectric constant. अभी मैंने आपको बताया कि रिलेटिव परमिटिविटी को आपको मैं अलग से एक्सप्लेन करूंगा। तो रिलेटिव परमिटिविटी क्या होता है, इसको जनरली हम के से आर एप्सिलॉन आर से रिप्रेजेंट करते हैं। कई राइटर के से, कई राइटर एप्सिलॉन आर से करते हैं, दोनों एक ही चीज है, दोनों में ज्यादा कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। चलिए देखें, सबसे पहले हम देखें कि suppose for air or vacuum, for air or vacuum, suppose air or vacuum में टू चार्ज पार्टिकल्स रखे हैं और उनके बीच में लगने वाला फोर्स एफ वन है, तो एफ वन इक्वल टू हो जाएगा one upon four pi epsilon naught Q one into Q two upon R square. फिर again for any medium, for any medium suppose हमने किसी मीडियम पर उसी चार्ज पार्टिकल को रखा तो उनके बीच में लगने वाला फोर्स सपोज एफ टू है, तो एफ टू इक्वल टू हो जाएगा one upon four pi epsilon naught K into Q one into Q two upon R square, ये हो जाएगा। अब यहाँ पर देखो मैंने क्या बताया आपको, सपोज अपने पास टू चार्जेस हैं, वो आर डिस्टेंस में रखे हैं और हमने वो दोनों चार्ज को क्या किया, एयर आर वैक्यूम में रखा। ये हमने उसको दोनों को कहाँ रखा है, एयर आर वैक्यूम में रखा है। अब हम दोनों चार्ज को पकड़े, उतने ही डिस्टेंस पर उसी चार्ज को पकड़ के किसी मीडियम में हमने डुबा दिया, किसी मीडियम के अंदर में हमने डाल दिया, सपोज हमने उसको एल्कोहल के अंदर डाल दिया, वाटर के अंदर डाल दिया, तो उस समय मीडियम के बीच में उनके बीच में लगने वाला फोर्स एफ टू है। F one force between charges in air or vacuum and F two is the force between charges in any medium. ये आपको समझ में आ गया होगा। इसके बाद हम क्या करें, इसमें फर्स्ट में सेकंड को डिवाइड कर दें। देयरफॉर यदि हम इस तरह से इसको डिवाइड करें फर्स्ट में सेकंड को, तो हो जाएगा F one upon F two. यहाँ पर आप देखो ये के को छोड़ के बाकी क्वांटिटीज कैंसिल आउट हो जाएंगे। ये पूरी क्वांटिटी, ये पूरी क्वांटिटी के साथ में के को छोड़ के ये कैंसिल आउट हो जाएगा और सिर्फ अपने पास बचेगा क्या, के।
तो इसको F one upon F two को हम क्या लिख सकते हैं, F one upon F two is K, ये हो जाएगा। तो ये कहलाता है इलेक्ट्रिक परमिटिविटी के, या एप्सिलॉन आर भी अपन रिप्रेजेंट कर सकते हैं, मैंने आपको बताया। तो डेफिनेशन क्या हो जाएगा इसका, इस तरह से यदि हम इसको डिफाइन करना है तो डेफिनेशन क्या होगा, ध्यान से सुनिए definition. The ratio of, the ratio of force between two charges in air or vacuum and force between similar charges in any medium is called electric permittivity. That means दो चार्जेस के बीच में एयर और वैक्यूम में फोर्स जो लगता है और उसी चार्ज का किसी मीडियम के अंदर जो फोर्स लगता है, ये दोनों फोर्स का जो रेशियो होता है वो इलेक्ट्रिक परमिटिविटी कहलाता है। एक बार और मैं इंग्लिश में आपको रिपीट कर रहा हूँ, मैं हिंदी में भी बाइलिंगुअल इसलिए एक्सप्लेन करता हूँ क्योंकि मालूम है कि मैक्सिमम स्टूडेंट जो हिंदी बैकग्राउंड के होते हैं और इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट होते हैं उनको हिंदी में भी बताने के बाद वो प्रॉपर समझ में आता है, लेकिन आपको लर्न तो उसको इंग्लिश में ही करना है ना। तो क्या हो जाएगा definition, the ratio of the force between two charges in air or vacuum and force between two similar charges in any medium is called electric permittivity. तो डेफिनेशन आप याद रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। Okay, now next topic is vector form of Coulomb's inverse square law. देखो अब हम देखते हैं कूलाम्स इनवर्स स्क्वायर लॉ का वेक्टर फॉर्म। एक्चुअली कूलाम ने दो टू चार्जेस के बीच में फोर्स बताया। Force is a vector quantity, force vector quantity है। तो यहाँ पर हमको देखना है कि कूलाम ने जो रूल बताया उसमें फोर्स का वेक्टर डायरेक्शन किस तरह से होता है। तो उसी का सेम रिप्रेजेंटेशन है, इसमें है कुछ नहीं, उसी चीज़ को हमको दोबारा एक बार एक्सप्लेन करना है आपको। सपोज ये एक चार्ज पार्ट बॉडी है, ये एक चार्ज बॉडी है जो अभी हमने पढ़ा, वही चीज़ को हम दोबारा फिर पढ़ेंगे, वेक्टर फॉर्म में पढ़ेंगे। ये सपोज यहाँ पर ये Q1 चार्ज है, ये Q1 चार्ज है, ये Q2 चार्ज है। अब यहाँ से देखो इसके बीच का डिस्टेंस, ये फर्स्ट पार्टिकल है, ये सेकंड नंबर का पार्टिकल है। तो इनके बीच में यहाँ पर जो फोर्स लगता है, सपोज वो फोर्स है F12, ये अट्रैक्शन फोर्स भी हो सकता है और ये रिपल्सन फोर्स भी हो सकता है, ये चार्ज के नेचर पर डिपेंड करता है। तो फोर्स 12 है और इधर लगने वाला फोर्स सपोज फोर्स 21 है। जैसे आपको पता है न्यूटन थर्ड लॉ में every action there is a equal and opposite reaction, आपने पढ़ा है कि हर एक्शन के अपोजिट और इक्वल रिएक्शन होता है, उसी तरह की बात है ये है। अब यहाँ से इनके बीच का जो डिस्टेंस है इस डायरेक्शन में हम लें, यदि इस डायरेक्शन में लें तो सपोज आर वन टू है और इस डायरेक्शन में लें तो सपोज ये आर टू वन है।
अब यहाँ पर एक कॉन्सेप्ट आपको याद रखना है, तभी आप ये टॉपिक आपको समझ में आएगा कि आपने वेक्टर वेक्टर का जो बेसिक मैथमेटिकल टूल्स है, एक इंपॉर्टेंट बात आप आपसे शेयर कर लूँ कि यदि आपका बेसिक मैथमेटिकल टूल्स पुअर है, दैट मीन्स physics पढ़ते समय खासकर यदि आप बायो की स्टूडेंट हैं तो आपका एल्जेब्रा, ट्रिग्नोमेट्री, वेक्टर, कैलकुलस और थोड़ा सा ज्योमेट्री यदि इसमें अच्छा कमांड नहीं है तो आपको physics में हर जगह प्रॉब्लम होगा। तो इसको रिकवर करने का, इसको स्ट्रांग करने का मैं आपको आ, बता देता हूँ, तरीका बता देता हूँ, रिसोर्स बता देता हूँ कि हमारे चैनल पर आप प्लेलिस्ट में जाना और बहुत से वीडियो आपको बेसिक मैथमेटिकल टूल्स पर मिलेंगे। वो हिंदी मीडियम भी हैं, इंग्लिश मीडियम भी है, बाइलिंगुअल भी है, कई तरह का हमने वीडियो उसके लिए बनाया है। तो आपको उसमें जो सूटेबल लगे वहाँ से आप बेसिक मैथमेटिकल टूल्स को अच्छे से रिवाइज कर लो। पूरे mathematics का हमने वहाँ पर डिटेल डाला हुआ है, अभी रिसेंटली इस सेशन में भी मैंने वो डाला हुआ है। तो दो चीज़ तो आप बहुत अच्छे से कर लो, वेक्टर बहुत अच्छे से कर लो और कैलकुलस अच्छे से कर लो, क्योंकि वेक्टर और कैलकुलस यदि आपका वीक है तो फिर आप physics अच्छा नहीं कर सकते, फिर physics में हर जगह प्रॉब्लम है, इसलिए वो काम आप जरूर कर लेना। और यदि आपका पहले से स्ट्रांग है, कॉन्सेप्ट क्लियर है, तो बहुत अच्छी बात है, फिर तो आप physics पढ़ने के लिए तैयार हैं। तो वहाँ पर एक कॉन्सेप्ट है, आपने पढ़ा होगा unit vector A cap equal to होता है vector upon mod of vector A, mod of vector A is scalar. मतलब किसी भी वेक्टर का जो यूनिट वेक्टर होता है वह उस वेक्टर में उस वेक्टर के मॉडुलस, दैट मीन्स उसका स्केलर वैल्यू को डिवाइड करने पर जो वैल्यू मिलता है उसके इक्वल होता है। आर इसको हम क्या लिख सकते हैं, यदि हमको वेक्टर को लिखना है तो वेक्टर ए को लिख सकते हैं ए कैप इंटू ए, ये स्केलर हो जाता है। ये कॉन्सेप्ट ये कि किसी स्केलर क्वांटिटी में यदि उसके यूनिट वेक्टर को मल्टीप्लाई कर दिया जाए तो वेक्टर बन जाता है। तो यहाँ पर यदि हम फोर्स को लिखना चाहें, सिमिलरली यहाँ पर हम ये फोर्स लिखना चाहें F one two vector form में, तो ये हो जाएगा one upon four pi epsilon naught और ये होगा Q one into Q two, ये तो स्केलर क्वांटिटी है। और यहाँ पर अब डिस्टेंस हम लिखेंगे distance one R two, one R one two मतलब ये वाला डिस्टेंस का होल स्क्वायर और इनटू इसका अपोजिट डायरेक्शन में हम इसका यूनिट वेक्टर लिखेंगे, मतलब ये आर कैप हो जाएगा और ये हो जाएगा F two one. Clear, R cap क्या है यहाँ पर इसका टू वन है। इस प्रकार से हम इसको वेक्टर फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। क्लियर, ये इसका वेक्टर रिप्रेजेंटेशन है, ये आपको ध्यान में रखना है। क्लियर, उसी तरह से एफ टू भी लिख सकते हैं अपन, उसी तरह से एफ टू वन भी लिख सकते हैं। सपोज हमने लिखा एफ टू वन, तो F two one equal to हो जाएगा one upon four pi epsilon naught Q one into Q two upon R two one, R two one का स्क्वायर, तो यहाँ पर आर वन टू होगा अपोजिट डायरेक्शन में। देयरफॉर इसको हम लिख सकते हैं F one two equal minus F two one, इस फॉर्म में हम लिख सकते हैं, या इसको हम लिख सकते हैं F one two plus F two one equal to zero. इस प्रकार से इसका रिजल्टेंट फोर्स जो होता है वो जीरो हो जाता है इक्विलिब्रियम कंडीशन में, ये बैलेंस कंडीशन में होता है। ओके, ये कहलाता है इसका vector form. Okay, now next topic. अगला टॉपिक आप देखो, इसमें हम एक क्वेश्चन कर रहे हैं कूलाम्स लॉ पर। ये कूलाम्स लॉ पर बेस, मैंने आपको बोला था कि हर रूल के बाद हम आपको उस पर एक न्यूमेरिकल जरूर कराएंगे। तो एक कूलाम्स लॉ पर बेस्ड एक न्यूमेरिकल है। इस न्यूमेर-, इस न्यूमेरिकल को बहुत ध्यान से आप समझना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और ये बहुत से कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आ चुका है। जनरली मैं कोई क्वेश्चन सेलेक्ट कर भी रहा हूँ तो रैंडम कोई भी क्वेश्चन सेलेक्ट नहीं कर रहा हूँ आपके लिए। जो भी क्वेश्चन मैं सेलेक्ट करूंगा न्यूमेरिकल्स, वो एक स्पेशल पर्पस के लिए है, वो इंपॉर्टेंट है और उसको मैं उस तरह से आपको प्रोवाइड करा रहा हूँ। ठीक है, तो ध्यान में रखना, एक स्टेटमेंट हम ध्यान से पढ़ें। देखो, nine E and plus E, nine plus nine E and E, two points charges, ये पॉइंट चार्जेस हैं, kept eight metre apart from each other where a third charge Q should be placed on the line joining the two charges so that Q should be in equilibrium. ठीक है, तो क्वेश्चन क्या कहता है देखो ध्यान से सुनना। यहाँ पर मैं एक सिंबॉलिक फिगर भी बना दूं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। जनरली हम फिगर वहां पर बना ही लेते हैं ताकि फिगर हमको बहुत जल्दी समझ में आता है और उससे कॉन्सेप्ट बहुत अच्छा क्लियर होता है। इसलिए मैं हमेशा स्टूडेंट को सजेस्ट करता हूं कि जब वो सेल्फ स्टडी भी करें तो न्यूमेरिकल्स वगैरह बनाते समय वो फिगर वगैरह ड्रा कर लें, तो उससे उनको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। ये थर्ड चार्ज है यहाँ पर कोई, ये हमने यहाँ पर इमेजिन कर लिया थर्ड चार्ज। अब देखो क्वेश्चन में क्या क्या बोला है, इसको थोड़ा आप ध्यान से समझना। नाइन ई एंड प्लस ई, ये है प्लस नाइन ई और ये है प्लस ई चार्ज, ये है। इनके बीच के डिस्टेंस को बोला है eight metre, eight metre apart, eight metre distance पर रखा हुआ है। बोलता है ये थर्ड चार्ज, ये थर्ड चार्ज कहां पर रखें फर्स्ट चार्ज से कि वो क्या रहे इक्विलिब्रियम कंडीशन में या बैलेंस कंडीशन में। तो हमने सपोज इसको कंसीडर कर लिया कि सपोज ये एक्स डिस्टेंस में रहे। जब ये एक्स डिस्टेंस होगा तो ये वाला डिस्टेंस कितना हो जाएगा, एट माइनस एक्स हो जाएगा। इस तरह से डिस्टेंस हो जाएगा, क्योंकि टोटल कितना है एट है, तो ये हो जाएगा एट माइनस एक्स मीटर हो जाएगा। इसको हमने एक्स मीटर सपोज कर लिया। अब वो इक्विलिब्रियम में रहेगा बोलता है, तो इक्विलिब्रियम में रहने का मतलब यह है कि दो चार्ज के बीच में थर्ड चार्ज इक्विलिब्रियम में कब रहेगा, जब इन दोनों के बीच में लगने वाला जो फोर्स है वो इन दोनों के बीच में लगने वाले फोर्स के इक्वल होगा। अभी मैंने आपको वेक्टर के कॉन्सेप्ट में बताया है कि दोनों का सम क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए, या दोनों क्या होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए, तभी वो इक्विलिब्रियम कंडीशन में रह सकता है। इसलिए हम हर कॉन्सेप्ट के बाद आपको उस तरह का एक क्वेश्चन आपको करा रहे हैं।
तो यहाँ पर देखो, अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, सपोज इसको हमने क्यू चार्ज सपोज कर लिया, तो पहले दोनों के बीच में हम फोर्स निकाल लेते हैं एफ वन। सपोज हमने इनके बीच का फोर्स यहाँ पर लिखता हूँ मैं, इनके बीच में लगने वाला फोर्स सपोज ये एफ वन है और इनके बीच में लगने वाला फोर्स सपोज क्या है, एफ टू है। तो एफ वन का फोर्स कितना हो जाएगा, F one equal to one upon four pi epsilon naught, ये चार्ज कितना है, ये नाइन ई है, तो नाइन ई और इंटू क्या हो जाएगा क्यू, ये चार्ज क्यू है और इनके बीच का डिस्टेंस क्या है, एक्स स्क्वायर है। सिमिलरली एफ टू इक्वल, यही लिख दें, एफ टू इक्वल टू क्या हो जाएगा, one upon four pi epsilon naught, ये ई है, सेकंड चार्ज ई है और इसमें जो चार्ज है इसमें वो तो क्यू ही है, और अपान इनके बीच का distance eight minus x whole square. But in equilibrium condition हमको पता है कि इक्विलिब्रियम कंडीशन में क्या होगा, दोनों एफ वन क्या होगा एफ टू के इक्वल होगा, डायरेक्शन उसके अपोजिट होंगे। F one equal to F two ले लें और ये वैल्यू को हम पुटअप कर दें तो क्या हो जाएगा, one upon four pi epsilon naught nine E into Q upon x square equal to one upon four pi epsilon naught E into Q upon eight minus x whole square. ये सिंप्लीफाई करेंगे, एक्स का वैल्यू फाइंड करेंगे तो यहाँ पर देखो one upon four pi epsilon naught ये इसके साथ कैंसिल आउट हो जाएगा, ये क्यू क्यू के साथ कैंसिल आउट हो जाएगा, ई ई के साथ कैंसिल आउट हो जाएगा, ये सब कैंसिल आउट हो जाएंगे। और इसके बाद हम क्या करते हैं, दोनों साइड को सिंप्लीफाई करके लिखते हैं तो nine upon x square equal to यहाँ हो जाएगा one upon eight minus x का whole square. That implies taking square root both side, दोनों साइड का क्या कर लेते हैं अपन, स्क्वायर रूट कर लेते हैं। तो दोनों साइड का स्क्वायर रूट करेंगे तो नाइन की स्क्वायर रूट कितना होगा, three upon x equal to one upon eight minus x होगा। आगे मैं यही सिंप्लीफाई कर देता हूँ इसको। That implies, that implies cross multiplication करें तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन एट थ्री जा ट्वेंटी फोर माइनस ये हो जाएगा थ्री एक्स और इक्वल टू कितना हो जाएगा एक्स होगा। दैट इम्प्लाइज इसको उधर ट्रांसफर करें तो कितना हो जाएगा four x equal to twenty four, x equal to twenty four upon four, कितना आ जाएगा सिक्स मीटर। ये हो जाएगा सिक्स मीटर, ये इसका आंसर होगा। तो सिक्स मीटर अपार्ट्स पर, मतलब यहाँ से इसके बीच का डिस्टेंस को यदि हम सिक्स मीटर रखें तो वो इक्विलिब्रियम कंडीशन में रहेगा। सपोज आपको क्वेश्चन में ये पूछे कि यहाँ से कितना डिस्टेंस पर रखें तो eight minus six, eight minus six that means two metre. तो क्वेश्चन दोनों तरीके से पूछा जा सकता है कि यहाँ से कितना डिस्टेंस पर और यहाँ से कितना डिस्टेंस पर, ठीक है। तो दोनों कंडीशन में हम उसको निकाल सकते हैं। तो ये एक बहुत अच्छा क्वेश्चन है। वैसे मैं आपको अब बता ही रहा हूँ, यहाँ पर मैं आपको एक ट्रिकी फार्मूला बता देता हूँ। ट्रिकी फार्मूला दैट मीन्स यदि आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम में जब इस तरह के क्वेश्चन को बनाएंगे तो बहुत आसानी से उसको एक लाइन में बना सकते हैं। ये तो डिटेल मैंने बोर्ड एग्जाम के पैटर्न पर समझा दिया। अब आपको इसको मैं एक ट्रिकी फार्मूला बता रहा हूँ, देखो ध्यान देना, इसका ट्रिक्स, शॉर्टकट ट्रिक्स, इसके लिए हम एक शॉर्टकट ट्रिक्स बना के रखे हैं। सिंबॉलिक आपको बता दूं मैं फटाफट। सपोज ये एक चार्ज है, ये दूसरा चार्ज है, सपोज ये Q1 चार्ज है, ये Q2 चार्ज है, इसके बीच का डिस्टेंस सपोज हमने A ले लिया और यहाँ पर एक थर्ड चार्ज है और इसका डिस्टेंस सपोज यहाँ से x है ये। तो इस कंडीशन में है यहाँ पर फार्मूला फाइंड करने के लिए एक शॉर्टकट ट्रिक्स बना लिया है कि x इक्वल टू दोनों के बीच का distance A upon under root of Q2 upon Q1, ये Q2 अपॉन Q1 और प्लस वन रूट के बाहर। ये फार्मूला यदि ट्रिकी फार्मूला यदि आपको याद हो तो आप एक लाइन में इसका आंसर दे सकते हो। देखो अभी जो हमने क्वेश्चन पढ़ा है उस केस में x इक्वल टू ए, मतलब इसका जो वैल्यू है वो कितना था, 8 था, और अपान आपको ये क्वेश्चन याद होगा कि Q2 का जो वैल्यू था, यहाँ पर देखो ये Q2 है जो कि क्या था E और 9E, तो ये हो जाएगा E upon nine E plus one, that implies आगे हम इसको सॉल्व करें तो ये 8 हो जाएगा, ई ई कैंसिल होगा, वन अपान नाइन का वन अपान थ्री हो जाएगा रूट से, और plus one that equal three LCM आके ऊपर चला जाएगा, तो एट इंटू थ्री अपान ये हो जाएगा three plus one that means four, four two जा थ्री टू जा सिक्स मीटर, ये इसका आंसर आ जाएगा। देखो तो ये शॉर्ट का ट्रिक्स है, लेकिन ये ट्रिकी आप जो कॉन्सेप्ट है इसको कॉम्पिटिटिव एग्जाम में अप्लाई कर सकते हो। यदि आप बोर्ड एग्जाम में इसको अप्लाई करोगे तो मार्क्स नहीं मिलेगा। यदि आप बोर्ड एग्जाम दे रहे हैं और बोर्ड एग्जाम में यदि इस मेथड को आप अप्लाई करेंगे तो आपको मार्क्स नहीं मिलेगा। ठीक है, आपको इस तरीके से ही उसको एक्सप्लेन करना पड़ेगा, इस तरीके से एक्सप्लेन करके आप उसको बता सकते हैं। ठीक है, ये तो हमारा ट्रिकी मेथड है। ओके, तो ट्रिकी मेथड को भी आपको बहुत अच्छे से तैयार कर लेना चाहिए क्योंकि कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए आपके लिए वो बहुत ही जरूरी है। Now next topic is force between multiple charges. Force between multiple charges, देखिए यदि हमारे पास बहुत से चार्ज हों, two or more than two charges act on a surface और any plane, then resultant force, उसका जो रिजल्टेंट फोर्स कितना होगा ये हमको कैलकुलेट करना है। देखिए तो मल्टीपल चार्जेस का मतलब क्या होता है, सबसे पहले मैं आपको एक्सप्लेन कर दूं कि मल्टीपल चार्ज का मतलब क्या होता है। The net force acting on any charge due to various charges, एक चार्ज में जब बहुत से चार्ज एक साथ एक्ट होते हैं, एक साथ वर्क करते हैं, उस पर फोर्स लगाते हैं, is equal to the vector sum of the individual forces exerted on given charge by all the other charges. ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। देखो ये कॉन्सेप्ट तो छोटा सा है, लेकिन इस कॉन्सेप्ट पर बहुत बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है। IIT, JEE, NEET जैसे एग्जाम में इस कॉन्सेप्ट से बहुत बार क्वेश्चन आया है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि ये इस तरह से इसका बेसिक कॉन्सेप्ट क्या है। देखो तो यहाँ पर हम मल्टीपल चार्जेस पर फोर्स के लिए एक फिगर बना लें। ये हम थ्री एक्सिस सपोज कंसीडर कर लेते हैं, या टू एक्सिस ही अपन सपोज कर लें टू डायमेंशन पर। ये टू एक्सिस है suppose, X axis and Y axis. अब यहाँ पर हम कुछ चार्ज कंसीडर कर लेते हैं। सपोज ये एक चार्ज है, यहाँ ये कोई चार्ज है, सपोज ये चार्ज है, multiple charges, two or more than two charges अपन कंसीडर कर लिए। ये चार्ज का हम यहाँ से डिस्टेंस कंसीडर कर लेते हैं, सभी का जो डिस्टेंस है यहाँ से अलग अलग। अमाउंट ऑफ चार्ज शो करें अपन। सपोज ये Q1 चार्ज है, Q2 charge, Q3 charge, Q4 charge and so on, many more charges. इसके बाद और बहुत से चार्जेस हैं, ये हमने कंसीडर कर लिया। अब हम यहाँ पर देखें कि इनके बीच में जो रिजल्टेंट फोर्स जो लग रहा है, इनके बीच में जो फोर्स लग रहा है, तो हम यहाँ पर एक रेफरेंस चार्ज सपोज कर लेते हैं ये Q1 चार्ज को। सपोज हम Q1 चार्ज के लिए यहाँ पर कंसीडर करेंगे तो Q1 चार्ज पर कितने फोर्स लगते हैं ये हम देखें। तो Q1 का Q2 के साथ लगेगा, Q3 के साथ लगेगा, Q4 के साथ में लगेगा, सबके साथ में फोर्स लगेंगे। ये फोर्स हम यहाँ पर रिप्रेजेंट कर दें कि इनके बीच में लगने वाला जो फोर्स है इस तरह से, ये सपोज ये फोर्स है, इसके बीच में ये फोर्स है, इसके साथ ये फोर्स है, ऐसे बहुत से फोर्स Q1 Q2 के बीच, Q2 Q3 के बीच में फोर्स लग रहा है। तो Q1 पर जो रिजल्टेंट फोर्स होगा, Q1 पर जो रिजल्टेंट फोर्स होगा, इस रिजल्टेंट फोर्स को हमको यहाँ पर शो करना है। तो सपोज यहाँ पर फोर्स को हम शो कर दें वेक्टर से इस तरह से। सपोज यहाँ पर Q1 Q2 के Q4 के बीच में जो फोर्स लग रहा है ये सपोज F14 है, यहाँ पर इसके इसके बीच में Q1 Q2 के बीच में लग रहा है ये F12 है, 3 के बीच में लग रहा है ये सपोज F13 है। तो इसका जो रिजल्टेंट फोर्स होगा, इस पर जो रिजल्टेंट फोर्स होगा उसका वैल्यू कितना होगा ये हमको देखना है। तो रिजल्टेंट फोर्स का वैल्यू क्या होगा, रिजल्टेंट फोर्स ऑन F1 मतलब force on Q1 चार्ज. ये हमारा कॉन्सेप्ट क्या कहता है, charge due to various charges is equal to the vector sum of the individual forces. Vector sum of the individual forces, that means F1 equal to F12 plus F13 plus F one four plus and so on, ये इनके वेक्टर सम के इक्वल होगा। ये कहता है इस, इस फोर्स का कॉन्सेप्ट ये कहता है। अब सपोज हम इसके वैल्यूज को पुटअप करते जाएं तो वैल्यू क्या पुटअप कर सकते हैं अपन, यहाँ पर इसके पोजीशन वेक्टर्स को ले लेते हैं। सपोज इसका पोजीशन वेक्टर यहाँ पर आर वन है, are to का पोजीशन वेक्टर सपोज are to है, आर थ्री का पोजीशन वेक्टर आर थ्री है, ये आर थ्री है, आर फोर का पोजीशन वेक्टर सपोज आर फोर है, इसके पोजीशन वेक्टर्स हैं। तो that equal इस वैल्यू को हम क्या लिख सकते हैं, एफ वन टू को लिख सकते हैं one upon four pi epsilon naught Q one into, देखो एक वन है और दूसरा क्यू है, एक चार्ज क्यू वन है और सेकंड क्या है क्यू टू है, तो Q one into Q two और इनके बीच के डिस्टेंस की square R one two, R one two का होल स्क्वायर और इनटू होगा are to one cap. ये वेक्टर फॉर्म में, क्योंकि फोर्स का वेक्टर फॉर्म, इसके पहले मैंने आपको जस्ट बताया कि वेक्टर का, कूलाम्स लॉ का जो वेक्टर फॉर्म होता है वो इस फॉर्म में होता है। यहाँ पर फोर्स को हमको वेक्टर फॉर्म में शो करना, इस तरह से शो करेंगे। प्लस इसका भी वैल्यू हम पुटअप करें तो one upon four pi epsilon naught, ये बिटवीन वन एंड थ्री तो हो जाएगा Q one into Q three और बीच का डिस्टेंस होगा आर वन थ्री होल स्क्वायर और into R three one, R three one cap plus and so on. बाकी को लिखने की जरूरत नहीं है, बाकी हमने एंड सो ऑन शो कर दिया। That equal इसको हम आगे सॉल्व करें, one upon four pi epsilon naught को कॉमन कर सकते हैं, बाकी कुछ कॉमन होगा नहीं, क्यू वन बस कॉमन होगा, तो लिखने की जरूरत नहीं है। इस तरह से हम इसको रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये कॉन्सेप्ट है हमारा फोर्स बिटवीन मल्टीपल चार्जेस। जब किसी चार्ज पर मल्टीपल चार्जेस, बहुत से चार्ज का जो फोर्स होता है वो एक साथ एक्ट होता है, तो उस पर्टिकुलर चार्ज पर जो रिजल्टेंट फोर्स होता है वो इसके इक्वल होता है। ये आप याद रखोगे, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है और स्टेटमेंट भी आपको ध्यान में रहना चाहिए। अब इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इस पर न्यूमेरिकल्स, इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इस पर न्यूमेरिकल बहुत बार आया हुआ है, बहुत टाइप के न्यूमेरिकल्स हैं। अभी मैं आपको एक न्यूमेरिकल करा देता हूं और उसके बाद फिर मैं इसके न्यूमेरिकल्स का अलग से जब वन शॉट लेके आऊँगा ओनली न्यूमेरिकल्स पर, तो और क्वेश्चन मैं कराऊंगा। देखिए मैंने एक बहुत अच्छा क्वेश्चन लिया है, इस क्वेश्चन के स्टेटमेंट आप ध्यान से पढ़ो। ये क्वेश्चन क्या कहता है, consider three charges Q one, Q two, Q three. Consider three charges Q one, Q two, Q three, each equal to Q at the vertices. Each equal to Q मतलब तीनों चार्जेस इक्वल हैं, क्यू के इक्वल हैं और वो वर्टाइसेस में लगे हुए हैं। किसके? Vertices of an equilateral triangle, एक इक्विलेटरल ट्राइंगल के, क्योंकि इसी के अकॉर्डिंग हमको फिगर बनाना है। जब तक आप इसके फिगर नहीं बनाओगे तब तक फिर आपको अच्छे से समझ में नहीं आएगा।
What is the force on charge Q, ये इसी कॉन्सेप्ट पर बेस्ड है, फोर्स ऑन मल्टीपल चार्जेस पर कॉन्सेप्ट पर बेस्ड। तो बोलता है कि इसके सेंटर में Q क्या है, कैपिटल Q एक चार्ज है, उस पर हमको फोर्स फाइंड करना है। Place at the centroid of the triangle, triangle के सेंट्राइड पर, as shown in the adjustment figure. Figure इसको क्वेश्चन में दिया हुआ है, लेकिन मैं फिगर ड्रा करूंगा करके मैंने फिगर यहाँ पर नहीं बनाया, तो फिगर मैं आपके साथ यहाँ पर ड्रा करता हूँ ताकि आपको फिगर ड्रा करना भी ढंग से समझ में आना चाहिए। यदि यहाँ पर मैं उसका ऑलरेडी आपको पीडीएफ में प्रिंट दे देता, आप अच्छा समझ नहीं पाते। चलिए तो हम इसका फिगर ड्रा कर लेते हैं। सबसे पहले फिगर ड्रा करना भी आप थोड़ा ध्यान से समझना, वो भी आपके लिए जरूरी है। देखो इक्विलेटरल ट्राइंगल बना लेते हैं अपन सबसे पहले। अब मैं मेजरमेंट पर तो नहीं बना रहा हूं, फिर भी कोशिश करता हूं कि आपको इक्विलेटरल ट्राइंगल ही शो हो। ठीक है, एग्जैक्ट मेजरमेंट से भी बना सकते हैं, लेकिन टाइम वेस्ट है। ये हमारा एक इक्विलेटरल ट्राइंगल है। देखो इस ट्राइंगल का हमने नाम दे दिया ए बी सी। ये ए बी सी एक इक्विलेटरल ट्राइंगल है और हमने सपोज कर लिया कि इसका ईच लेंथ एल है। एल लेंथ हमने इसका सपोज कर लिया, एल लेंथ है इसका साइड्स का। अब यहाँ पर हम क्या करते हैं, इसके सेंट्राइड बनाना है, तो सेंट्राइड बनाने के लिए हम यहाँ पर यहाँ से मीडियन ड्रा करते हैं। ये परपेंडिकुलर ड्रा किया इस साइड पर, उसके बाद यहाँ से हम परपेंडिकुलर ड्रा करेंगे, ये परपेंडिकुलर ड्रा किया, अप्रोक्स अपन मिड पॉइंट पर लेके कर रहे हैं ये, और तीनों पॉइंट जहां पर एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हैं वो इसका सेंट्राइड होता है। ये सेंट्राइड है, ये सेंट्राइड सेंट्राइड सपोज ओ है, और यहाँ पर रखा है कैपिटल क्यू चार्ज। बाकी कॉर्नर्स में कौन कौन से चार्ज रखे हुए हैं, यहाँ पर सपोज Q1 चार्ज है, यहाँ पर सपोज Q2 चार्ज है, और यहाँ पर सपोज Q3 चार्ज है। बट हमको क्वेश्चन में बोला है कि Q1 equal to Q2 equal to Q3, ये हमको क्वेश्चन में गिवन है। क्वेश्चन में हमको गिवन है कि ये चार्जेस क्या हैं, Q के इक्वल हैं, मतलब इक्वल चार्जेस हैं। अब यहाँ पर हम इसके फोर्स को देखें कि किस तरह से हम यहाँ पर फोर्स रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पर एक फोर्स इस डायरेक्शन में लगेगा, एक फोर्स इस डायरेक्शन में लगेगा, इस डायरेक्शन में फोर्स लगेगा, वो रिपल्सन फोर्स हो सकता है, क्योंकि यदि दोनों पॉजिटिव चार्ज हैं तो रिपल्सिव फोर्स हो सकते हैं, अदरवाइज क्या होंगे, अट्रैक्टिव। तो यहाँ पर फोर्स के नेचर से अपने को मतलब नहीं है, ठीक है, हमको यहाँ पर शो करना है केवल उसका फोर्स। अब देखो ये जो फोर्सेस हैं, Q1 चार्ज के लिए फोर्स है उसको मैंने शो कर दिया F1, Q2 चार्ज के लिए फोर्स है इसको मैंने शो कर दिया F2, और ये हमने शो कर दिया F3। इस पॉइंट को हमने ले लिया सपोज D, ये D पॉइंट है, मतलब AD क्या है यहाँ पर, मीडियन है। तो सबसे पहले हमको यहाँ पर AD का वैल्यू फाइंड करना है। सबसे पहले हमको AD का वैल्यू फाइंड करेंगे। AD का वैल्यू कैसे फाइंड करेंगे, देखिए यहाँ पर सॉल्व कर रहे हैं इसको, तो A D, A D equal to, देखो यह ए डी है और हम इसके साथ में ए बी ले लेते हैं, तो A D upon A B in triangle, मैं नाम भी लिख दूं ट्राइंगल का, A B D, A B D, यहां पर हम ले लेते हैं A D upon A B, A D upon A B, A D upon A B, और ये वाला जो एंगल है ये 30 डिग्री होगा। 30 डिग्री क्यों होगा? क्योंकि इक्विलेटरल ट्राइंगल का ईच एंगल 60 डिग्री होता है और ये क्या होता है, एंगल बाइसेक्टर होता है। तो एंगल बाइसेक्टर होने के कारण क्या होगा, उसको हम 30 डिग्री ले सकते हैं। तो जब इसको हम 30 डिग्री ले लेंगे तो ए डी, ए डी यहाँ पर क्या है, ये बेस है, और यहाँ पर क्या है, ये हाइपोटेनियस है, ये हाइपोटेनियस है। तो बेस अपॉन हाइपोटेनियस, ठीक है, बेस अपॉन हाइपोटेनियस क्या होता है, कॉस थीटा होता है। तो ये हो जाएगा cos 30 degree, cos 30 degree. Therefore A D equal to, A D equal to A B हम ट्रांसफर करें तो ये हो जाएगा A B cos 30 degree, A B cos 30 degree that equal to A B का जो वैल्यू है हमने एल सपोज किया है तो ये हो जाएगा एल, और कॉस 30 का वैल्यू होता है root three by two, root three by two. वैसे इसको आप फार्मूला के फॉर्म में याद रखो, यदि आपका बेसिक मैथमेटिकल टूल्स अच्छा स्ट्रांग है तो इतना कैलकुलेशन का आपको जरूरत नहीं है। इसका जो मीडियन का लेंथ होता है, length of the median of equilateral triangle is always three by two, root three by two times of the length of each side. ये थ्योरम है, लेकिन चलिए मैंने उसको निकाल दिया। अब हम निकाल लेते हैं यहां से ए ओ का value. Therefore A O, A O हम क्यों निकालें, क्योंकि हमको सबका डिस्टेंस चाहिए। जब तक O, A O, B O, C O हम नहीं निकालेंगे तब तक हम इनके बीच के फोर्सेस नहीं निकाल सकते। तो हम यहाँ पर ए ओ निकाल रहे हैं और हमको मालूम है कि ये जो डिस्टेंस होता है इक्विलेटरल ट्राइंगल का, ये वाला जो डिस्टेंस होता है वो two third of the median होता है। ये थ्योरम है, two third of the median, that means two upon three of the A D. ये ए डी का टू अपान थ्री होता है। देखो मैं आपको इस वन शॉट वीडियो में जो थ्योरेटिकल बेसिक कॉन्सेप्ट पर बेस्ड है उसमें जो भी न्यूमेरिकल आपको कराऊंगा वो बहुत स्टैंडर्ड का न्यूमेरिकल होगा, मतलब एक लेवल होगा उसका, क्योंकि मेरे को कॉन्सेप्ट क्लियर करने हैं आपके। तो जितने भी न्यूमेरिकल्स मैं आपको इस क्लास के साथ में करा रहा हूँ उसको बहुत ध्यान से समझना है, उससे आपका बहुत कुछ कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, क्योंकि कोरिलेटेड न्यूमेरिकल्स मैं करा रहा हूँ, तो उसको उसी हिसाब से आपको प्रिपेयर करना है। That equal, आगे हम इसको सॉल्व करें तो क्या हो जाएगा, two by three into A D का वैल्यू हम यहाँ पर निकाल के रखे हैं, ये है root three by two into L. That equal इसको आगे सॉल्व किया जाए तो टू टू यहाँ से कैंसिल आउट हो जाएगा। देखो टू टू कैंसिल आउट होगा और ये रूट थ्री है और ये थ्री है, तो रूट थ्री टाइम्स में कैंसिल होगा, तो क्या आगे क्या हो जाएगा, ये आगे हम इसको लिख सकते हैं वन अपान रूट थ्री, मतलब L upon root of three, ये हो जाएगा ए ओ का वैल्यू। तो हमने यहाँ पर दो वैल्यू निकाला, ए ओ का वैल्यू निकाला किसके हेल्प से, ए डी के हेल्प से। अब यहाँ पर इस क्वेश्चन में आप देखो, इस फिगर में देखो कि ए ओ, बी ओ और सी ओ क्या है, इक्वल है। ठीक है, नेक्स्ट स्लाइड में अपन लिखते हैं since, since A O equal to B O equal to C O that equal, ये हमने निकाल लिया एल अपान रूट थ्री, ये एल अपान रूट थ्री हमने निकाल लिया। जब एल अपान रूट थ्री निकाल लिया तो हम इसके बीच का जो फोर्स है एफ वन वो निकाल सकते हैं, एफ टू निकाल सकते हैं, एफ थ्री निकाल सकते हैं। F one, F two, F three force हम निकाल सकते हैं क्योंकि हमने डिस्टेंस निकाल लिया। तो हम निकाल लेते हैं F one force. Therefore F one equal to one upon four pi epsilon naught Q one into Q two. तो एक चार्ज है क्यू और दूसरा चार्ज है कैपिटल क्यू अपान बीच का distance L upon root of three का होल स्क्वायर दैट इक्वल, अब इसको हम क्या लिख सकते हैं, that equal one upon four pi epsilon naught root three three हो जाएगा, ये हो जाएगा three small Q capital Q ऊपर चला गया और upon L square. Similarly F two is also equal to F two equal to one upon four pi epsilon naught three Q capital Q upon L square and F three is also equal to one upon four pi epsilon naught three Q capital Q upon L square. ये तीनों इक्वल हो जाएंगे। तीनों इक्वल क्यों होंगे? क्योंकि इनके डिस्टेंस इक्वल हैं। यहाँ पर देखो ये तीनों का डिस्टेंस इक्वल है और चार्जेस तो सेम है, तो तीनों कॉर्नर में जो चार्ज है यहाँ पर वो तीनों चार्ज क्या है, इक्वल है। ये क्यू की इक्वल है, क्वेश्चन में दिया है। तो यहाँ पर क्या होगा, सब F one, F two, F three force equal हो जाएंगे। अब आप फिगर को ध्यान से समझना, यहाँ पर हम निकाल लेते हैं किसी भी दो फोर्स का रिजल्टेंट। सपोज हम एफ टू फोर्स और एफ थ्री फोर्स का रिजल्टेंट निकाल लेते हैं। तो एफ टू और एफ टू फोर्स के बीच का जो एंगल है, ये वाला जो एंगल है वो कितना होगा, वन ट्वेंटी डिग्री होगा। वन ट्वेंटी क्यों होगा? क्योंकि ये थर्टी है, ये थर्टी है, तो थर्टी पर प्लस थर्टी कितना होगा, सिक्सटी डिग्री। तो ट्राइंगल का थर्ड जो एंगल है वो वन ट्वेंटी डिग्री होगा। तो एफ टू और एफ थ्री का यदि हम रिजल्टेंट निकालें तो पैरेललोग्राम लॉ से हम इसका रिजल्टेंट निकालेंगे तो क्या होगा, देखो resultant of, therefore resultant of, of F two and F three, F two और एफ थ्री का हम क्या करते हैं, रिजल्टेंट फाइंड करते हैं। Resultant of F two and F three, ये तो इसका रिजल्टेंट हो जाएगा एफ, सपोज एफ रिजल्टेंट है या एफ, एफ इक्विवेलेंट बोल रहा हूं, दैट इक्वल ये हो जाएगा under root of parallelogram law से हम क्या लिख सकते हैं इसको, F two square plus F three square plus Two F one into F two into cos theta, ये इनके, इनका फार्मूला होगा। और यहाँ पर कास थीटा का वैल्यू हमने बताया आपको फिगर में, ये 120 डिग्री है, तो कास 120 डिग्री होगा। दैट इक्वल, इसका वैल्यू हम पुटअप करें, इसको सॉल्व करें तो यहाँ पर देखो ये तीनों फोर्स क्या है, इक्वल है। यहाँ पर मैं इसको लिख देता हूँ, यहाँ पर, यहाँ पर एफ वन नीचे लिख दूं क्या, यहाँ से दिख रहा है कि F one equal to F two equal to F three है, तीनों फोर्स इक्वल है। देखो तो तीनों फोर्स इक्वल, उसको हम एफ के इक्वल सपोज कर लेते हैं। सपोज हम उसको एफ के इक्वल सपोज कर लें, तो यहाँ पर मैंने लिख दिया since F one equal to F two equal to F three, और सपोज हमने उसको एफ सपोज कर लिया। तो वैल्यू जब हम पुट अप करेंगे एफ टू एफ थ्री का, तो इसको हम पुट अप कर सकते हैं F square plus F square plus ये two F into F into cos one twenty degree minus one by two होता है। इसका value minus one by two होता है, cos one twenty degree minus one by two होता है। दैट इक्वल, इसको आगे सॉल्व करें तो F square plus F square ये हो जाएगा टू एफ स्क्वायर, और यहाँ पर देखो माइनस टू टू के साथ कैंसिल होगा, एफ इंटू एफ क्या हो जाएगा, एफ स्क्वायर हो जाएगा। टू एफ स्क्वायर में एफ स्क्वायर माइनस होगा तो एफ स्क्वायर होगा, that equal to F, that means F equivalent जो आएगा किसका किसका, टू और थ्री का, ये एफ टू और एफ थ्री का जो रिजल्टेंट आएगा, इसका जो रिजल्टेंट आएगा वो एफ के इक्वल हो गया। तो इनका जो रिजल्टेंट है एफ के इक्वल होगा। यहाँ पर आप फिगर में देखो, यहाँ फिगर में बहुत ध्यान से आप देखना, इन दोनों का रिजल्टेंट ये आया और ये जो रिजल्टेंट एफ के इक्वल है और इसके अपोजिट डायरेक्शन में एफ वन भी उसके अपोजिट है। तो अब हम रिजल्टेंट ऑफ एफ और एफ इक्विवेलेंट निकालें तो क्या हो जाएगा, वो कैंसल आउट हो जाएगा, क्योंकि जितना फोर्स नीचे लग रहा है उतना ही फोर्स ऊपर लग रहा है। तो therefore resultant force, therefore resultant force on capital Q, तो कैपिटल क्यू पर जो रिजल्टेंट फोर्स होगा वो कितना हो जाएगा, देखो एफ अपवर्ड डायरेक्शन में है जो कि एफ वन है, एफ वन अपवर्ड डायरेक्शन में है और एफ इक्विवेलेंट ये क्या है, नीचे के डायरेक्शन में जो हमने निकाला है। F one is equal to F, यह एफ है और एफ इक्विवेलेंट भी हमने क्या निकाला है, एफ निकाला है, तो माइनस एफ और इक्वल टू क्या हो जाएगा, जीरो। तो यहां से आंसर क्या आता है कि उस पॉइंट पर कैपिटल क्यू चार्ज पर फोर्स जीरो होगा। दैट मीन्स हमारा क्वेश्चन का जो स्टेटमेंट है, जो क्वेश्चन में हमको बोला गया है, क्या बोला गया है, at the centre of the triangle and so in the adjustment. ये बोला है consider three charges Q one Q three equal to the vertices of the equal triangle, what is the force, what is the force on charge Q.
तो चार्ज क्यू पर फोर्स कितना होगा? जीरो होगा। मतलब वहां पर उस पर जो फोर्स लगेगा रिजल्टेंट फोर्स, वो जीरो होगा। तो एक तरह से ये क्वेश्चन एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल भी है। आर्टिकल है मतलब आपको इसको लर्न भी कर लेना चाहिए, आपको इस क्वेश्चन को लर्न भी कर लेना चाहिए कि कभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में क्वेश्चन आए कि किसी इक्विलेटरल ट्रायंगल के कॉर्नर्स पर इक्वल चार्जेस हों, सिमिलर चार्जेस हों, तो उसके सेंटर पर जो चार्ज होता है उसमें रिजल्टेंट फोर्स जीरो होता है। ये हमारा रिजल्ट कहता है कि resultant force will be zero, resultant force will be zero. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यह क्वेश्चन NCERT से है और ये क्वेश्चन बहुत ही बेस्ट क्वेश्चन है। वैसे मैं आपको इस क्लास में वन शॉट का जो क्लास में थ्योरी के साथ जो न्यूमेरिकल कराऊंगा वो बहुत इंपॉर्टेंट होगा, मैं आपको बार बार याद दिला रहा हूं। तो इस तरह के क्वेश्चन आपको करने ही है। Okay, now next topic, next concept is continuous distribution of charges. Continuous distribution of charges ये क्या होता है? देखो, जैसे हमारे पास कोई चार्ज बॉडी है, किसी भी हमने चार्ज बॉडी, किसी भी ऑब्जेक्ट को, किसी भी बॉडी को हमने चार्ज दिया, तो चार्ज क्या होता है, उसमें डिस्ट्रीब्यूट होता है, उसमें फैलता है। तो उसमें जो जो चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन का जो हमारा रोल है यहाँ पर वो ये है कि चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन में हमारे पास चार्ज बॉडी थ्री टाइप्स का हो सकता है, one dimension, two dimension and three dimension. One dimension having only length and two dimension having length and width and three dimension length, width and height और डेप्थ। तो जब इस में हम चार्ज देते हैं इस तरह की बॉडी को, तो पर यूनिट लेंथ में या पर यूनिट एरिया में या पर यूनिट वॉल्यूम में जो चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन होता है that is density, that is its density, वो हमको क्या कहते हैं, चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन कहते हैं। तो ये हम इसको थ्री टाइप से पढ़ सकते हैं। First is linear charge distribution. Linear charge distribution का मतलब सपोज हमारे पास कोई चार्ज बॉडी है, वो लीनियर चार्ज बॉडी है। ये सपोज हमने कोई इस तरह से एक लाइन चार्ज लिया, यहाँ पर ये कोई चार्ज है, ये क्यू चार्ज हमने यहाँ पर लिया सपोज, और यहाँ से उसका लेंथ डीएल लेंथ पर स्मॉल इंटरवल लेंथ पर अपन उसको ले सकते हैं। तो लीनियर चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन पर जो उसका वैल्यू होगा, लीनियर चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन पर हमारा जो वैल्यू होगा उस वैल्यू को हमको यहाँ कैलकुलेट करके बताना है, ठीक है। तो चार्ज डेंसिटी सपोज हमने उसमें क्यू नॉट चार्ज ले लिया, सपोज इसके बीच में लगने वाले फोर्स को हमने एफ ले लिया और चार्ज डेंसिटी को हमने सपोज यहाँ पर लेमडा ले लिया। तो यहाँ पर जो स्मॉल इंटरवल पर या स्मॉल लेंथ पर कहना चाहिए, वन डायमेंशन है तो लेंथ पर कहेंगे, ठीक है, उसका वैल्यू कितना होगा ये हमको कैलकुलेट करना है। चार्ज पर यूनिट लेंथ कह सकते हैं अपन इसको, चार्ज, मैं डेफिनेशन लिख भी देता हूं इसका, charge per unit length, ये गास थ्योरम में आगे हमको काम आएगा, चार्ज पर यूनिट लेंथ। तो यहाँ पर लेमडा का जो वैल्यू होगा, जो हमने चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन लिया है ये लेमडा, तो लेमडा इक्वल टू होगा चार्ज पर यूनिट लेंथ। तो चार्ज कितना होगा, स्मॉल अमाउंट ऑफ चार्ज, मतलब उसको हमने क्या लिया, डी क्यू ले लिया, स्मॉल अमाउंट ऑफ चार्ज को हमने डी क्यू ले लिया, और लेंथ को सपोज हमने वायर का लेंथ को डी एल ले लिया। तो लेमडा इक्वल टू क्या हो जाएगा, D Q by D L, charge per unit length, charge per unit है मतलब डिफरेंशिएट फॉर्म, इसको हम डिफरेंशिएट फॉर्म में लिख लेते हैं। दैट इंप्लाइज यहां से यदि हम डी क्यू का वैल्यू फाइंड करें तो डी क्यू इक्वल टू हो जाएगा लेमडा इंटू डी एल। ये देयरफॉर फोर्स, अब यहाँ पर जो हम फोर्स कंसिडर कर रहे हैं इस स्मॉल एलिमेंट के लिए, तो उस फोर्स को हमने सपोज डी एफ ले लिया स्मॉल चार्ज के लिए। अभी हम स्मॉल चार्ज के लिए फोर्स ले रहे हैं, तो सपोज स्मॉल चार्ज के लिए फोर्स क्या है, डी एफ है। तो डी एफ इक्वल टू क्या हो जाएगा, कूलाम्स लॉ से one upon four pi epsilon naught Q one into Q two. तो क्यू वन अपने पास क्या है, डी क्यू है, या एक को ले लिया हमने क्यू नॉट और दूसरा क्या है, डी क्यू है, और अपान डिस्टेंस बिटवीन देम, तो उनके बीच का डिस्टेंस सपोज हमने यहां से यहां तक का डिस्टेंस यहाँ पर आर लिया हुआ है, तो distance between them R square हो जाएगा। इस तरह से यहाँ पर जो चार्ज पर यूनिट लेंथ है, चार्ज पर यूनिट लेंथ ये डी एल लेंथ है, और यहाँ पर क्या है, डी क्यू चार्ज है, या डी क्यू चार्ज है। अब इसको हम सिंप्लीफाई करें, that implies D F equal to हो जाएगा one upon four pi epsilon naught, और डी क्यू का वैल्यू हमने यहाँ पर जो फाइंड किया है उसको पुटअप कर देते हैं, तो ये हो जाएगा Q naught into lambda D L, lambda D L upon R square, ये हो जाएगा डी एफ का value. Therefore total force, therefore total force, ये तो स्मॉल फोर्स हुआ, तो टोटल फोर्स यदि हम कैलकुलेट करें तो टोटल फोर्स करने के लिए क्या करेंगे, डी एफ को एफ बनाना है तो इंटीग्रेट करेंगे। तो नाउ इंटीग्रेट, यदि हम इसको इंटीग्रेट करें तो integration of D F, integration of D F equal to हो जाएगा integration of one upon four pi epsilon naught Q naught into lambda into D L upon R square, इस तरह से निकल जाएगा। अब इसको हम सिंप्लीफाई कर सकते हैं, जो कांस्टेंट वैल्यू है उसको बाहर कर लेंगे और बाकी वैल्यू को अंदर छोड़ देंगे, ठीक है। तो लेमडा डी एल को अंदर छोड़ के बाकी को बाहर कर लिए तो ये हो जाएगा one upon four pi epsilon naught ये Q naught upon R square integration of lambda into D L. ये हो जाएगा कंटिन्यूअस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन में, continuous charge distribution, linear charge distribution. तो ये लीनियर चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है, इसी तरह से एरिया पर भी होगा, इसी तरह से वॉल्यूम पर भी होगा। पूरा सेम टू सेम कैलकुलेशन आपका किस पर होगा, एरिया पर भी होगा और वॉल्यूम पर भी होगा। तो पूरा पूरा इसी तरह से होगा, उसको भी मैं आपको बता देता हूं, या आप टोटल इस तरह से इसको चेंज करके सॉल्व कर सकते हैं। ओके, तो ये लाइन चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है। चलिए हम देख लें अब ये, ये किसके लिए है, सरफेस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन या एरिया चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन कर सकते हैं अपन। तो सरफेस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन में क्या करेंगे, अपने पास सपोज एक स्मॉल एरिया है इस तरह से, ये सपोज कोई सरफेस है एस, इसमें हमने स्मॉल सरफेस ले लिया सपोज डी एस, तो यहाँ पर जो चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन होगा इसके लिए हमको फार्मूला फाइंड करना है। तो पूरा का पूरा यही काम होगा, पूरा का पूरा यहीं पर काम होगा, सिर्फ हमको चार्ज डेंसिटी को चेंज करना है और कुछ भी चेंज नहीं करना है। चार्ज डेंसिटी ओनली चेंज करना है, बाकी कुछ नहीं करना है। तो सेम टू सेम कैलकुलेशन है, चाहे तो आप उस तरह से सीलियर, सी, उसको सिमिलर करके बना सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से अपन सिग्मा ले लेंगे, charge per unit, charge per unit area, charge per unit area क्या है, सरफेस डिस्ट्रीब्यूशन कहलाता है। सपोज हमने चार्ज डेंसिटी को यहाँ पर सिग्मा ले लिया, यहाँ पर हमने चार्ज डेंसिटी को सपोज सिग्मा ले लिया है, तो सिग्मा इक्वल टू क्या हो जाएगा, देयरफॉर सिग्मा इक्वल टू या डी एस सरफेस, तो D S sorry D Q upon D Q upon D S, therefore D Q equal to sigma into D S हो जाएगा। देयरफॉर फोर्स, मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ थोड़ा फटाफट, डी एफ इक्वल टू हो जाएगा one upon four pi epsilon naught, और क्यू यहाँ पर क्यू नाट मतलब चार्ज है सपोज, तो हो जाएगा Q naught into D Q, इनके बीच का डिस्टेंस आर है तो आर का स्क्वायर हो जाएगा, that equal to one upon four pi epsilon naught Q naught into D Q के वैल्यू यहाँ से पुटअप कर दें तो sigma into D S upon R square हो जाएगा, ये डी एफ हो गया। अब यदि हम इसको क्या करें, टोटल फोर्स निकालते हैं, तो therefore total force, total force F equal to integration of D F that equal, ये जो डी एफ इंटीग्रेशन करेंगे उसका वैल्यू हम फाइंड कर लेंगे, तो इंटीग्रेशन ऑफ डी एफ का वैल्यू कितना हो जाएगा, पूरा वैल्यू पुटअप कर दो, one upon four pi epsilon naught Q naught into sigma into D S upon R square that equal constant को बाहर कर लें तो one upon four pi epsilon naught Q naught upon R square integration of sigma into D S, ये निकल जाएगा। कुल मिला के पूरा का पूरा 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 जो वैल्यू है, ठीक है, यहाँ पर इंटीग्रेशन के बाद इसका वैल्यू एफ हो जाएगा। तो सेम टू सेम ऐसी कैलकुलेशन है समझ लीजिए, और वॉल्यूम के लिए भी इसी तरह का होता है, बस वहां पर क्या हो जाएगा, वॉल्यूम हो जाएगा। क्लियर। सिमिलरली अब उसको मैं लिख देता हूं ऐसे ही, इसको मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ, इतना आप समझ सकते हैं। ये क्या हो जाएगा, इसका डेफिनेशन क्या हो जाएगा, charge per unit volume. Charge per unit volume को हम क्या कहेंगे, वॉल्यूम चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन कहेंगे। सपोज हमने यहाँ पर चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन में इसको सिग्मा मान लिया, तो सिग्मा इक्वल टू ये हो जाएगा D Q by D V, क्योंकि वॉल्यूम पर पूरा लिख ही देता हूँ। अब इसको भी मैं फटाफट इसको लिख देता हूँ, आप समझ गए होंगे। देयरफॉर ये हो जाएगा डी क्यू, फिगर का जरूरत नहीं है, rho into D V, therefore force F equal to one upon D F equal to one upon four pi epsilon naught. इधर भी डी एफ लिखा था ना कि जनरली अपन एफ लिख लेते हैं, हाँ डी एफ, एफ लिखने का ज़्यादा हैबिट होता है, तो ये हो जाएगा Q naught into D Q upon R square, that equal value हम पुटअप कर दें one upon four pi epsilon naught Q naught, यहाँ पर डी क्यू का वैल्यू ये होगा rho into D V upon R square. अब इसको इंटीग्रेट कर लेते हैं अपन, नाउ इंटीग्रेट, यदि हम इसका इंटीग्रेट कर दें तो क्या हो जाएगा, integration of, integration of D F equal to integration of one upon four pi epsilon naught Q naught into rho into D Q upon R square. Constant को बाहर कर लो, integration of D F F हो जाएगा one upon four pi epsilon naught Q naught upon R square integration of rho into D V, sorry ये डी वी होगा ये। तो यहाँ पर देखो ये जो फार्मूला हम निकाल रहे हैं ये रिजल्टेंट फोर्स निकालने का फार्मूला है कंटिन्यूअस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन में। तो continuous charge distribution three types हो सकता है, लीनियर डिस्ट्रीब्यूशन हो सकता है, सरफेस डिस्ट्रीब्यूशन हो सकता है और वॉल्यूम डिस्ट्रीब्यूशन हो सकता है। इस तरह से आपको क्या है चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन करना है। चलिए अब हम एक चार्ज लीनियर चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन पर भी एक न्यूमेरिकल कर लें। तो देखिए अगला हमारा जो न्यूमेरिकल्स है वो कंटिन्यूअस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन पर है। ये न्यूमेरिकल्स का स्टेटमेंट आप ध्यान से सुनो। ये क्वेश्चन कहता है on the X axis at x equal to one two four eight up to infinity charges each of value Q are placed, calculate the intensity of field at x equal to zero. यह भी बहुत बेस्ट क्वेश्चन है। हर न्यूमेरिकल के बाद मैं आपको एक बात जरूर याद दिलाता हूं कि जो न्यूमेरिकल्स का कैलकुलेशन कलेक्शन मैं आपको दे रहा हूं मैं, वो एकदम परफेक्ट है।
मतलब जो कॉन्सेप्ट मैं क्लियर कर रहा हूँ उसी पर बेस्ड है और उसका सबसे बेस्ट क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन आप बहुत अच्छे से प्रिपेयर करना। आप बोर्ड एग्जाम प्रिपेयर कर रहे हो, चाहे आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, ये न्यूमेरिकल रिलेटेड कॉन्सेप्ट को क्लियर करने के लिए बहुत बेस्ट है। तो चलिए इसमें हम फिगर बना लें। सबसे पहले कि इसका जो हमको सिचुएशन दिया है उसके बेस पर हम इस पर एक फिगर बना लें। तो किस तरह से फिगर बनेगा इसमें देखो, थ्री डायमेंशन में हम एक फिगर बना लेते हैं। हालांकि एक्स एक्सिस की बात किया है, लेकिन हम तीनों एक्सिस ड्रा कर लेते हैं। ये सब चलो इस तरह से। अब हमको एक्स एक्सिस पर शो करना है इसके पूरे कंडीशंस को। ये एक्स एक्सिस है, यह origin है जो x इक्वल टू जीरो है, इस पॉइंट को हम x इक्वल टू जीरो भी कह सकते हैं। ये वाई एक्सिस है, ये जेड एक्सिस है। यहाँ पर जो पॉइंट्स हमको कंसीडर किया गया है, हमको जो पॉइंट्स यहाँ पर दिया गया है वो पॉइंट्स देखो वन टू थ्री। तो सपोज ये वाला पॉइंट वन है, ये वाला पॉइंट टू है, one two four sorry one two four और ये एट, ये क्या है x इक्वल टू जीरो से यहाँ पर इसका डिस्ट्रीब्यूशन है। इस तरह से कंडीशन यहाँ पर हमको दिखाया गया है और बोला है infinity charges are of value Q. Her point पर जो चार्ज है, हर पॉइंट पर जो चार्ज है वो इक्वल चार्ज है। मतलब यहाँ पर चार्ज का जो वैल्यू है वो सब जगह इक्वल है। मतलब यहाँ पर भी क्यू चार्ज है, यहाँ पर भी क्यू चार्ज है, यहाँ पर भी क्यू चार्ज है, ये सब क्यू चार्जेस हैं यहाँ पर। तो इसके लिए हमको क्या है, फोर्स निकालना है इस पॉइंट पर। यहाँ पर जो फोर्स है इसका वैल्यू हमको फाइंड करना है, जो कि क्या है, origin है। तो origin पर जो टोटल फोर्स होगा इसका वैल्यू फाइंड करना है। तो ये कॉन्सेप्ट अभी हमने जो पढ़ा है कंटिन्यूअस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन, तो एक लाइन चार्ज पर Q Q Q charge distribute किया गया है और सबका डिस्टेंस इस तरह से है। सबसे पहले हम इसके फोर्स निकाल लेते हैं। फोर्स निकालने के लिए हम कौन सा फार्मूला यूज करेंगे, हम यूज करेंगे F equal to Coulomb's law से one upon four pi epsilon naught Q one into Q two upon R square. इससे यदि हम क्या करें, फोर्स फाइंड करें, तो सबसे पहले इसे हम एफ वन फोर्स निकाल लेंगे। एफ वन फोर्स का वैल्यू कितना हो जाएगा, देयरफॉर इसके हेल्प से अपन कैलकुलेट करें, therefore F one equal to, ये कांस्टेंट का वैल्यू पुट कर देता हूं मैं, nine into ten to the power nine into, यहाँ पर देखो Q one into Q two, तो Q one into Q two के बीच में फोर्स क्या होगा, यहाँ पर यूनिट चार्ज है तो इंटेंसिटी, यहाँ पर यदि हम यूनिट चार्ज के बारे में बात करें, infinity charges each of the value Q, यहाँ पर हम सपोज कर लेते हैं कि यूनिट चार्ज है, तो यूनिट चार्ज होने पर क्या होगा, एक चार्ज, एक चार्ज को हम क्या ले सकते हैं, वन ले सकते हैं। इंटेंसिटी और फोर्स में ज्यादा डिफरेंस नहीं है। इंटेंसिटी क्या होता है, यूनिट चार्ज पर जो फोर्स लगता है उसको हम इंटेंसिटी कहते हैं। ठीक है, तो आप फोर्स भी कैलकुलेट कर सकते हैं, इंटेंसिटी भी कैलकुलेट कर सकते हैं। कैलकुलेट द इंटेंसिटी बोला है तो इंटेंसिटी के फॉर्म में ही ले लेते हैं अपन। चलो ये फार्मूला थोड़ा सा मैं चेंज कर देता हूँ। यदि मैं इसको इंटेंसिटी बना दूं तो यहाँ पर फोर्स और इंटेंसिटी में डिफरेंस नहीं, आगे समझाऊंगा मैं आपको। One upon four pi epsilon naught ओनली क्यू रहेगा इसमें, क्यू अपान आर स्क्वायर। चलिए तो यहाँ से हम वैल्यू निकाल लेते हैं E, E one, therefore E one equal to nine into ten to the power nine Q upon ये डिस्टेंस है वन स्क्वायर, क्योंकि यहाँ तक इसका डिस्टेंस क्या है, वन है, तो हमने वन स्क्वायर ले लिया। Similarly E two equal to हो जाएगा nine into ten to the power nine Q upon, अब ये जो डिस्टेंस है ये origin से कितना है, टू है, तो ये क्या हो जाएगा, टू का स्क्वायर हो जाएगा। Similarly E three equal to nine into ten to the power nine और क्यू अपान ये हो जाएगा फोर का स्क्वायर, ये four square and so on up to infinity, ये इन्फिनिटी तक इसको लेना है। तो ये हो जाएगा अलग अलग इंटेंसिटी। अब इसके लिए हमको क्या करना है, टोटल इंटेंसिटी निकालना है, रिजल्टेंट इंटेंसिटी, ठीक है। तो रिजल्टेंट इंटेंसिटी कैसे निकलेगा देखो, therefore resultant intensity, resultant intensity E equal to हो जाएगा सबका सम, मतलब E one plus E two plus E three plus up to infinity. Value सबका पुटअप कर दें, तो वैल्यू पुटअप करने से पहले हम उसको देख लेते हैं कि सब में कॉमन वैल्यू क्या है। तो common value nine into ten to the power nine और क्यू ये कॉमन है, उसको हम क्या करते हैं, कॉमन कर लेते हैं। तो कॉमन करने पर क्या हो जाएगा, nine into ten to the power nine into Q under bracket one upon one square plus one upon two square plus one upon, यहाँ पर ध्यान देना, यहाँ पर जो वैल्यू है, यहाँ पर जो वैल्यू है अपने पास ये फोर है, वन अपान फोर का स्क्वायर है, और वन अपान फोर की स्क्वायर को हम क्या लिख सकते हैं, यहीं पर मैं इसको सिंप्लीफाई कर देता हूँ, nine into ten to the power nine Q upon four का स्क्वायर मतलब कितना होगा, सिक्सटीन, और सिक्सटीन को हमको क्या लिख सकते हैं, two to the power four लिख सकते हैं, ठीक है। तो सिक्सटीन को हम लिख सकते हैं two to the power four, तो इसको हमने two to the power four बना दिया। ऐसा हम ये इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हम सबके बेस को टू लाना चाहते हैं। तो यहाँ पर हो जाएगा two to the power four plus and so one. अब यहाँ पर देखो ये सीरीज जो आपको दिख रहा है, इस कारण ही ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पर जो सीरीज बन रहा है वह जीपी है। जीपी मतलब होता है ज्योमेट्रिकल प्रोग्रेशन, ज्योमेट्रिकल प्रोग्रेशन होता है, और ज्योमेट्रिकल प्रोग्रेशन के इन्फिनिटी टर्म्स का जो फार्मूला होता है S infinity equal to A upon one minus R होता है। ये फार्मूला आपको याद रहना चाहिए। वैसे ये सब आपको बेसिक मैथमेटिकल टूल्स में पढ़ना है। यदि आपका बेसिक मैथमेटिकल टूल्स स्ट्रांग है तो अच्छी बात है, आप maths के स्टूडेंट होंगे तो ऐसा आपको पता होगा। बाय the way आप बायो के स्टूडेंट हैं तो आप हमारे बेसिक मैथमेटिकल टूल्स का वीडियो जरूर देखो। प्लेलिस्ट में आप पूरे सब एल्जेब्रा ट्रिग्नोमेट्री जो भी हमने पढ़ाया है उसको आप देखो आपका वो स्ट्रांग हो जाएगा। तो इस फार्मूला को हम लगाएंगे इसका सम निकालने के लिए। तो इसका सम निकालने के लिए फार्मूला लगाएंगे क्योंकि जीपी है, where A is first terms, यहाँ पर ए फर्स्ट टर्म होता है, and R is called common ratio. Common ratio मतलब in that case common ratio, इसमें से हम इसको डिवाइड करेंगे तो हमको कॉमन रेशियो फाइंड होगा, इसमें से इसको हम डिवाइड करेंगे तो हमको कॉमन रेशियो फाइंड होगा। तो यहाँ पर कॉमन रेशियो का जो वैल्यू है वन अपॉइंट टू स्क्वायर आएगा, इसमें इसको डिवाइड करेंगे तो वन अपॉइंट टू आएगा। देखो हियर, यहाँ मैं लिख देता हूँ, here A is one, first terms is one, इसका जो वैल्यू है वो वन आएगा। और आर क्या होगा, आर इक्वल टू, इसमें हम इसको डिवाइड करेंगे तो जो आएगा that means one upon two square that equal to one upon four, ये इसका कॉमन रेशियो है। इसके हेल्प से हम इसको सॉल्व करें तो क्या हो जाएगा, देखो that equal to nine into ten to the power nine into Q into, इसमें हम जीपी का फार्मूला लगाएं A upon one minus R, तो ए का वैल्यू क्या होगा, वन होगा, upon one minus R that means one minus one upon four, ये होगा that equal to nine into ten to the power nine into Q. अब यहाँ पर फोर एलसीएम आएगा, फोर माइनस वन थ्री होगा, फोर ऊपर चला जाएगा तो हो जाएगा four by three. That equal इसको हम सॉल्व करें तो दोनों को सॉल्व करने के बाद नाइन फोर जा thirty six, thirty six upon three, ठीक है, थर्टी सिक्स अपॉन थ्री, ये सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा three, one point four, one point eight. कुछ वैल्यू मिसिंग हो गया क्या? हम्म, ठीक है, ठीक है ना, एक बार कैलकुलेशन करो इसको, ये हो जाएगा thirty six, thirty six into ten to the power nine into Q upon three. ये यहीं से कैंसिल आउट, कैंसिल आउट करा सकते थे अपन यहाँ से, एक ही मतलब है, ठीक है। तो ट्वेल्व आएगा फिर ये twelve, twelve into ten to the power nine Q newton coulomb inverse, ये इसका यूनिट होता है, ठीक है। एक बार कैलकुलेशन को रीचेक करो तो वो नाइन इंटू पावर, ठीक, वन अपान, ठीक होगा, फोर एलसीएम ऊपर चला जाएगा, ठीक है, ठीक है, twelve into ten to the power nine ही आएगा, है ना। यदि इसको हम और डेसिमल में चेंज कर दें तो one point two into ten to the power ten हो जाएगा।
Nine into ten power nine Q, Q, Q का वैल्यू तो नहीं दिया ना क्वेश्चन में, हमको क्या दिया है one two four infinity charges value Q, ठीक है, क्यू का वैल्यू नहीं दिया। क्यू का वैल्यू यदि हमको दिया रहता तो हम क्या कर सकते थे, उसको क्वेश्चन में पुट अप कर सकते थे, लेकिन हमको क्यू का वैल्यू नहीं दिया हुआ है, तो इसका वैल्यू इतना ही आएगा, A into A upon A upon one minus R, one minus R, one minus one by four, four LCM आएगा ना, ठीक है, फोर ऊपर चला गया, फोर माइनस वन थ्री, ठीक है, ओके। इसको आप इस तरह से भी लिख सकते हो, वन पॉइंट टू इंटू, यहाँ पर देखो डेसिमल को जब हम राइट साइड में लेके जाते हैं, जब डेसिमल को हम राइट साइड में लेके जाते हैं तो one point two into ten to the power कितना होगा, देखो इसमें टेन हम डिवाइड कर दें, टेन मल्टीप्लाई कर दें, टेन टू दी पावर टेन हो जाएगा, तो ten to the power ten newton coulomb inverse भी लिख सकते हैं, ये इसका आंसर होगा। क्लियर? तो ये न्यूमेरिकल बहुत अच्छा न्यूमेरिकल है, इस न्यूमेरिकल को आपको बहुत अच्छे से प्रिपेयर करना है। Okay, now next topic electric field. देखिए इलेक्ट्रिक फील्ड क्या है, अब हम इसके इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी, इलेक्ट्रिक फील्ड के टॉपिक पर एंटर करते हैं। देखिए इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होता है, व्हाट इज इलेक्ट्रिक फील्ड। देखो कोई भी जो फील्ड होता है, जैसे gravitational field, magnetic field, that means कोई भी पार्टिकल या कोई भी body, for example gravitational field, तो ग्रेविटेशनल फील्ड का मतलब क्या होता है, आपने इलेवंथ क्लास में पढ़ा है, अर्थ के सराउंडिंग में जहां तक अर्थ का ग्रेविटेशन फोर्स का अफेक्ट होता है, ठीक है, वो पूरा एरिया क्या कहलाता है, ग्रेविटेशनल फील्ड कहलाता है। एग्जैक्टली उसी तरह से इलेक्ट्रिक फील्ड का मतलब होता है कि अपने पास सपोज कोई एक चार्ज पार्टिकल है, सपोज हमने एक चार्ज पार्टिकल लिया, ये पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल है। अब ये पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल क्या करेगा, अपने सराउंडिंग में एक फील्ड क्रिएट करेगा। इसके सराउंडिंग में चारों तरफ एक फील्ड होगा जहां तक चार्ज का अफेक्ट होगा, वो क्या कहलाएगा, इसका इलेक्ट्रिक फील्ड कहलाएगा। ये इसका इलेक्ट्रिक फील्ड है, मतलब around the charge the field where electric property show is called electric field. अब हम देखें कि यहाँ पर electric field due to point charge, point charge के लिए इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होता है, जिसको हम कहते हैं इंटेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड। ये इलेक्ट्रिसिटी का बहुत पावरफुल वर्ड है। आगे हम जो भी पढ़ाई करने वाले हैं वो इंटेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड पर पढ़ने वाले हैं, इसलिए ये कॉन्सेप्ट आपका बहुत अच्छे से क्लियर होना चाहिए। देखिए तो इंटेंसिटी होता क्या है, इसके लिए सबसे पहले हमको समझना पड़ेगा एक कॉन्सेप्ट जिसको हम बोलते हैं टेस्ट चार्ज।
टेस्ट चार्ज। भाई टेस्ट चार्ज क्या होता है? नाम से क्लियर है कि टेस्ट चार्ज मतलब कुछ टेस्ट करने का काम आता है। टेस्ट चार्ज का मतलब इसे हम कुछ टेस्ट करते होंगे। तो टेस्ट चार्ज से हम टेस्ट क्या करते हैं? इंटेंसिटी टेस्ट करते हैं। टेस्ट चार्ज हमने इमेजिन किया, वो है unit positive charge. Unit positive charge is consider as test charge. Consider ये क्या है? कन्वेंशन है। कई बार स्टूडेंट्स के दिमाग में क्वेश्चन आता है कि सर हमने केवल पॉजिटिव चार्ज को ही क्यों कंसीडर किया, तो हम निगेटिव भी कर सकते थे, लेकिन यहाँ पर वो एक इमेजिनरी है, एक इमेजिन किया गया है उसको, दैट इज कन्वेंशन। physics में हम किसी ऐसे रूल को जिसको हमने कंसीडर किया हुआ है, इमेजिन किया है, कन्वेंशन बोलते हैं। जैसे आप लाइट के चैप्टर में पढ़ते हैं साइन कन्वेंशन, तो यहाँ पर एक कन्वेंशन है कि हमने क्या किया, इस यूनिट पॉजिटिव चार्ज को कंसीडर कर लिया किसके लिए, टेस्ट चार्ज के लिए। तो ध्यान रखना, आज के बाद आपको ध्यान रखना चाहिए कि unity, unit positive charge is test charge. अब देखो इंटेंसिटी का कॉन्सेप्ट क्या होता है, ये हमारा इलेक्ट्रिक फील्ड है और सपोज इस इलेक्ट्रिक फील्ड में यहाँ पर एक हमने टेस्ट चार्ज रखा हुआ है, ये ब्लू कलर से स्पार्क जो बनाया ये सपोज यहाँ पर टेस्ट चार्ज है। टेस्ट चार्ज मतलब यूनिट पॉजिटिव चार्ज है। अब इस इलेक्ट्रिक फील्ड में इस टेस्ट चार्ज पर क्या लगेगा, फोर्स लगेगा। यहाँ पर फोर्स लगेगा। नेचुरली कोई भी चार्ज, कोई भी चार्ज जब किसी इलेक्ट्रिक फील्ड में आएगा तो उस पर तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या करेगा, फोर्स अप्लाई करेगा। तो यूनिट चार्ज पर, दैट मीन्स टेस्ट चार्ज पर जो फोर्स लगता है उसे ही हम क्या कहते हैं, intensity. That means force experienced by any test charge in electric field is called intensity of electric field. देखो बार बार मैं बहुत ध्यान से, बहुत आराम से इस कंसेप्ट को आपको समझा रहा हूं, क्योंकि मेरा जहां तक एक्सपीरियंस है कि जितने भी स्टूडेंट इंटेंसिटी नहीं समझ पाते वो आगे चैप्टर के कई टॉपिक नहीं समझ पाते। कभी-कभी होता क्या है कि हम टर्मिनोलॉजी ब्रेन में रख लेते हैं विदाउट एनी सेंस, बिना किसी मीनिंग के। कई बार मैंने देखा है अपने एक्सपीरियंस में कि कई स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जिनको टर्म से याद होते हैं कि इंटेंसिटी कोई चीज़ होता है physics में, लेकिन उनको उनको सेंस क्लियर नहीं रहता कि व्हाट इज इंटेंसिटी। इसीलिए हमको क्या होता है, आगे कॉन्सेप्ट समझने में प्रॉब्लम आता है। तो बहुत ध्यान से समझना, क्योंकि आगे हम सिर्फ अब इंटेंसिटी का कैलकुलेशन करने वाले हैं। तो मैंने क्या बताया, इंटेंसिटी इलेक्ट्रिक फील्ड में कोई टेस्ट चार्ज, इलेक्ट्रिक फील्ड में कोई टेस्ट चार्ज जितना फोर्स एक्सपीरियंस करता है वो उसका इंटेंसिटी कहलाता है। अब इसको मैथमेटिकली हम क्या लिख सकते हैं, देखो सिंस फोर्स का फार्मूला है कूलाम्स लॉ से F equal to one upon four pi epsilon naught Q one into Q two upon R square. ये सपोज इसके बीच का डिस्टेंस आर है तो आर होगा, ये सपोज ये क्यू चार्ज है और ये तो टेस्ट चार्ज है, मतलब ये यूनिट है।
<coughs> अब हम यहाँ पर आपको क्या बता रहे हैं कि इसका जो सेकंड नंबर का चार्ज है ये यूनिट चार्ज हो गया है, इसका वैल्यू वन हो गया। तो जब दूसरे नंबर का चार्ज का स्ट्रेंथ वन हो जाएगा तब हम इसको फोर्स नहीं कहेंगे, तब हमको इंटेंसिटी कहेंगे। और देयरफॉर इंटेंसिटी को हम रिप्रेजेंट करते हैं किससे, ई से। तो ई इक्वल टू हो जाएगा one upon four pi epsilon naught. अब क्यू वन को हम क्यू लिख देते हैं तो हो जाएगा क्यू इंटू वन को लिखने की जरूरत नहीं है, आर स्क्वायर। इस तरह से E equal to one upon four pi epsilon naught, E equal to one upon four pi epsilon naught Q upon R square. ये होता है इंटेंसिटी का फार्मूला। ये intensity due to point charge, यहाँ पर हमने लिखा है electric field due to a point charge. ये जो पॉइंट चार्ज है, यूनिट टेस्ट चार्ज जिसको हम पॉइंट चार्ज कहते हैं, उसके कारण ये इंटेंसिटी होता है। क्लियर? तो यहाँ पर आपको समझ में आ गया होगा कि इंटेंसिटी क्या है। अब हम थोड़ा सा इसको दूसरे लैंग्वेज में और एक्सप्लेन करें किस तरह से हम क्यू नॉट दोनों साइड मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो क्या यहाँ पर हो जाएगा Q naught into E equal to, वहां पर मल्टीप्लाई कर दें तो one upon four pi epsilon naught Q into Q naught upon R square. अब देखो अगेन ऐसा लिखने पर ये फोर्स बन जाएगा, क्योंकि Q one into Q two होगा तो टू चार्जेस के बीच में फोर्स अप्लाई होता है, तो ये फोर्स हो जाएगा। देयरफॉर इसको हम लिख सकते हैं Q naught into E equal to F. ये फार्मूला भी आपको याद रहना चाहिए कि F equal to Q naught into E होता है, और इसी फार्मूला को हम क्या लिखते हैं, E equal to, therefore इसको लिख सकते हैं अपन E equal to F upon Q naught. ये सब डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म में आपको फार्मूला याद होना चाहिए। कई बार क्या होता है कि हम फार्मूला को बहुत अलग अलग तरीके से यूज़ करते हैं, लेकिन हमको वो पता नहीं होता या हम उसको समझ नहीं पाते कि किस फॉर्म में है, तो प्रॉब्लम होता है। तो ये सब डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म में आपको तैयार होना चाहिए। तो एक बार देखो इसका डेफिनेशन बहुत ध्यान से। The force which is experienced by any unit charge or test charge in any electric field is called intensity of electric field. अब यहाँ पर हम देखें इंटेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड का यूनिट क्या हो सकता है, इसका यूनिट क्या हो सकता है। यहाँ पर यूनिट हम लिखते हैं तो यहाँ से हम यूनिट बना सकते हैं। ये तो हो गया चार्ज का कूलाम हो जाएगा और इनटू ये मीटर ऊपर चला जाएगा, मीटर इनवर्स स्क्वायर, तो ये हो जाता है कूलाम मीटर इनवर्स स्क्वायर। ये इंटेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड का यूनिट होता है। Okay, now next topic, electric lines of forces. Electric lines of forces, electric lines of forces क्या है भाई, देखो यहाँ पर मैंने कंप्लीट डेफिनेशन मेंशन कर दिया है। यहाँ पर an electric lines of forces are field, field line Field line is that imaginary smooth curve. Its first property is imaginary smooth curve. दो बातें यहाँ से क्लियर हुआ, ये इमेजिनरी होता है, हमने उसको इमेजिन किया है, रियल में देखा नहीं है, और एक स्मूथ कर्व होता है, स्ट्रेट लाइन के फॉर्म में नहीं होता। Smooth curve an electric field along which a unit positive charge, unit positive charge actually tried, actually, actually tries to move if it is free to do it, to do so. मतलब क्या हुआ इसका, देखो अब इस डेफिनेशन को आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ, डेफिनेशन आपको पॉइंट टू पॉइंट याद होना चाहिए। अब यहाँ पर मैं इसको एक्सप्लेन कर रहा हूँ, ध्यान से सुनना कि सपोज अपने पास एक पॉजिटिव चार्ज है, ये एक पॉजिटिव चार्ज है, और सपोज ये एक निगेटिव चार्ज है। ये दोनों ने मिलके इलेक्ट्रिक फील्ड डेवलप किया, positive field negative field develop किया। अब सपोज हम इस इलेक्ट्रिक फील्ड में यहाँ पर एक टेस्ट चार्ज रखते हैं, सपोज ये है test charge, and test charge क्या होता है, पॉजिटिव चार्ज होता है। Test charge is always positive charge. अभी मैंने बताया कि इमेजिनरी चार्ज होता है, इसीलिए लिखा है इमेजिनरी स्मूथ कर्व। अब देखो ये क्या करेगा, पॉजिटिव चार्ज इसको क्या करेगा, रिपल करेगा, और निगेटिव चार्ज अपने तरफ इसको अट्रैक्ट करेगा। इस तरह से इस चार्ज को हम इससे रिपल करें, इससे अट्रैक्ट कराएं, तो ये चार्ज क्या है, डिफरेंट डिफरेंट पोजीशन पर ट्रेवल करते हुए वो निगेटिव चार्ज तक पहुंचेगा। यहां तक ये पहुंच जाएगा। यहां तक पहुंचने के बाद इस तरह से और बहुत सारे पोजीशन इसमें मिल जाएंगे, ये बहुत सारे पॉइंट्स ऐसे मिलेंगे ये, और इसका रूट ये होगा, इसका पाथ ये होगा, इसका पाथ ये होगा, ऐसे बहुत से कर्व मिलेंगे अपने को, ऐसे इनफाइनाइट नंबर ऑफ कर्व मिलेंगे ये, और ये सब क्या कहलाते हैं, इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस। ये सब इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस है। ये हमने डेफिनेशन में लिखा हुआ है, देखो, an electric lines of forces are field lines is that imaginary smooth curve in an electric field along which a unit positive charge equally tries to move. जिस पाथ पर क्या करता है वो मूव होता है, तो जो जिस पाथ पर मूव होता है उसका जो स्मूथ कर्व होता है उसे ही हम क्या कहते हैं, इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस कहते हैं। इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस कहलाता है। अब हमको स्टडी करना है इसकी प्रॉपर्टी। बहुत बार एग्जाम में इसकी प्रॉपर्टीज पूछा जाता है। प्रॉपर्टीज बहुत ध्यान से समझना, इसके प्रॉपर्टीज के कुछ पॉइंट बोर्ड एग्जाम में डायरेक्ट पूछे जाते हैं। वैसे तो पूरी प्रॉपर्टी आपको इलेक्ट्रिक लाइंस का पता होना चाहिए। देखिए तो मैं एक एक करके आपको इसके एक्सप्लेन करते जाता हूँ एक एक प्रॉपर्टी को। First property is the direction of electric lines of forces is always positive charge to negative charge. इसका जो डायरेक्शन होता है, इस लाइन का जो डायरेक्शन होता है वो पॉजिटिव टू निगेटिव होता है। देखो यहाँ पर आप फिगर में देख रहे हो कि पॉजिटिव से स्टार्ट होता है और निगेटिव में चला जाता है, और यहाँ पर इसलिए जाता है क्योंकि टेस्ट चार्ज मूव करने के बाद को हम इमेजिनरी लाइंस बोलते हैं ना, मतलब इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस बोलते हैं। तो इसका जो डायरेक्शन है always positive charge to negative charge होता है। सेकंड प्रॉपर्टी इज ये ओपन कर्व होता है, जबकि आगे हम पढ़ेंगे magnetic lines of forces, magnetic lines of forces are closed curve. बाद में एक बार मैं कंपैरेटिव स्टडी आपको बताऊंगा जब मैं मैग्नेट पढ़ाऊंगा। यहां पर ध्यान देना ये ओपन कर्व होता है। ओपन कर्व मतलब ये पॉजिटिव से स्टार्ट होता है और निगेटिव में जाके कंप्लीट एंड हो जाता है, वो समाप्त हो जाता है। पॉजिटिव से स्टार्ट होता है, निगेटिव में जाके क्लोज हो जाता है, इसलिए क्या होता है ये ओपन कर्व होता है। फिर निगेटिव से पॉजिटिव नहीं आता, वो पॉजिटिव से जाके निगेटिव में कंप्लीट हो जाता है, इसलिए क्या कहलाता है ये ओपन कर्व कहलाता है। That means electric lines of forces are negative, uh, open curve. Third property is where number of lines is more, then in that position the intensity of electric field will be also more. तो ये पॉइंट आप लिख लोगे, उसको कंप्लीट यहाँ पर नहीं लिख रहा हूँ। इस पॉइंट का मतलब क्या है कि जहां पर इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस ज्यादा होते हैं, देखो यहाँ पर मान लो बहुत ज्यादा इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस है इस पॉइंट पर, तो यहाँ पर इंटेंसिटी ज्यादा होगा। दैट मीन्स जब वहां पर इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस की डेंसिटी ज्यादा होती है, तो डेंसिटी ज्यादा होती है, that means more electric lines of forces होते हैं, उस पॉइंट पर इंटेंसिटी भी ज्यादा होता है। मतलब if lines of forces are more then, then intensity will be also more. अच्छा, एक बात ध्यान रखना जो मैं आपको बार-बार याद दिला रहा हूं कि आपको पूरे कंटेंट्स का, आपको पूरे कंटेंट्स का 100% नोट्स हमारे application में मिलेगा। तो इस तरह के नोट्स के लिए आप परेशान मत होना। हमारे application को आप डाउनलोड कर दो, कर लो गूगल प्ले से, origin द लर्नर्स हब, जिसका आपको इन्फॉर्मेशन कंटिन्यूअस नीचे पट्टी पर भी मिलेगा, आपको डिस्क्रिप्शन पर भी मिलेगा। तो वो ऐप आप डाउनलोड कर लो और ऐप डाउनलोड करने के बाद आप वहां पर स्टडी मटेरियल सेक्शन में जाना, फ्री नोट्स आपको वहां पर प्रोवाइड है, उसके लिए आपको कोई चार्जेस नहीं देने हैं। तो पूरे नोट्स आप उस नोट्स को प्रॉपर स्टडी करके अपने बोर्ड में, चाहे जिस भी बोर्ड के आप स्टूडेंट होंगे, क्योंकि हमारा नोट्स पूरे बोर्ड को कवर करके बनाया गया है, आप 100% मार्क्स गेन कर सकते हैं। और ये जो कुछ भी मैं यहाँ पर पढ़ा रहा हूँ आप वहाँ पर प्रॉपर मिलेगा। तो एक बार आप नोट्स को जरूर हेल्प ले लेना, आपको कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। ओके, तो मैं क्या बताया, इंटेंसिटी। नेक्स्ट पॉइंट में बताया इंटेंसिटी कहाँ ज़्यादा होता है, जहाँ पर लाइंस ऑफ फोर्सेस ज़्यादा होते हैं। इसके बाद मैं जो फोर्थ नंबर का पॉइंट आपको बता रहा हूँ, ये फोर्थ पॉइंट इसका सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मैंने यहीं पर लिख दिया very important. Electric lines of forces never intersect to each other. लिख देता हूं इसको, never intersect to each other.
Electric lines of forces never intersect to each other. That means इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस होता है वो एक दूसरे को कभी इंटरसेक्ट नहीं करता, एक दूसरे को काटता नहीं है। रीजन मैं भी एक्सप्लेन करूंगा क्यों नहीं करता। तो देखो ये जो इलेक्ट्रिक, ये एक इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस है, इसके पहले वैसे एक पॉइंट मुझे और एक्सप्लेन करना था, खैर ठीक है, आगे पीछे पॉइंट्स का आगे पीछे होने से चलता है, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखो ये एक इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस है, ये इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस है, तो ऐसे ये एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करेंगे। उसका रीजन क्या है उसको समझने से पहले हमको एक पॉइंट और समझ लेना चाहिए था, इसको पहले बताना था मुझे, ठीक। अब बात बता, बताता हूँ कि इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ कर्व के किसी भी पॉइंट पर, इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस के किसी भी पॉइंट पर इंटेंसिटी का जो डायरेक्शन होता है वह उस पॉइंट पर टेंजेंट ड्रा करते हुए डायरेक्शन में होता है। That means the direction of intensity of electric field will be always towards the direction of tangent at that point और एट एनी पॉइंट। मतलब क्या हुआ इसका, देखो मान लो मैं इस पॉइंट पर इंटेंसिटी जानना चाहता हूं, सपोज मैं जानना चाहता हूं कि इस पॉइंट पर इसका इंटेंसिटी क्या है, तो यहां पर मुझे एक टेंजेंट ड्रा करना पड़ेगा। मैं इस पॉइंट पर इंटेंसिटी जानना चाहता हूं तो यहां पर मुझे एक टेंजेंट ड्रा करना पड़ेगा। कहीं पर भी मेरे को इंटेंसिटी जानना है तो मेरे को वहां पर टेंजेंट ड्रा करना पड़ेगा। ये एक रूल है। मतलब direction of intensity electric field is towards the direction of tangent. Direction of intensity is towards tangent. Short form में लिख दिया, बाकी मेरे नोट्स में आपको मिल जाएगा। मतलब ये कॉन्सेप्ट क्या कहता है कि किसी पॉइंट पर जो हम टेंजेंट, टेंजेंट ड्रा करेंगे वही वहां पर इंटेंसिटी का डायरेक्शन होगा, ये होगा। अब हम पाते हैं fifth number, four number point पर, they never intersect to each other. तो सपोज ये इस पॉइंट पर ये दोनों एक दूसरे को सपोज इंटरसेक्ट करते हैं, हमने अपोजिट कंसीडर कर लिया, let us consider they intersect to each other. हमने सपोज कर लिया कि वे एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हैं, फिर हम उसके बाद प्रूव करेंगे कि ऐसा सपोज करना रॉन्ग है, गलत है। कैसे? सपोज हमने इमेजिन किया कि ये दोनों एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हैं, तो इंटरसेक्ट करेंगे तो मान लो ये फर्स्ट लाइन का मैं डायरेक्शन जानना चाहूंगा तो ये इसका टेंजेंट का डायरेक्शन होगा, और सेकंड लाइन के यदि मैं जानना चाहूंगा तो यही उसका डायरेक्शन होगा। मतलब यहां पर ध्यान से समझना कि ये वाला जो लाइन है वो ये फर्स्ट लाइन के लिए डायरेक्शन है और ये वाला जो टेंजेंट है वो सेकंड लाइन के लिए डायरेक्शन है। That means हमको इंटरसेक्शन पॉइंट पर दो इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस के लिए दो डायरेक्शन चाहिए और इसके लिए हमको टू टेंजेंट ड्रा करना पड़ेगा। That it, that is complete wrong concept of the mathematics. Mathematics का गलत कॉन्सेप्ट है ये। क्या? Only one tangent can be draw in any unique point on the curve. Mathematics का कॉन्सेप्ट क्या कहता है कि किसी भी कर्व के एक पॉइंट पर ओनली वन टेंजेंट ड्रा किया जा सकता है। और ये कहता है कि यदि दो इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेंगे तो इंटरसेक्शन पॉइंट कॉमन पॉइंट होता है, तो उस कॉमन पॉइंट पर दो टेंजेंट ड्रा करना पड़ेगा, which is not possible, which is not possible. तो ये क्वेश्चन जब बोर्ड एग्जाम में आता है तो इस तरह से आता है, electric lines of forces never intersect to each other, why? Electric lines of forces never intersect to each other, why? Answer क्या लिखोगे? If two electric lines of forces intersect to each other then at common point we can draw two tangent, which is not possible. Therefore two electric lines of forces never intersect to each other. यदि दो इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेंगे तो इंटरसेक्शन पॉइंट पर दो टेंजेंट ड्रा करने पड़ेंगे, जो कि पॉसिबल नहीं है। ये हम आंसर में लिखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है, टू मार्क्स का बोर्ड एग्जाम में आता है कि why they are, uh, not intersect to each other. Okay, तो इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप अच्छे से तैयार करोगे। ऐसे छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट क्या होते हैं, प्रिपेयर ना करो तो मिस हो जाते हैं, मुझे मालूम है कि मैंने देखा है कई बार कि स्टूडेंट पूरा प्रिपरेशन करते हैं, सारा सिलेबस उनका अच्छे से कंप्लीट है, बहुत छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट को उन्होंने केयर नहीं किया या पता है तो लिखते नहीं बनता, तो ऐसे टू मार्क्स के थ्री मार्क्स के क्वेश्चन मिस हो जाते हैं। तो ध्यान में रखना, ये आपको जानना है, बेसिक कॉन्सेप्ट है, ठीक है। बाकी मेरा नोट्स में बहुत डिटेल में आपको मिलेगा, नोट्स भी आप कंसीडर कर सकते हो। नेक्स्ट है electric dipole. Next topic is electric dipole. Electric dipole क्या है देखो, इलेक्ट्रिक डाइपोल एक कॉन्सेप्ट है, ये भी आपको बहुत ध्यान से समझना है। ये डेफिनेशन यहाँ पर लिखा हुआ है, मैं आपको डेफिनेशन भी मैंने अभी आपको बार-बार याद दिलाया कि चूंकि मेरा ये क्लास है वन शॉट, मैं चाहता हूं कि मेरे स्टूडेंट्स सिंगल सिटिंग में मैक्सिमम सिलेबस एक या दो सिटिंग में सिलेबस कंप्लीट कर लें, उनको टाइम वेस्टेज ना हो, बेसिक कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो जाए। तो वन शॉट वीडियो आपके लिए मैं प्रोवाइड करा रहा हूँ इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स के लिए। तो मैंने कोशिश की है इस बार की कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशन साथ में देते हुए चलूँ आपको, हालांकि मेरे नोट्स में अवेलेबल है बट मैं आपको साथ में भी प्रोवाइड करा रहा हूँ। इलेक्ट्रिक डाइपोल होता क्या है, देखो सपोज अपने पास टू चार्ज है, Suppose we have two charges of equal strength but different in nature. That means suppose this is positive charge plus Q and this is negative charge of equal strength. मतलब दोनों का स्ट्रेंथ सेम है, ये भी Q है वो भी Q है, बट एक पॉजिटिव है एक निगेटिव है। तो इस तरह से ये इलेक्ट्रिक डाइपोल बनाते हैं और ये जो इलेक्ट्रिक डाइपोल बनाएंगे, इनका बीच जो इलेक्ट्रिक डाइपोल बनता है, ये इलेक्ट्रिक डाइपोल होता क्या है देखो, ये इनका बीच का डिस्टेंस ये है और इस डिस्टेंस को सपोज हमने सपोज कर लिया टू ए, टू ए या टू एल भी सपोज कर लेते हैं। इसको कई बार स्टूडेंट मुझसे पूछते हैं कि सर टू ही क्यों किए, ए क्यों नहीं किए? तो ए भी कर सकते हो, टू ए भी कर सकते हैं। एक्चुअल में क्या होता है, इसके बीच में न्यूट्रल पॉइंट होता है जहां पर कोई चार्ज नहीं होता, जीरो होता है। तो न्यूट्रल पॉइंट से यहाँ तक का जो डिस्टेंस है उसको हम ए लेते हैं और यहाँ तक का डिस्टेंस को ए लेते हैं। तो A by two, A by two करने के चक्कर से हम बच जाते हैं, क्योंकि बार बार फिर ए बाई टू करेंगे तो कैलकुलेशन में ए बाई टू थोड़ा प्रॉब्लम होता है। तो हम टू ए लेते हैं इनके बीच का डिस्टेंस, बाकी ए भी लिख सकते हो। तो इलेक्ट्रिक डाइपोल को हम रिप्रेजेंट करते हैं पी से। Electric dipole is represented by P and that is the product of any one charges, any one charge into distance between them, that is 2a, that equal to 2QA। ये कहलाता है इलेक्ट्रिक डाइपोल। और यहाँ पर ये वेक्टर क्वांटिटी है। यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि यहाँ पर आप देख रहे हो कि चार्ज क्या है, चार्ज क्या है, स्केलर क्वांटिटी है। ये डिस्टेंस है वो भी क्या है, स्केलर क्वांटिटी है, बट डिस्प्लेसमेंट वेक्टर क्वांटिटी होता है। डिस्टेंस तो स्केलर क्वांटिटी होता है बट डिस्प्लेसमेंट वेक्टर क्वांटिटी होता है। तो यहाँ पर दोनों चार्ज के बीच का वो डिस्प्लेसमेंट है, मिनिमम डिस्टेंस है। यहाँ पर इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट को इसलिए कंसीडर किया गया क्या, वेक्टर क्वांटिटी। तो यहाँ पर बहुत कंफ्यूजन होता है और ध्यान में रखना कि कई बार मैंने देखा है कि स्टूडेंट इसके वेक्टर और स्केलर पर कंफ्यूज रहते हैं। तो ये वेक्टर क्वांटिटी है, electric dipole moment is vector quantity and its direction is, इसका जो डायरेक्शन होता है इलेक्ट्रिक डाइपोल का वो always negative to positive charge होता है। अब ये आप पूछोगे कि सर निगेटिव टू पॉजिटिव क्यों होता है, निगेटिव टू, क्योंकि physics आप physics पढ़ रहे हो और हर चीज़ का आपको रीज़न पता होना चाहिए। तो नेचुरली ऑफलाइन क्लास होता तो भी स्टूडेंट चार लोग का हैंड राइज हो जाता कि sir why negative to positive क्यों होता है भाई। लेकिन अब ऑनलाइन पढ़ रहे हो आप, यूट्यूब पर पढ़ रहे हो, तो ये तो थोड़ी परेशानी आपको फेस करनी पड़ती है कि कुछ क्यूरियोसिटी, कुछ जिज्ञासा दिमाग में आते रहता है लेकिन हम पूछ नहीं पाते।
तो इसलिए मैं पहले से ही उस पर डिस्कस करते रहता हूँ कि भाई आपको बता दूँ क्या होता है, क्या क्वेश्चन आता है। तो निगेटिव टू पॉजिटिव होना, इसका रीजन क्या है? इट्स ए कन्वेंशन, ये एक परिपाटी है। मैंने आपको कई बार डिस्कस किया कि physics में बहुत सारे रूल्स कन्वेंशन फॉर्म में है, उनको माना गया है, उसको साइंटिस्ट बैठते हैं कंसिडर करते हैं कि भाई अब magnetic moment, dipole moment vector तो है, तो वेक्टर है तो डायरेक्शन तो बताना पड़ेगा भाई, तो क्या बताएँ फिर, तो इसका कोई प्रॉपर रीजन नहीं कि भाई निगेटिव टू पॉजिटिव, तो कन्वेंशन है, उसको माना गया। तो ध्यान रखना हमेशा इसका जो डायरेक्शन होता है वह निगेटिव टू पॉजिटिव होता है। मतलब कहीं भी आपको इसका डायरेक्शन पर डिस्कस करना हो तो निगेटिव टू पॉजिटिव करोगे, दैट इज कन्वेंशन। ये साइन कन्वेंशन है, जैसे ऑप्टिक्स के चैप्टर में हम पढ़ते हैं sign convention, towards the direction of incident ray taken always positive and opposite of the incident ray is always negative, वो कन्वेंशन है। उसी तरह से भी कन्वेंशन है कि इसका डायरेक्शन हमेशा पॉजिटिव, निगेटिव टू पॉजिटिव होता है। ये जानना जरूरी है। सिर्फ ये जानना पर्याप्त नहीं कि वेक्टर होता है, उसको भी जानना है कि भाई क्यों माना जाता है। तो मैं बताया तो आपको कि वो कन्वेंशन है। तो यहाँ पर हमने डेफिनेशन में क्या लिखा हुआ है, ध्यान से देखो। Electric dipole moment is a vector quantity, starting में ही हमने लिख दिया है कि electric dipole moment vector quantity होता है, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने डेफिनेशन में ये वर्ड यूज किया है कि बहुत कंफ्यूजन रहता है कि स्केलर है कि वेक्टर है, तो वेक्टर क्वांटिटी है। Whose magnitude is equal to the product of magnitude of any one charge, any one charge, product of any one charge of dipole and the distance between the two charges, that is 2a. That means electric dipole is the product of the product of any one charge and the distance between them. और निगेटिव पॉजिटिव चार्ज मिलकर बोलते हैं इलेक्ट्रिक डाइपोल बनते हैं, ठीक है। तो ये कहलाता है electric dipole and electric dipole moment, इसको अपन इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट भी कहते हैं। तो ये कॉन्सेप्ट आपको अच्छे से क्लियर होना चाहिए, क्योंकि ये सब अभी हम आगे यूज करेंगे। ओके, तो ये है electric dipole. Now next topic, intensity, intensity of electric field at axial position. अब हम अपने बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पर एंटर कर रहे हैं। इंटेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड अपने को कैलकुलेट करना है, वो अपने को थ्री पोजीशन पर करना है। एक एक्सियल पोजीशन कहलाता है, दूसरा इक्वेटोरियल पोजीशन कहलाता है, और तीसरा जो हम कैलकुलेट करेंगे वो क्या कहलाता है, any position, that means anywhere.
दोनों को छोड़ के कहीं भी। ये तीनों में से किसी भी में का एग्जाम में आने का 100% चांस रहता है। तो इसको आप बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत अच्छे से तैयार करोगे, एज वेल एज आपको यदि कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए प्रिपेयर करना है तो इसके फाइनल इक्वेशन और कॉन्सेप्ट आपके क्लियर होना चाहिए। जिन लोग IIT JEE NEET का प्रिपरेशन कर रहे हैं या कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम प्रिपरेशन कर रहे हैं, उनको ध्यान में रखना है कि इससे जो डेरिवेशन होगा, इससे जो फार्मूला आएगा वो आपको बहुत अच्छे से तैयार करना है, ठीक है। चलिए तो मैं समझाऊँ आपको सबसे कि एक्सियल पोजीशन होता क्या है। इसके लिए हम पहले फिगर ड्रा कर लें। मैं एक फिगर ड्रा करता हूं और फिगर को आप बहुत ध्यान से साथ साथ समझिए मेरे, क्योंकि जब तक आप साथ साथ फिगर नहीं समझोगे आपको समझ में नहीं आएगा। जहां पर भी डायग्राम है physics में, सबसे पहला हमारा पर्पस होता है हम डायग्राम को अच्छे से समझें। ये इसका एक्सियल पोजीशन है। That means यहाँ पर हम क्या शो कर रहे हैं कि ये जो आप देख रहे हो ये ये प्लस क्यू चार्ज है इलेक्ट्रिक डाइपोल के, और ये माइनस क्यू चार्ज है। यही समझने के लिए हमने अभी इलेक्ट्रिक डाइपोल पढ़ा है। तो ये प्लस क्यू चार्ज है, माइनस क्यू चार्ज है, इनके बीच के डिस्टेंस को हमने सपोज टू ए ले लिया, ये टू ए डिस्टेंस है, ये इसका मिड पॉइंट है, न्यूट्रल पॉइंट है, तो ये वाला जो डिस्टेंस है हाफ डिस्टेंस ये ए होगा, अभी मैंने आपको बताया। अब एक्सियल पोजीशन का मतलब क्या होता है, सपोज ये एक पॉइंट है, तो इस पॉइंट का नाम सपोज ए है, ये ये पॉइंट है, बी पॉइंट है, और सपोज यहाँ पर एक पॉइंट है पी, ये पी पॉइंट है, और इस पी पॉइंट पर हमको इंटेंसिटी चाहिए, तो ये जो पी पोजीशन है एक्सियल पोजीशन कहलाएगा। क्यों? क्योंकि ये इसके एक्सिस पर प्रेजेंट है। मतलब प्लस चार्ज और माइनस चार्ज को मिलाने वाली जो लाइन है जिसको हम एक्सिस ऑफ द डाइपोल बोलते हैं, तो एक्सिस ऑफ द डाइपोल के किसी पोजीशन पर जो पॉइंट होता है उसको हम क्या बोलते हैं, एक्सियल पोजीशन कहते हैं। तो एक्सियल पोजीशन का मतलब ये हुआ। अब इस पॉइंट पर हमको इंटेंसिटी कैलकुलेट करना है, तो सपोज उस पॉइंट को हम यहाँ से कंसिडर कर लेते हैं, कहाँ से, इसके न्यूट्रल पॉइंट से। सपोज ये वाला डिस्टेंस आर है, ये आर डिस्टेंस है, और यहीं पर हमको क्या करना है, इंटेंसिटी कैलकुलेट करना है। तो नेचुरली आप यहाँ से देखो यहाँ पर क्या होगा, ये जो पी पॉइंट है इस पर सिचुएशन कैसा होगा, अब यहाँ पर आप बहुत ध्यान से समझना। सिचुएशन क्या होगा कि ये निगेटिव चार्ज है, तो ये निगेटिव चार्ज इसको क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा। क्यों अट्रैक्ट करेगा? क्योंकि पी पॉइंट पर क्या रखा हुआ है, टेस्ट चार्ज। इसीलिए मैं देखो प्रॉपर ऑर्डर में आप एक चीज ध्यान देना, मेरे लेक्चर का एक इंपॉर्टेंट बात आप महसूस कर रहे हो इतने देर तक पढ़ते हुए कि मैंने प्रॉपर सिलेबस को इस वे में अरेंज किया है कि नेक्स्ट टॉपिक जो पढ़ाने वाला हूं उसका ठीक पहले मैं उसके बेसिक को आपको अच्छे से पढ़ा दूं, और बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट आपका यह सिलेबस पर है, सीबीएसई के सिलेबस पर है, और सीबीएसई के सिलेबस ही पूरे कंट्री में अभी यूनिफाइड कोर्स में सब उसको फॉलो करते हैं, तो उसके पॉइंट टू पॉइंट सिलेबस पर है। कुछ कंटेंट्स आपको एक्स्ट्रा मिल जाएंगे बट कमी नहीं होगी, एक कॉमा का भी कमी नहीं होगा, ये मेरी श्योरिटी है। एक कॉमा भी मैं आपको नहीं छोड़ूंगा, इसीलिए बार बार बोल रहा हूँ कि आप हंड्रेड परसेंट मार्क्स गेन कर सकते हैं मेरे इस लेक्चर और application में मेरा नोट्स है उसके हेल्प से। बिल्कुल सिंगल मार्क्स के लिए आपको प्रॉब्लम नहीं होगा।
तो यहाँ पर टेस्ट चार्ज रखा है तो पी टेस्ट चार्ज होता है और टेस्ट चार्ज पॉजिटिव होता है तो पॉजिटिव चार्ज को ये निगेटिव चार्ज करेगा, अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा। तो यहाँ पर जो इंटेंसिटी होगा ई, जिसको ई माइनस क्यू कह रहा हूँ, that means intensity of electric field due to minus Q charge. E minus Q is the symbol of intensity of electric field due to negative charge. Clear? इसलिए हमने ई नीचे में छोटा सा माइनस क्यू लिखा है और ये हो जाएगा ई प्लस क्यू। तो ई प्लस क्यू क्या होगा, इसको रिपल करेगा क्योंकि यहाँ पर ये पॉजिटिव चार्ज है और पॉजिटिव चार्ज इस टेस्ट चार्ज को रिपल करेगा। तो यहाँ पर देखो टू चार्जेस, टू इंटेंसिटी है, ये, ये दोनों इंटेंसिटी का डायरेक्शन है और दोनों एक दूसरे के जस्ट अपोजिट है। दैट मीन्स दोनों के बीच 180 डिग्री का एंगल है। They are negative vectors, opposite vector. तो यहाँ पर रिजल्ट, रिजल्टेंट इंटेंसिटी निकालने के लिए क्या करेंगे हम, रिजल्टेंट इंटेंसिटी निकालने के लिए दोनों इंटेंसिटी का मैग्नीट्यूड फाइंड करेंगे सबसे पहले, और जो ग्रेटर वैल्यू होगा उसमें हम स्मॉलर वैल्यू को माइनस करेंगे तो हमको क्या हो जाएगा, रिजल्टेंट इंटेंसिटी मिल जाएगा। ओके, इस तरह से चलिए सबसे पहले हम यहाँ पर निकाल लें इसका इंटेंसिटी। तो कंसीडर लिखने के बाद हम जब इसका कैलकुलेशन स्टार्ट करेंगे, कैलकुलेशन, तो कैलकुलेशन आप ध्यान से समझना। यहाँ पर सबसे पहले हम निकाल लेते हैं ई माइनस क्यू, मतलब इसका वैल्यू हम पहले निकाल रहे हैं ई माइनस क्यू। तो देखो ये जो डिस्टेंस है यहाँ पर, ये क्या है, पी बी, तो हो जाएगा one upon four pi epsilon naught Q, intensity निकाल रहे हैं तो क्यू अपान इसके बीच का डिस्टेंस जो कि हो जाएगा पी बी स्क्वायर, और इसका हमको डायरेक्शन भी शो करना है तो इसका डायरेक्शन है पी टू बी। यहाँ डायरेक्शन शो करना बहुत जरूरी है क्योंकि इंटेंसिटी वेक्टर क्वांटिटी है और वेक्टर क्वांटिटी का हमको डायरेक्शन शो करना है। देखो आपको यदि बोर्ड एग्जाम में फुल मार्क्स गेन करने हैं, जैसे फोर मार्क्स या फाइव मार्क्स का जो क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में आता है, कुछ बोर्ड में फोर मार्क्स का पैटर्न नहीं होता, सीधा फाइव मार्क्स होता है। जैसे सीबीएसई बोर्ड में वन मार्क्स का, टू मार्क्स का, थ्री मार्क्स का, फिर सीधा फाइव मार्क्स का आता है। लेकिन कई बोर्ड में फोर मार्क्स के आते हैं, तो फोर मार्क्स और फाइव मार्क्स का वेटेज नियरली इक्वल होता है, लगभग बराबर होता है, वो आप अपने बोर्ड के अकॉर्डिंग देख लेना। तो जब भी लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन का आप आंसर लिखोगे, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन का आंसर लिखने के लिए आपका प्रेजेंटेशन प्रॉपर होना चाहिए। दैट मीन्स आपको हर चीज़ को एक्सप्लेन करना है। वहाँ पर आप छोटे-छोटे चीज़ों को यदि एक्सप्लेन नहीं करोगे तो हो सकता है वैल्यूअर आपके कुछ मार्क्स काट दे। इसलिए अभी तक मेरे बहुत से स्टूडेंट्स ने physics में 9900 मार्क्स स्कोर किया है। तो मैं उस स्टैंडर्ड को लेके चलता हूँ कि भाई आप भी मुझसे पढ़ाई करके उस पोजीशन पर पहुँचोगे। तो हर चीज़ को, जैसे ये बहुत छोटी बात है वेक्टर पी बी लिखना, तो कई लोग उसके अवॉइड कर देते हैं कि क्या ज़रूरत है, लेकिन नहीं, आपको हर चीज़ को एक्सप्लेन कर सक-, करना है ताकि आपको कहीं कोई मार्क्स ना काट सके।
ओके, चलिए अब यहाँ पर देखो ये ई माइनस क्यू इतना होगा। अब यहाँ पर इसका वैल्यू को हम पुटअप कर दें पी बी का, ये हो जाएगा one upon four pi epsilon naught Q upon P B. तो पी और बी, तो पी बी का बीच का डिस्टेंस क्या है देखो ध्यान देना, यहाँ पर ओ से लेके पी तक का डिस्टेंस आर है और ओ से लेके बी तक का डिस्टेंस ए है। तो इस डिस्टेंस को हम क्या लिख सकते हैं, आर माइनस ए। तो ये हो जाएगा आर माइनस ए का होल स्क्वायर, ये आर माइनस ए का होल स्क्वायर हो जाएगा। This is relation number first. तो ये हमने निकाल लिया E minus Q. Similarly again E plus Q, अब हम ई प्लस क्यू निकालें तो E plus Q equal to हो जाएगा one upon four pi epsilon naught Q upon, अब देखो ई प्लस क्यू तो प्लस चार्ज है, तो इस चार्ज से इस चार्ज का डिस्टेंस हम क्या कहेंगे, पी ए या ए पी, ए पी का स्क्वायर, और इसका डायरेक्शन है ए टू पी, इसका डायरेक्शन ए टू पी है, देखो ये वाला डायरेक्शन है इसका, और ए पी डायरेक्शन क्या है, रिपल कर रहा है। ये डायरेक्शन इधर है, अट्रैक्शन है, ये डायरेक्शन रिपल्सन है, तो उस डायरेक्शन में है, तो हमने उसका डायरेक्शन लिख दिया ए टू पी, उसका डायरेक्शन है इधर A to P. That implies E plus Q equal one upon four pi epsilon naught, one upon four pi epsilon naught into Q upon, अब ये डिस्टेंस को देखो ए पी का डिस्टेंस, तो ए से लेके पी तक का जो डिस्टेंस है वो यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस क्या है, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस ए, यहाँ तक का ले लो पहले, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस आर है और ये वाला डिस्टेंस क्या है, ए है, तो हो जाएगा आर प्लस ए, तो ये हो जाएगा R plus A whole square. This is relation number second, ये रिलेशन नंबर टू हो जाएगा। अब हमको रिजल्टेंट निकालना है, तो therefore resultant intensity, resultant intensity, resultant intensity E equal to, अब यहाँ पर देखो कि दोनों में ग्रेटर वैल्यू कौन है, अपने पास दो वैल्यू है यहाँ पर, ये टू वैल्यूज क्या क्या हैं, ये ये ई माइनस क्यू है और ये ई प्लस क्यू है। तो हमको रिजल्टेंट निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, ग्रेटर वैल्यू से स्मॉलर वैल्यू को माइनस करना पड़ेगा। तो यहाँ पर देखो ये वाला वैल्यू ग्रेटर है ई माइनस क्यू, क्योंकि इसका डिनोमिनेटर छोटा है। किसी भी रेशनल नंबर में डिनोमिनेटर जब छोटा होता है, किसी भी रेशनल नंबर में जब डिनोमिनेटर लेस वैल्यू होता है, छोटा होता है, तो वो रेशनल नंबर बड़ा होता है। तो नेचुरली यहाँ पर ई माइनस क्यू बड़ा है, तो यहाँ पर हम माइनस कर देते हैं रिजल्टेंट निकालने के लिए, क्या E minus Q minus E plus Q. अब यहाँ वेक्टर नहीं निकालना क्योंकि हम यहाँ पर इसका मैग्नीट्यूड लिख रहे हैं। यहाँ पर रीजन लिख सकते हो, since E minus Q is greater than E plus Q, ऐसा आप शो कर सकते हो। ओके, दैट इक्वल इसके वैल्यूज पुटअप करें तो दोनों का वैल्यू पुटअप करेंगे तो जो कॉमन क्वांटिटी है उसको कॉमन कर लेंगे, तो one upon four pi epsilon naught Q ये कॉमन है तो अंदर क्या बचेगा, ये one upon R minus A whole square minus one upon R plus A whole square, ये वैल्यू होगा। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसका एलसीएम ले लें, एलसीएम लेके इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो एलसीएम लेंगे तो नेक्स्ट स्टेप एलसीएम क्या आएगा देखो, therefore E equal one upon four pi epsilon naught, LCM इसका हो जाएगा दोनों का मल्टीप्लीकेशन, दैट मीन्स ये पहला क्या है माइनस है, आर माइनस ए, तो ये हो जाएगा R minus A whole square into R plus A whole square, ये एलसीएम होगा तो ये पहले आएगा R plus A whole square minus R minus A whole square, ये होगा। दैट इक्वल आगे सॉल्व करें तो one upon four pi epsilon naught, ये क्यू लिखना भूल गया ना, ये क्यू इंटू क्यू। अब क्या होगा, एल्जेब्रा में आपने एक फार्मूला पढ़ा है, यदि आपको याद हो तो ए प्लस बी का whole square minus A minus B का होल स्क्वायर जो होता है वो फोर ए बी के इक्वल होता है। ये बेसिक मैथमेटिकल टूल्स आप मेरा देखोगे तो ये सब फार्मूला मैंने पढ़ाया हुआ है बेसिक मैथमेटिकल टूल्स में। तो यहाँ पर ए प्लस बी का होल स्क्वायर वो minus A minus B whole square four A B होता है, वही सिचुएशन यहाँ पर है। देखो यहाँ पर सिचुएशन कैसा है, ये आर प्लस ए है, आर माइनस ए का होल स्क्वायर है, तो फोर क्या हो जाएगा ये फोर आर एल या four R A, sorry four R A और अपान ये दोनों A minus B A plus B, तो R square minus A square का होल स्क्वायर हो जाएगा ये इस तरह से। दैट इक्वल आगे सॉल्व करें इसको तो one upon four pi epsilon naught, अब यहाँ पर देखो टू क्यू ए आर, इसको मैं एडजस्टमेंट कर रहा हूँ, टू क्यू ए ये लिख लिया, फोर को टू इंटू टू करके, और इसको हम लिख सकते हैं टू आ गया क्यू आगे आ गया, इसको लिख सकते हैं टू आर अपान ये हो जाएगा R square minus A square का होल स्क्वायर। ऐसा हमने क्यों एडजस्ट किया, क्योंकि अब आपको समझ में आ रहा होगा टू क्यू ए को हम क्या लिख सकते हैं पी। अब हमको पता है कि पी इक्वल टू होता है two Q A electric dipole, अभी मैंने आपको पढ़ाया है। तो उस बेस पर इस फार्मूला को हम लिखें तो क्या हो जाएगा यहाँ पर देखो, therefore resultant intensity E equal to one upon four pi epsilon naught, ये हो जाएगा पी, तो हो गया two P R upon R square minus A square whole square. ये इसका फाइनल इक्वेशन है। ये जो मैंने यहाँ पर लिखा ये इसका फाइनल इक्वेशन है। ओके, ये इसका फाइनल इक्वेशन है, E equal to one upon four pi epsilon naught two P R upon R square minus L square का होल स्क्वायर। अब इसका हम एक स्पेशल केस देखें इस पर। स्पेशल केस में क्या है कि दोनों चार्ज के बीच का जो डिस्टेंस है, दैट मीन्स यहाँ पर आप फिगर में देखो, ये इनके बीच का जो डिस्टेंस है ये, दैट मीन्स टू ए, ये डिस्टेंस यहाँ जहाँ पर हम इसका इंटेंसिटी फाइंड कर रहे हैं दैट मीन्स आर, उसके कंपैरिजन में बहुत कम हो। ठीक है, मतलब आर क्या हो, फार डिस्टेंस हो, बहुत अधिक डिस्टेंस में हो। इस कंडीशन में हम इंटेंसिटी कैसे निकाल सकते हैं, मतलब यहाँ पर हम कंसीडर कर लें कि if two A that means distance between two charges is less than, very less than R, ये आर से बहुत छोटा हो, उस कंडीशन में जब ये बहुत छोटा हो जाएगा तो ए, ए को हम क्या सपोज कर सकते हैं, नेग्लिजिबल। आर के रेस्पेक्ट में ए बहुत छोटा है तो उसको हम नेग्लिजिबल कंसिडर कर सकते हैं। तो देयरफॉर उस टाइम में जो इंटेंसिटी होगा ई इक्वल टू हो जाएगा one upon four pi epsilon naught, और यहाँ पर होगा टू पी आर अपान ये जीरो हो गया तो R to the power four, एक आर इसके साथ में कैंसिल आउट हो जाएगा, तो E equal to one upon four pi epsilon naught, एक आर कैंसिल हो गया तो two P upon R cube, ये हो जाएगा इसका फाइनल इक्वेशन, ये शॉर्ट डिस्टेंस के लिए। ठीक है, मतलब उनके, आ, दोनों चार्ज के बीच का डिस्टेंस बहुत कम हो और जहां इंटेंसिटी निकालना है वो बहुत दूर हो, उस कंडीशन में फार्मूला आएगा E equal to one upon four pi epsilon naught two P upon R cube. ठीक है, तो ये हमारा कंप्लीट होता है यहाँ पर एक्सियल पोजीशन। एक्सियल पोजीशन में हम यहाँ पर कंप्लीट करते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट टॉपिक हम देखते हैं अब, ये है, अच्छा इस पर एक क्वेश्चन कर लें पहले हम, उसके बाद फिर हम, वैसे जनरली मैं हर टॉपिक के बाद आप लोग को क्वेश्चन तो करा ही रहा हूँ, आप ध्यान दे रहे होगे, तो मैं ये क्वेश्चन आपको करा दूं पहले, उसके बाद फिर हम आगे बढ़ेंगे। देखिए तो यहाँ पर एक न्यूमेरिकल्स मैं आपको करा रहा हूँ, ये न्यूमेरिकल को बहुत ध्यान से आप देखो। एक्सियल पोजीशन के लिए ये क्वेश्चन मैंने लिया है, स्टेटमेंट मैं रीड कर रहा हूँ, सुनो ध्यान से। Two charges, two charges each of 0.1 microcoulomb but opposite in nature are kept at distance one, eh, sorry, 10 angstrom, 10 angstrom Find out intensity of electric field on the axial line, on the axial line. तो ये क्वेश्चन मैंने एक्सियल लाइन के लिए लिया है। हर फार्मूला डेरिवेशन के बाद मैं आपको कोई ना कोई न्यूमेरिकल जरूर करा रहा हूं, तो उसको आप ध्यान में रखना। At a point 10 centimetre distance apart, 10 centimetre distance apart from centre of the dipole. Direct formula पर बेस्ड है, तो फार्मूला के एप्लीकेशन के लिए ही मैं ये क्वेश्चन आपको करा रहा हूं। तो सबसे पहले हमको लिख लेना है क्या, गिवन, कि क्वेश्चन में गिवन क्या है। टू चार्जेस इफ ये, तो Q का वैल्यू दिया हुआ है कितना, 0.1 microcoulomb, that is equal to 0.1 into ten to the power minus six coulomb, क्योंकि माइक्रोकुलाम को आपको कुलाम में चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम उसको कुलाम में चेंज कर लिए। इसके बाद क्या दिया हुआ है, kept at a distance 10 angstrom, दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है मतलब टू ए, वो 10 एंगस्ट्राम है, जिसको हम लिख सकते हैं 10 into ten to the power minus ten metre, ये होता है that equal ten to the power minus nine metre. Angstrom को हम मीटर में इस तरह से चेंज कर सकते हैं। इसके बाद बोला है axial line at a point 10 centimetre, जो आर का डिस्टेंस है वो कितना है, 10 सेंटीमीटर। इसमें हम 100 डिवाइड कर दें तो ये हो जाएगा 0.1 मीटर। अब इस सिचुएशन में हमको इंटेंसिटी कैलकुलेट करना है, तो आप इस क्वेश्चन को ध्यान से देखो, यहाँ पर आपको समझ में आ रहा होगा कि इनके बीच का जो डिस्टेंस है 10 to the power minus nine metre और आर का डिस्टेंस है 0.1 मीटर। मतलब डेटा से ही हमको पता चलता है कि दोनों चार्जेस के बीच का डिस्टेंस बहुत शॉर्ट, बहुत कम है। तो देयरफॉर यहाँ पर जो हम फार्मूला यूज करेंगे ये शॉर्ट डिस्टेंस वाला फार्मूला करेंगे। तो फार्मूला यूज यहाँ पर करेंगे अपन intensity E equal to one upon four pi epsilon naught, axial position में two P upon R cube हो जाएगा। ये जो हमने अभी फार्मूला यहाँ पर यूज किया है, देखो ये one upon two P upon R cube, ये फार्मूला हम यूज करेंगे। चलिए अब वैल्यूज यहाँ पर पुटअप करें, दैट इक्वल ये हो जाएगा, सॉल्व करें हम इसको, that equal nine into ten to the power nine into, इसका वैल्यू हो गया nine into ten power nine, ये हो जाएगा टू इंटू पी का वैल्यू। तो पी का वैल्यू होता है टू क्यू एल, पी का वैल्यू टू क्यू ए, ये हम पुटअप कर देते हैं टू क्यू ए, क्योंकि अपने को चार्ज पता है यहाँ पर और ए पता है, ठीक है, या टू ए का वैल्यू पता है, तो टू क्यू ए के फॉर्म में पुटअप कर देते हैं और अपन आर क्यूब को भी आर क्यूब रहने दो। अब पूरे वैल्यू पुटअप करो, nine into ten to the power nine into ये वाला टू तो रहेगा टू इंटू क्यू, चार्ज का वैल्यू क्या है अपने पास, ये zero point one into ten to the power minus six into two A का वैल्यू, टू ए का वैल्यू एक साथ हम पुट करेंगे, ये टू ए का वैल्यू इतना है ten to the power minus nine, ten to the power minus nine upon R cube, तो आर का वैल्यू ये है zero point one 0.1 का क्यूब। अब इसको आपको सिंप्लीफाई करना है। चलिए इसको सिंप्लीफाई करिए और आप सिंप्लीफाई कर लेना इसका वैल्यू, इसके वैल्यू आप सिंप्लीफाई कर लेना, मैं डायरेक्ट वैल्यू लिखता हूँ इसको। 1.8 point eight into ten to power minus three आएगा, 1.8 point eight into ten to the power minus three, ये आएगा कूलाम मीटर इनवर्स स्क्वायर। ये आप सिंप्लीफाई कर लेना इसको, इतना सिंप्लीफाई करना आपके लिए आसान है, इसमें कुछ नहीं रखा हुआ है, ठीक है। कूलाम मीटर इनवर्स भी लिख सकते हो और न्यूटन के फॉर्म में भी लिख सकते हो इसका यूनिट को। देखो एक बार मैं इसके यूनिट के बारे में आपको और डिस्कस कर दूं, हो सकता है कहीं पर और यूनिट लिखा हो तो आप कंफ्यूज हो जाओ, जहां पर मैंने इंटेंसिटी समझाया आपको। यह यूनिट सेंटीमीटर, ये तो दो यूनिट ये, ये भी लिख सकते, सेंटीमीटर नहीं सॉरी कूलाम, ये मैंने यहाँ से बनाया है, यहाँ से कूलाम मीटर इनवर्स स्क्वायर, और यहाँ से आप इसका यूनिट बनाओ, इंटेंसिटी का यूनिट यहाँ से कूलाम स्क्वायर मीटर, कूलाम में इन्वर्स आना चाहिए, Q one into Q two, एक यूनिट चार्ज है, एक, एक मिनट ना, उसका यूनिट में थोड़ा सा मैं आपको चेंज करके बता रहा हूँ। यहाँ से यूनिट निकालोगे आप तो E इक्वल टू हो जाएगा एफ अपान क्यू नॉट, तो हो जाएगा न्यूटन कूलाम। तो newton coulomb inverse, newton coulomb inverse intensity का जो यूनिट है आप इस फॉर्म में लिख सकते हैं। जनरली हम बुक में उसी को ज़्यादा यूज़ करते हैं, इसलिए आप इसमें कंफ्यूज मत होना, इसको मैं करेक्ट ही कर देता हूँ। न्यूटन कूलाम इनवर्स, वैसे वैसा भी यूनिट आप निकाल सकते हो, लेकिन आप न्यूटन के फॉर्म में ही निकालो इसको। कैसे निकला है देखो, intensity equal to F upon Q, newton होता है, कूलाम होता है, ये ऐसा निकाल सकते हो, और वो यूनिट भी सही है, जैसा भी आप निकाल सकते हो, तो उसी फॉर्म में आप लिखो इसको। ये सब वही न्यूटन, ये ज़्यादा आसान होता है लिखने में। न्यूटन पर कूलाम भी कहते हैं अपन। तो ये हमारा <clears throat> ये हमारा क्वेश्चन है किसके लिए, intensity of electric field for axial position. Okay, now next question. आपको हेडिंग प्रॉपर दिखे उस साइज में मैं इसको मैग्नीफाइंग कर देता हूँ, हेडिंग प्रॉपर दिखे आपको। चलो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा, वो है intensity of electric field due to equatorial position. अब हम यहाँ पर देखते हैं कि इक्वेटोरियल पोजीशन क्या होता है। इक्वेटोरियल पोजीशन मतलब that is also known as neutral axis position. इसको हम न्यूट्रल एक्सिस भी कह सकते हैं। यहाँ पर मैं मेंशन कर देता हूँ ताकि आपको पता चले।
न्यूट्रल एक्सिस पोजीशन होता क्या है, देखो फिगर में आपको समझा दूं। सबसे पहले टू चार्जेस ले लें अपन, टू पॉइंट चार्ज। मैं पहले फिगर कंप्लीट कर देता हूं, उसके बाद एक्सप्लेन करूंगा आपको, ठीक है। ये पूरा मैं फिगर आपको कंप्लीट कर दूं। हाँ, ये फिगर ध्यान से देखो, ये ए पॉइंट पर प्लस क्यू चार्ज है, ये बी पॉइंट पर माइनस क्यू चार्ज है, ये इसका न्यूट्रल पॉइंट है, ये दोनों के बीच का डिस्टेंस हमने टू ए लिया, तो ये वाला जो डिस्टेंस है वो ए होगा, और ये इसका न्यूट्रल एक्सिस है, ये पी पॉइंट है सपोज, और न्यूट्रल एक्सिस का डिस्टेंस यहाँ से आर है। तो न्यूट्रल एक्सिस का मतलब होता है जो उसके न्यूट्रल एक्सिस से जाता है, that is also known as equatorial position. ये इक्वेटोरियल पोजीशन है। अब यहाँ पर देखो प्लस क्यू चार्ज है, यहाँ पर माइनस क्यू चार्ज है, ये डिस्टेंस को ये लिया, ये डिस्टेंस आर लिया, तो यहाँ पर सपोज ये वाला एंगल हमने थीटा लिया हुआ है, तो ये वाला एंगल भी थीटा होगा। क्यों? क्योंकि ये जो पी ए डिस्टेंस है वो पी बी डिस्टेंस के इक्वल है, तो ये आइसोसेलेस ट्राइंगल हो जाएगा, मतलब अपोजिट साइड्स इक्वल हैं तो उसके एंगल्स भी इक्वल होंगे। अब यहाँ पर ये, यहाँ पर जो इंटेंसिटी होगा प्लस क्यू चार्ज इसको रिपल करेगा, तो प्लस क्यू चार्ज जब इसको रिपल करेगा तो रिपल्सिव फोर्स इधर लगेगा और इसका वैल्यू हो जाएगा ई प्लस क्यू, मतलब प्लस इसको रिपल कर रहा है क्योंकि टेस्ट चार्ज है, यहाँ पर लिख रखा हुआ है टेस्ट चार्ज, इसको लिखना जरूरी नहीं होता फिर भी मैं मेंशन करता हूँ टेस्ट चार्ज है। और ये क्या करेगा, उसको अट्रैक्ट करेगा, तो इसका वैल्यू कितना होगा ई माइनस क्यू, और E plus Q E minus Q का जो रिजल्टेंट इंटेंसिटी है वो इस डायरेक्शन में इसका रिजल्टेंट है। अब देखो ये राइट, जो राइट ट्राइंगल है, सॉरी ट्राइंगल है पी ए बी, इसमें ये इसका एक्सटीरियर एंगल है और exterior angle sum of the two interior angle का इक्वल होता है, तो थीटा प्लस थीटा क्या हो जाएगा यहाँ पर टू थीटा, ये टू थीटा एंगल हो जाएगा। इस तरह से सबसे पहले आपको डायग्राम को समझना है, जब तक आप डायग्राम अच्छे से नहीं समझोगे आपको कैलकुलेशन समझ में नहीं आएगा। ओके, न्यूट्रल एक्सिस। तो डायग्राम क्लियर सबको, क्योंकि जब तक आप डायग्राम नहीं समझोगे आपको कोई भी डेरिवेशन समझ में नहीं आएगा। physics में चीज ध्यान रखना, जितना भी फार्मूला डेरिवेशन है उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है क्या, उसका डायग्राम। तो क्लियर यहाँ तक। अब यहाँ पर ये डिस्टेंस को देखो, ये राइट एंगल ट्राइंगल है पी ए ओ और ये इसका हाइपोटेनियस है, तो ये हो जाएगा root of A square plus I R square, A square plus R square, ये इसका हाइपोटेनियस है। अब वैल्यू हम फाइंड करते जाएं तो कैलकुलेशन, कैलकुलेशन स्टार्ट करें तो सबसे पहले हम निकाल लें ई प्लस क्यू, कुछ भी पहले निकाल लें, E plus Q equal to one upon four pi epsilon naught Q upon distance. देखो ये ई प्लस क्यू निकाल है तो ये डिस्टेंस मतलब A P square, A P square, इसको दे दो रिलेशन नंबर फर्स्ट, और इसका डायरेक्शन है ए टू पी। फिगर से देखो इसका डायरेक्शन ए टू पी है, ये रिपल्सन फोर्स है A to P. And E minus Q, E minus Q equal to हो जाएगा one upon four pi epsilon naught Q upon, यहाँ पर देखो ये डिस्टेंस तो पी से बी की तरफ ये हो जाएगा पी बी स्क्वायर, ये रिलेशन नंबर टू, और ये डायरेक्शन है किधर, पी से बी की तरफ, P B, direction of P B. अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात आप ऑब्जर्व करो, यहाँ पर सिंस आप फिगर में देख रहे होगे कि A P equal to P B, A P equal to P B, देखो ये जो ए पी वैल्यू है वो पी बी वैल्यू के इक्वल है, ये इक्वल साइड है। तो ये दोनों रिलेशन में देखो यहाँ पर ये ए पी है, ये पी बी है, बाकी वैल्यूज तो ऑलरेडी पहले से इक्वल है, तो बाकी वैल्यू ऑलरेडी पहले से इक्वल है और ये दोनों वैल्यू को हमने इक्वल शो कर दिया। That means यहाँ पर ये वैल्यू इस वैल्यू के इक्वल हो जाएगा। Therefore we can show that E plus Q is also equal to E minus Q, but direction में इक्वल नहीं। देखो यहाँ पर मैंने वेक्टर नहीं लगाया है, हर बात को, हर बात का रीजन होता है कि क्या है। यहाँ पर मैंने इसमें वेक्टर लगाया है, देखो इसमें वेक्टर नहीं बताया है, because E plus Q and U minus Q are equal only in magnitude not direction, क्योंकि डायरेक्शन तो इसका इधर है और इसका इधर है, तो they are equal only in magnitude, दोनों मैग्नीट्यूड में इक्वल है। अब एक टॉप, एक इलेवन क्लास का मैं आपको बेसिक टूल्स का एक कॉन्सेप्ट याद दिलाऊं कि सपोज अपने पास टू वेक्टर्स हैं और वो दोनों के मैग्नीट्यूड इक्वल हैं, ए और बी टू वेक्टर्स हैं, आपने पैरेललोग्राम लॉ में पढ़ा होगा इस तरह से। ये सपोज एक वेक्टर ए है और एक वेक्टर बी है, दोनों वेक्टर एक दूसरे से थीटा एंगल बनाए हुए हैं और दोनों मैग्नीट्यूड में इक्वल हैं। तो इनका जो रिजल्टेंट होता है, यदि आपने पढ़ा है तो ठीक है, नहीं पढ़ा है तो आपको रिसोर्स बता रहा हूँ। एक बात मैं आपको बार बार याद दिला रहा हूँ, यदि आपका बेसिक मैथमेटिकल टूल्स पुअर है तो आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाओ और बेसिक मैथमेटिकल टूल्स का पूरा एक सीरीज़ है जिसमें एल्जेब्रा मिलेगा, ट्रिग्नोमेट्री मिलेगा, वेक्टर एल्जेब्रा मिलेगा, कैलकुलस मिलेगा और ज्योमेट्री मिलेगा। ये फाइव mathematics को आप physics के अकॉर्डिंग मैंने बहुत अच्छा लेक्चर दिया है, उस वीडियो से आप रिवाइज कर लो। तो इस तरह की चीज़ें आपकी बराबर क्लियर रहेंगी। फिर भी मैं बीच बीच में बताते रहता हूँ। तो यहाँ पर इसका जो रिजल्टेंट आर है, ये आर निकालने का फार्मूला होता है two A cos theta by two. ये आर निकालने का फार्मूला है, आप इसको नोट डाउन कर लेना। तो ये कॉन्सेप्ट को मैं यहाँ पर यदि यूज़ करूँ तो देखो ये दोनों क्या हो गए, मैग्नीट्यूड में इक्वल हो गए, मान ए इक्वल टू बी। अब यहाँ दोनों के बीच का एंगल कितना है, टू थीटा है। इस सिचुएशन में तो इसके बीच का एंगल थीटा है, यहाँ two theta, two theta point two हो जाएगा। तो देयरफॉर यहाँ पर हम रिजल्टेंट निकालें इसको, therefore resultant intensity, resultant intensity, इसका रिजल्टेंट इंटेंसिटी उस फार्मूला से कितना हो जाएगा, E equal one upon four pi epsilon naught, सीधा वो फार्मूला लगाऊं पहले मैं, रुको उसके बाद पुटअप करूंगा, two A cos theta by two, तो टू इंटू ए मतलब हम इसको ले लेते हैं मान लो, तो हो जाएगा ई प्लस क्यू, कुछ भी लिख सकते हैं, ए बी दोनों इक्वल है तो कुछ भी लिख सकते हैं, ये हो जाएगा ई प्लस क्यू और ये हो जाएगा cos two theta upon two. इस फार्मूला का हमने यूज किया, ये फार्मूला का, ओके। अब इसको हम सिंप्लीफाई करते हैं, तो सिंप्लीफाई करने से क्या होगा, देखो ई प्लस क्यू का वैल्यू हम पुट कर देंगे, ये वाला वैल्यू हम यहाँ पर पुटअप कर देंगे, तो क्या होगा, therefore E equal one upon four pi, ये है टू, सामने टू मल्टीप्लाई होगा, तो two into one upon four pi epsilon naught Q upon A P square into cos theta, that equal one upon four pi epsilon naught, two यहाँ पर मल्टीप्लाई करें, two Q into cos theta, इसका वैल्यू मैं पहले पुटअप कर दूं ए पी स्क्वायर का। तो फिगर में देखो, फिगर में ए पी हमने निकाल के रखा है under root of A square plus R square, तो उसका रूट हट जाएगा, और कास थीटा का वैल्यू क्या होगा, कास थीटा इक्वल टू होता है बेस अपान हाइपोटेनियस, तो ए अपान इतना हो जाएगा, बेस अपान हाइपोटेनियस, ठीक है।
तो R square plus L square, ये हो गया R square plus A square, root है तो हट जाएगा, और इंटू कास थीटा का वैल्यू हो जाएगा A upon under root R square plus A square, ये कास थीटा का वैल्यू होगा। दैट इक्वल आगे सॉल्व करें तो टू क्यू ए, ये हो गया one upon four pi epsilon naught, two Q A को हम पी लिख सकते हैं, और पी अपान यहाँ पर देखो पावर इसका वन है, दोनों का बेस सेम है, इसका भी base R square plus A square, इसका भी base R square plus A square, और पावर इसका रूट मतलब पावर हाफ है, तो इसके वन पावर में इसका हाफ पावर ऐड होगा तो one plus one by two, three by two होगा। तो इस तरह से इसका वैल्यू हो जाएगा R square plus A square का होल पावर थ्री बाई टू, ये हो जाएगा रिजल्टेंट इंटेंसिटी। रिजल्टेंट इंटेंसिटी का ये फार्मूला हो जाएगा। अब इस पे हम स्पेशल केस अप्लाई करेंगे, जो पहले हमने स्पेशल केस अप्लाई किया था वो स्पेशल केस अप्लाई करेंगे, ठीक है। तो स्पेशल केस क्या होगा इसमें, स्पेशल केस वही स्पेशल केस कि जो आर का वैल्यू है, मतलब ए का वैल्यू है, ये बहुत छोटा हो किससे, आर से। ये जो ए का वैल्यू आर से बहुत छोटा हो तो उस कंडीशन में इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, E equal one upon four pi epsilon naught P upon R square plus A square. तो यहाँ पर ए का जो वैल्यू होगा ये नेग्लिजिबल हो जाएगा, तो आर का स्क्वायर थ्री बाई टू, तो three by two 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 के साथ कैंसिल होगा, तो आर क्यूब यहाँ पर हो जाएगा आर क्यूब। ये इसका फाइनल इक्वेशन है, ये उस कंडीशन के लिए फाइनल इक्वेशन है, ठीक है। अब यहाँ पर एक स्पेशल नोट आप ध्यान देना, ये जितना नोट करके मैं आपको लिखा रहा हूँ इसको थोड़ा स्पेशल केयर करना। अभी हमने एक्सियल पोजीशन के लिए इस कंडीशन के लिए देखा, for axial position, axial position के लिए E equal to one upon four pi epsilon naught two P upon R cube देखा, और एक्सियल पोजीशन के लिए तो ई ए कह दिया मैंने इसको, ई ए मतलब एक्सियल पोजीशन, स्मॉल ए कह देता हूं इसको मैं, E small A, A for axial position. And अभी हम क्या देख रहे हैं, ये न्यूट मतलब इक्वेटोरियल पोजीशन के लिए, तो इक्वेटोरियल पोजीशन के लिए इसको मैं कह दिया ई स्मॉल ई। ये हमने निकाला है one upon four pi epsilon naught P upon R cube. ये दोनों फार्मूला आप ध्यान से देखो तो आपको समझ में आएगा कि यहाँ पर टू यहाँ पर एक्स्ट्रा है, मतलब टू टाइम्स है। तो देयरफॉर इसको हम क्या लिख सकते हैं कि इसका जो एक्सियल पोजीशन का जो वैल्यू होता है E A is two times of the equatorial position होता है। ये बात आप ध्यान रखना, बहुत बार न्यूमेरिकल्स में, कॉम्पिटिटिव एग्जाम वगैरह में हम इस रिलेशन को यूज करते हैं। That means intensity of electric field due to equatorial position is two times, is two times of the intensity of electric field due to, uh, axial position, sorry sorry उल्टा बोल दिया, intensity of electric field due to axial position is two times of the intensity of electric field due to equatorial position for this condition, that means for short distance. जब दोनों चार्ज के बीच का डिस्टेंस बहुत कम हो, that means very short distance between two charges, तभी ये कंडीशन अप्लाई होता है। और इस कंडीशन में A is very less than R, तो आप ध्यान में रखना ये रिलेशन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। E equatorial equal to two times of, uh, E axis equal to two times of the E equatorial for this condition. Okay, चलिए नेक्स्ट टॉपिक हम देखें। अगला हमारा जो टॉपिक है, पहले एक न्यूमेरिकल्स कर लें इस पर ना, अगला टॉपिक पढ़ने से पहले हम इस पर एक न्यूमेरिकल्स कर लें। आपको मैं हर मैथमेटिकल फार्मूला के बाद एक क्वेश्चन करा रहा हूं और उसका इंपॉर्टेंस ये है कि उससे आपका कॉन्सेप्ट भी क्लियर होगा और न्यूमेरिकल्स का पैटर्न आपको पता चलेगा। देखिए तो इक्वेटोरियल पोजीशन पर बेस्ड है न्यूमेरिकल है। Two charges two microcoulomb minus two microcoulomb are kept ten to the power minus two metre apart. Calculate electric field intensity at zero point three metre in equatorial plane. ठीक है, ये हमको फाइंड करना है इंटेंसिटी। तो सबसे पहले हम लिख लें गिवन। हम देखें कि हमारे क्वेश्चन में गिवन वैल्यूज क्या क्या हैं। सबसे पहला काम यही होता है कि क्वेश्चन को आप समझो और क्वेश्चन को समझने के बाद क्या होगा, आप गिवन लिखो। Two charges, that means amount of charge is two microcoulomb that equal two into ten to the power minus six coulomb. Microcoulomb को कुलाम में चेंज कर लेंगे। Kept ten to minus two metre apart, that means the value of two A is ten to the power minus two metre. Calculate electric field at zero point three metre, that means R equal to zero point three metre. अब यहाँ पर देखो ये डिस्टेंस शॉर्ट डिस्टेंस है, तो यहाँ पर जो हम फार्मूला यूज करेंगे, जो भी फार्मूला बताया मैं शॉर्ट डिस्टेंस के लिए, वो फार्मूला हम यूज करेंगे। Intensity E equal one upon four pi epsilon naught Q sorry P upon P upon R cube, that equal इसको हम लिख सकते हैं nine into ten to the power nine, P को लिख सकते हैं अपन two Q A upon R cube. अब इसके वैल्यूज पुटअप कर लें, वैल्यूज हम पुटअप करें तो क्या होगा ये nine into ten to the power nine into two into Q, two को लिखने की जरूरत नहीं, टू ए का वैल्यू हम डायरेक्ट पुट करेंगे, क्यू का वैल्यू है two into ten to minus six, two into ten to the power minus six into two A, तो टू ए का value ten to the power minus two, तो ten to the power minus two upon R cube, तो आर का value zero point three, zero point three cube, ये हो जाएगा इसका वैल्यू। अब इसको हमको सिंप्लीफाई करना है, सिंप्लीफाई करने के बाद आपको इसका आंसर देना है, तो सिंप्लीफाई आप इसको कर लेना, इसको मैं डायरेक्ट आंसर का वैल्यू आपको बता दूं, माइनस नाइन सिक्स टू वन हो जाएगा, नाइन टू ज़ा एट्टीन, नाइन टू ज़ा एट्टीन, वन एट्टी, ऊपर में तो आ जाएगा वन एट्टी, ऊपर में वन एट्टी आ गया। कैसे आ गया वन एट्टी, देखो ये पावर एट, ये माइनस होगा वन हो जाएगा, और नाइन टू ज़ा एट्टीन, पॉइंट थ्री का थ्री टाइम्स ऊपर में जाएगा तो वो हो जाएगा, अभी बाद में लेके जाएंगे तो हो जाएगा वन एट्टी, नौ दूनी अट्ठारह, नाइन टू ज़ा एट्टीन, और एट्टीन के साथ में एक zero one eighty, point three, three into three into three मतलब ट्वेंटी सेवन, तो ये हो जाएगा twenty seven into ten to the power minus three, twenty seven into ten to the power minus three. अब सॉल्व करो one eighty upon twenty seven, one eighty upon twenty seven, six point six, ये हो जाएगा सिक्स पॉइंट सिक्स, टेन का पावर ऊपर जाके ten to the power three newton coulomb inverse, this is the final answer. इस तरह से इस फार्मूला पर यूज्ड क्वेश्चन ऐसा होगा, इस फार्मूला पर बनेगा। ओके, अब देखो थर्ड पोजीशन है इसका एनी पोजीशन। सबसे पहले हमने एक्सियल पोजीशन पढ़ा, एक्सियल के बाद इक्वेटोरियल पोजीशन पढ़ा, अब हमारा टॉपिक है any position. Any position intensity of electric field at general position. General position का मतलब क्या, क्या होता है कि अब हमारा जो पॉइंट है जहां पर इंटेंसिटी हमको कैलकुलेट करना है वो ना तो एक्सियल पोजीशन में है और ना तो इक्वेटोरियल पोजीशन पर है, उसको छोड़ के किसी और जनरल पोजीशन पर है तो क्या होगा। लेकिन ये ध्यान रखना कि ये जो हमारा टॉपिक है ये सिर्फ एक स्पेशल केस के लिए होता है और वो केस है for distance between charges to A is very less than R. इस कंडीशन के लिए बस इसको अपने को अप्लाई करना है, मतलब दोनों चार्ज के बीच का डिस्टेंस जो अभी मैं कंडीशन बताया वो वेरी लेस हो आर के रेस्पेक्ट में। चलिए तो सबसे पहले अब इसके लिए हम डायग्राम ड्रा कर लें, तभी आपको समझ में आएगा कि हमको इसको कैसे बनाना है। ओके, सपोज ये एक चार्ज है, ये दूसरा चार्ज है, ये कंप्लीट डायग्राम मैं पहले आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ।
ये एक्सियल पोजीशन होगा इसका, ये इसका न्यूट्रल एक्सिस पोजीशन होगा, लेकिन जहाँ पर इस चार्ज को रखा जा रहा है वो चार्ज, वो पोजीशन इससे हट के यहाँ पर है। सपोज यहाँ पर है, ये इस पोजीशन पर है सपोज ये। अब देखो डिस्टेंस वगैरह मैं एक्सप्लेन कर दूं, ये प्लस क्यू चार्ज, ये माइनस क्यू चार्ज, इस पॉइंट पर हमको इंटेंसिटी कैलकुलेट करना है। इस पॉइंट पर, ये पी पॉइंट है सपोज, यहाँ हमको इंटेंसिटी कैलकुलेट करना है। यहाँ सिचुएशन को मैं एक्सप्लेन ही कर दूं उसका कि यहाँ पर क्या होगा। ये इंटेंसिटी का डायरेक्शन है इस पोजीशन पर, इसके टू कंपोनेंट्स फाइंड करना है, पहले से लिख दूं मैं ये और ये पोजीशन। ये पॉइंट को हम सी ले लेते हैं, ये पॉइंट ए, ये पॉइंट बी, सी पॉइंट पर हमको इंटेंसिटी चाहिए, ये इसका origin है। अब यहाँ पर देखो ये एंगल को हम थीटा यदि कंसीडर कर लें तो इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट का जो एक्स एक्सिस का कंपोनेंट होगा, हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट, ये, ये भी थीटा होगा, करस्पॉन्डिंग एंगल है, तो इस डायरेक्शन में उसका वैल्यू होगा पी कॉस थीटा और इस डायरेक्शन में होगा पी साइन थीटा, ये पी साइन थीटा होगा। अब देखो इस पोजीशन पर हमको इंटेंसिटी फाइंड करना है इस पॉइंट पर, सी पॉइंट पर, तो हम क्या करेंगे, इस सी पॉइंट को एक बार एक्सिस पोजीशन में लाएंगे, एक बार न्यूट्रल एक्सिस पोजीशन में लाएंगे। तो उसके लिए हम इमेजिन कर लेते हैं कि हमारा जो कंडीशन है यहाँ पर, ये इस पॉइंट को हमने एक बार इस तरह से एक्सिस पोजीशन पर लाएंगे हम चार्ज के, और एक बार उसको हम इसके न्यूट्रल एक्सिस पोजीशन पर लाएंगे चार्जेस के। किस तरह से देखो, ये चार्ज को हमने यहाँ कंसीडर किया और ये वाले चार्ज को यहाँ पर कंसीडर किया, मतलब ये प्लस क्यू चार्ज यहाँ पर और माइनस क्यू चार्ज यहाँ पर। तो अब ये जो पॉइंट सी है इसके एक्सिस में, सॉरी न्यूट्रल एक्सिस में आ गया। अब एक बार हम इस चार्ज को यहाँ पर कंसीडर किए माइनस क्यू को, और प्लस क्यू को हम यहाँ पर कंसीडर किए, तो ये वाला पॉइंट इसके एक्सिस में आ गया। दैट मीन्स सी पॉइंट जो कि जनरल पोजीशन है उसको एक बार हम इलेक्ट्रिक डाइपोल को मूव करके एक्सिस में ले आ रहे हैं, इस तरह से मूव करके हमने एक्सिस में ले आया और ऐसा मूव करके उसको न्यूट्रल एक्सिस में ले आया। तो टू पोजीशन पर हमको यहाँ पर कैलकुलेट करना है। सपोज यहाँ ओ से सी का डिस्टेंस आर है, तो यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात ध्यान में रखना कि इसको हमको टू पोजीशन पर डिफरेंट डिफरेंट कंडीशन में इसको कैलकुलेट करना है। दोनों कंडीशन के लिए अपने को अलग अलग कैलकुलेट करना है। तो सबसे पहले हम कैलकुलेट करें, calculation Calculation first is for axis, for axial position. यदि हम इसको एक्सियल पोजीशन के लिए सॉल्व करें तो एक्सियल पोजीशन पर इसका जो इंटेंसिटी होगा, इंटेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड, इसको मैं ई वन कह रहा हूँ। ई वन इक्वल टू हो जाएगा one upon four pi epsilon naught और ये हो जाएगा two P cos theta. Two P cos theta क्यों होगा? क्योंकि एक्सियल पोजीशन पर, ये एक्सियल पोजीशन है, एक्सियल पोजीशन पर इसका कंपोनेंट है पी कॉस थीटा। तो two P cos theta upon R cube, ये फार्मूला होता है हमारा शॉर्ट डिस्टेंस के लिए, एक्सियल पोजीशन के लिए। अब हम इसको करें for equatorial position. For equatorial position, equatorial position में E two equal to one upon four pi epsilon naught P sine theta, यहाँ टू नहीं होता, पोजीशन पर इंटेंसिटी ये होगा और न्यूट्रल एक्सिस पोजीशन पर ये होगा, इक्वेटोरियल पोजीशन पर। अब हमको चाहिए दोनों का रिजल्टेंट, तो ई वन ई टू के परपेंडिकुलर होता है क्योंकि एक एक्सिस पर है, एक न्यूट्रल एक्सिस पर है। तो इनका जो रिजल्टेंट इंटेंसिटी निकलेगा ये निकलेगा पैरेललोग्राम लॉ से। तो पैरेललोग्राम लॉ में हम अप्लाई करें तो यहाँ पर therefore resultant intensity, therefore resultant intensity, resultant intensity E equal to ये हो जाएगा under root of E one square plus E two square. ये रिजल्टेंट इंटेंसिटी का वैल्यू होगा, इसका वैल्यू को हम पुटअप कर देते हैं, that equal to under root of one upon four pi epsilon naught two P cos theta upon R cube का whole square plus one upon four pi epsilon naught P sine theta, P sine theta upon R cube का होल स्क्वायर। ये होगा, दोनों का वैल्यू हमने पुटअप कर दिया, ई वन का ई टू का। दोनों में कॉमन वैल्यू को बाहर कर लेते हैं क्योंकि स्क्वायर है तो रूट से बाहर हो जाएगा। ये है one upon four pi epsilon naught P upon R cube और ये होगा अंडर रूट ऑफ टू का स्क्वायर हो जाएगा four cos square theta plus ये होगा साइन स्क्वायर थीटा। अब आगे हम सिंप्लीफाई करें इसको तो साइन और कास को हम सेम वैल्यू में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो साइन को हम क्या लिख सकते हैं यहाँ पर, कास में लिख सकते हैं वन माइनस कास।
That equal ये हो जाएगा one upon four pi epsilon naught P upon R cube, और यहाँ पर हम इसको लिख सकते हैं root of four cos square theta, four, four cos square theta plus one minus cos square theta. ये हम साइन स्क्वायर थीटा को माइनस कॉस स्क्वायर थीटा लिख लिया। Therefore E equal one upon four pi epsilon naught P upon R cube and under root of three में माइनस फोर में माइनस होगा तो three cos square theta plus one, ये इसका फाइनल इक्वेशन हो जाएगा। This is the final equation, ये है इसका final equation. Okay, for general position. तो ये जनरल पोजीशन का फार्मूला है और ये फार्मूला, ये फार्मूला बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें बहुत बार क्या है क्वेश्चन आया हुआ है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी इससे न्यूमेरिकल्स पूछा गया है और बोर्ड एग्जाम में भी ये डेरिवेशन पूछा जाता है। तो तीनों पोजीशन आपको बहुत अच्छे से तैयार करना है। First axial position, second equatorial position and third is general position. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका डेरिवेशन आपको करना है। मैं आपको पूरे चैप्टर को वन शॉट में ही कंप्लीट कर रहा हूँ, तो आपको पढ़ने के बाद नोट्स आपको Application पर मिलेगा और उसके बाद फिर आप साथ में नोट्स भी बनाइए और साथ में उसको आप डेरिवेशन को रिवाइज करते हुए चलिए। Okay, now next topic is torque. देखो अब हम पढ़ेंगे torque on electric dipole. Torque on electric dipole का मतलब क्या है? हमारे पास जो इलेक्ट्रिक डाइपोल है उस इलेक्ट्रिक डाइपोल को यदि हम किसी uniform magnetic sorry electric field में रखें तो यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में रखने पर जो इलेक्ट्रिक डाइपोल है उस पर फोर्स ऑफ कपल डेवलप होता है। फोर्स ऑफ कपल डेवलप होने से वहाँ टार्क डेवलप होता है। ये हमको मैथमेटिकली कैलकुलेट करना है। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इस पर न्यूमेरिकल्स बहुत बनते हैं, न्यूमेरिकल्स क्वेश्चन इसे बहुत बार पूछा गया है। देखो ये सपोज यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है और इस यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में हमने एक इलेक्ट्रिक डाइपोल कंसीडर किया। सपोज हमारा इलेक्ट्रिक डाइपोल पोल ये है। ये सब फिगर से आपको समझ में आएगा जब आपको डायग्राम अपन एक्सप्लेन करेंगे। ये इलेक्ट्रिक डाइपोल है, ये यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है और इस यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में एक बार ध्यान से आप देखो, ये ई है, ये प्लस क्यू चार्ज है सपोज, ये माइनस क्यू चार्ज है। अब क्या होगा, ये सपोज इसके साथ में फ्रीली सस्पेंडेड है और ये थीटा एंगल बनाए हुआ है, इक्विलिब्रियम कंडीशन में है। तो यहाँ पर ये जो माइनस क्यू चार्ज है ये यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड क्या करेगा, उसको अपने पैरेलल लाने के लिए ट्राई करेगा। तो यहाँ पर एक फोर्स अप्लाई होगा, इस फोर्स का वैल्यू हो जाएगा क्यू इंटू ई।
इसके जब जस्ट अपोजिट यहाँ पर भी एक फोर्स अप्लाई होगा, ये भी हो जाएगा Q इंटू ई। तो टू फोर्सेस यहाँ पर अप्लाई होंगे क्यू ई क्यू ई, और ये अमाउंट इनका क्या है, जो मैग्नीट्यूड है इक्वल है, equal in amount but different just opposite in direction. तो इस तरह से जब फोर्स डेवलप होता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, फोर्स ऑफ कपल बोलते हैं। ये जो फोर्स ऑफ कपल होगा इसके कारण यहाँ पर टार्क डेवलप होगा। सपोज यहाँ पर इनके बीच का जो डिस्टेंस है इसको हमने टू एल ले लिया, जो जनरली अपन इलेक्ट्रिक डाइपोल डिस्टेंस लेते हैं। अब हमको क्या करना है, इस चार्ज और इस चार्ज के बीच का परपेंडिकुलर डिस्टेंस लेना है। तो two A A perpendicular distance नहीं, वो स्लाइड डिस्टेंस है, तो हमको उसके बीच का परपेंडिकुलर डिस्टेंस लेना है। इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर इसको इस तरह से देखो, ये जो एक्शन लाइन है फोर्स का, ये हम इसको पीछे कर दिए, एक मिनट, ये लाइन और इस लाइन पर इस लाइन से हमने परपेंडिकुलर ड्रा कर दिया इस तरह से, ये हमने परपेंडिकुलर ड्रा कर दिया। यहाँ पर ये क्या है, फोर्स है, ये फोर्स है F equal to Q into E, F equal to Q into E. ये एंगल जब थीटा है तो अल्टरनेट एंगल ये भी थीटा होगा। सपोज इस पॉइंट को हमने P ले लिया, इस पॉइंट को हमने A ले लिया, इस पॉइंट को सपोज हमने B ले लिया। तो यहाँ पर देखो एक राइट एंगल ट्राइंगल मिलता है और ये AP जो डिस्टेंस है ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस है। अब हमको परपेंडिकुलर डिस्टेंस का जरूरत क्यों है, क्योंकि टार्क का जो फार्मूला होता है, टार्क का जो फार्मूला होता है आपने इलेवेंथ क्लास में पढ़ा है, टार्क, और टार्क इक्वल टू होता है tau equal to torque tau equal any one force, force of couple में से कोई एक फोर्स और उनके बीच के परपेंडिकुलर डिस्टेंस का प्रोडक्ट। तो फोर्स कितना है अपने यहाँ पर, हमने फोर्स ले लिया सपोज F, और इनके बीच का परपेंडिकुलर डिस्टेंस है AP। AP is the perpendicular distance. देखो ये दोनों के बीच का फोर्स का बीच का परपेंडिकुलर डिस्टेंस AP है, तो F इंटू AP होगा। दैट अगर F का जो वैल्यू है, ये F का वैल्यू को हम यहाँ से कैलकुलेट करते हैं, सॉरी AP का वैल्यू कैलकुलेट करते हैं इस राइट एंगल ट्राइंगल से। तो देखो ये थीटा है, तो इस राइट एंगल ट्राइंगल में हम यहाँ से साइन थीटा यदि फाइंड करें तो since sine theta equal to perpendicular upon base, sine theta क्यों ले लिया, क्योंकि थीटा का सामने ये परपेंडिकुलर एपी है और हमको परपेंडिकुलर डिस्टेंस ही चाहिए, तो हमने साइन थीटा लिया एपी और अपान हाइपोटेनियस क्या है AB, AB is hypotenuse, therefore AP equal to AB sine theta A B sine theta that equal the value of A B is two A, तो ये हो जाएगा टू ए साइन थीटा। इस तरह से हम क्या करेंगे, ए पी का वैल्यू यहाँ से फाइंड कर लेंगे। अब वैल्यू को हम पुट करते हैं तो एफ का वैल्यू क्या है अपने पास, यह है Q into E, F equal to Q into E, A P का वैल्यू हो जाएगा two A sine theta, two A sine theta that equal, यहाँ पर जो वैल्यू आप देख रहे हो इसमें टू ए और क्यू, टू क्यू ए क्या होता है, इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट होता है। तो इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट को हम यहाँ पर वैल्यू पुटअप कर दें तो हो जाएगा P E sine theta, that means tau equal to P sine theta होता है। देयरफॉर इसको वेक्टर फॉर्म में लिखें तो वेक्टर फॉर्म में लिखने के लिए हमको वेक्टर प्रोडक्ट पता है क्या, A cross B equal to होता है ए बी साइन थीटा। ये सब मैथमेटिकल टूल्स में आपने पढ़ा है कि टू वेक्टर्स का जो क्रॉस प्रोडक्ट होता है ए बी साइन थीटा होता है। तो यहाँ पर ये जो पी ई साइन थीटा है इसको हम क्या लिख सकते हैं, tau equal to P cross E. इस तरह से ये इसका वेक्टर फॉर्म, फॉर्म हो जाएगा, ये इसका वेक्टर फॉर्म है और ये इसका सिंपल फॉर्म है ये। तो टार्क का क्या होता है, एक वेक्टर क्वांटिटी होता है और ये पी साइन थीटा के इक्वल होता है, जिसको हम क्या लिख सकते हैं, tau equal to P cross E लिख सकते हैं। मतलब दोनों का क्या है, ये क्रॉस प्रोडक्ट है। ओके, अब हम इसमें, इसमें कुछ स्पेशल कंडीशंस देखते हैं, इसके स्पेशल केस। तो टार्क के स्पेशल केस क्या होते हैं, first special case is if theta equal to zero degree. तो यहाँ पर देखो हमने टा का वैल्यू देखा है, tau equal to P E sine theta, तो यहाँ पर हो जाएगा T P E sine zero that equal to zero, तो टा यहाँ पर जीरो हो जाएगा और ये क्या होता है, टार्क का मिनिमम वैल्यू होता है। That means ये कॉन्सेप्ट क्या कहता है, इस फिगर में आप देखो, ये हमने अभी इलेक्ट्रिक डाइपोल को इंटेंस इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ में थीटा एंगल बनाया हुआ है। यदि हम इसको जीरो कर दें, दैट मीन्स पैरेलल कर दें, ये जो इलेक्ट्रिक डाइपोल है इसको हम इसके पैरेलल कर दें, तो पैरेलल कंडीशन में, पैरेलल कंडीशन में क्या हो जाता है, इसका इलेक्ट्रिक डाइपोल जो होता है वो मिनिमम होता है, तो टार्क यहाँ पर मिनिमम हो जाएगा। इस तरह से P E sine theta, P sine zero होगा और मिनिमम होता है, तो थीटा इक्वल टू जीरो होता है, दैट मीन्स ये पैरेलल कंडीशन है, ये पैरेलल का कंडीशन है। And the second condition is case number two, if theta equal to 90 degree, मतलब वो परपेंडिकुलर हो। यदि इसका वैल्यू परपेंडिकुलर हो तो परपेंडिकुलर होने के कंडीशन में क्या हो जाएगा, टार्क का वैल्यू देखो, टार्क का वैल्यू में हम वैल्यू पुट अप करें तो टाई इक्वल टू हो जाएगा P E Sine 90, and the sine 90 is 1, that means tau equal to P into E. और ये टार्क का मैक्सिमम वैल्यू होता है। मैक्सिमम वैल्यू क्यों बोलेंगे हम इसको? क्योंकि साइन 90 का वैल्यू जो 1 होता है वो साइन का मैक्सिमम वैल्यू है। तो टार्क के टू कंडीशंस होते हैं, if theta equal to 0 degree that means electric dipole is parallel with electric field and second is perpendicular with electric field. तो जब वो पैरेलल होता है तो टार्क मिनिमम होता है, और जब इलेक्ट्रिक डाइपोल इलेक्ट्रिक फील्ड के परपेंडिकुलर होता है तो उस कंडीशन में टार्क मैक्सिमम होता है। ये आगे के टॉपिक में हमको बहुत ज़्यादा काम आने वाला है, तो इसको आप अच्छे से तैयार करके रखोगे, क्योंकि आगे टार्क का हम जब alternating current, electrical device, motor, dynamo वगैरह पढ़ेंगे, वहाँ टार्क का जरूरत पड़ता है। Okay, now next topic is work done in work done in deflecting a dipole in electric field. देखो अभी हमने जो टॉपिक पढ़ा है उसमें हमको निकालना है वर्क डन। वर्क डन का मतलब क्या हुआ, हमारा जो इलेक्ट्रिक डाइपोल है जब वो इक्विलिब्रियम कंडीशन में इलेक्ट्रिक फील्ड में रखा हुआ है, अब उसको सपोज हम थीटा डिग्री से डिफ्लेक्ट करना चाहते हैं, थीटा डिग्री से उसको मूव करना चाहते हैं, तो हमको कितना वर्क करना पड़ेगा ये हमको यहाँ कैलकुलेट करना है। तो देखो यहाँ पर सबसे पहले work done to move d theta, suppose हम उसको डी थीटा मतलब स्मॉल अपन वैल्यू से स्मॉल एंगुलर डिस्प्लेसमेंट, यहाँ पर डी थीटा एंगुलर डिस्प्लेसमेंट है, उसको स्मॉल एंगुलर डिस्प्लेसमेंट से हम उसको मूव करना चाहते हैं, तो उस कंडीशन में जो वर्क डन होगा that is small amount of work and represented by D W. तो डी डब्ल्यू इक्वल टू क्या होता है, work into force, work equal to होता है फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। तो यहाँ पर जो फोर्स है वो टार्क का फोर्स है, ये टा हो जाएगा, और डिस्प्लेसमेंट क्या होगा, डी थीटा। तो डी डब्ल्यू इक्वल टू क्या होगा, tau into d theta, that equal tau का वैल्यू को हम पुटअप कर दें, टा हमने निकाला है पी ई साइन थीटा, ये हो जाएगा P E sine theta into d theta. ये जो वर्क अभी हमने निकाला है वो स्मॉल अमाउंट ऑफ वर्क है, therefore total work to move theta angle, suppose हम उसको थीटा एंगल से मूव करना चाहते हैं, तो therefore work done to move theta, theta से वर्क डन करना चाहते हैं, तो सपोज ये हो जाएगा W, W equal to integration of D W from zero to theta. ये कैसे होगा, देखो डी डब्ल्यू क्या है, स्मॉल अमाउंट ऑफ वर्क है, D W small amount of work है, और इस स्मॉल अमाउंट ऑफ वर्क को यदि हम इंटीग्रेट कर दें, ऐसे छोटे छोटे वर्क का जो पार्ट है उसको इंटीग्रेट कर दें, इंटीग्रेट मतलब सम होता है, तो सबका इंटीग्रेशन होने के बाद टोटल अमाउंट ऑफ वर्क निकल जाएगा। तो इंटीग्रेशन ऑफ डी डब्ल्यू, यहाँ पर वैल्यू को हम पुटअप कर देते हैं, ये हो जाएगा जीरो टू थीटा, और डी डब्ल्यू का वैल्यू अपने पास क्या है, P E sine theta into D theta. अब इसका हमको इंटीग्रेशन करना है और ये वैल्यू हमको फाइंड हो जाएगा। That implies W equal P E constant है, पी को हम बाहर कर लिए, ये पी ई कांस्टेंट बाहर हो गया, इंटीग्रेशन ऑफ ये होगा sine theta d theta from zero to theta. अब इसको हम इंटीग्रेट करेंगे, that equal to P into E और साइन थीटा का इंटीग्रेशन होता है माइनस कास थीटा, तो माइनस कास थीटा यहाँ पर लिख देंगे minus cos theta lower limit to upper limit, that equal. अब डेफिनेट इंटीग्रेशन में लिमिट रखने का फार्मूला क्या होता है, upper limit minus lower limit. तो पहले थीटा रखेंगे थीटा के प्लेस पे, फिर जीरो रखेंगे अपन थीटा के प्लेस में। माइनस को मैंने बाहर कर दिया तो माइनस पी ई हो गया और अपर लिमिट हो जाएगा cos theta minus lower limit is cos zero, that equal minus P E cos theta minus one, cos zero is one, minus अंदर मल्टीप्लाई कर दें तो माइनस अंदर मल्टीप्लाई करने के बाद जो फाइनल इक्वेशन आएगा that implies work done W equal to minus अंदर मल्टीप्लाई कर दें तो हो जाएगा पी ई, ये प्लस हो जाएगा और ये minus one minus cos theta, one minus cos theta is final equation. इस तरह से यहाँ पर देखो ये जो वन माइनस कास थीटा आएगा W equal to P E one minus cos theta is total amount of work. इतना वर्क हमको करना पड़ता है। इस तरह से जब हम किसी बॉडी को हम मूव कराते हैं कितने डिग्री से, थीटा डिग्री से, तो ये वर्क डन होता है deflecting a dipole in electric field. Electric field में किसी डाइपोल को मूव कराने के लिए इतना वर्क करना पड़ता है। ये सब फार्मूला आप लर्न करते भी जाना साथ में, तभी आपको आगे समझ में आएगा। तो वर्क डन का फार्मूला ये होता है, ठीक है। ओके, नाउ नेक्स्ट टॉपिक। अब अगला टॉपिक ये देखो, टार्क, वर्क और ये नेक्स्ट टॉपिक पोटेंशियल एनर्जी, ये पूरे क्या है, एक दूसरे से कोरिलेटेड हैं, एक दूसरे को ये कोरिलेट करते हैं, मतलब एक जैसा ही है, तो इसको आपको एक दूसरे के हेल्प से समझना है। अब पोटेंशियल एनर्जी क्या होगा, the amount of doing work is energy, मतलब हमने अपने इलेक्ट्रिक डाइपोल को मूव करने के लिए जितना वर्क किया वही वर्क उस इलेक्ट्रिक डाइपोल में पोटेंशियल एनर्जी के फॉर्म में स्टोर हो जाता है, that is potential energy. But यहाँ पर डिफरेंस ये है कि वर्क डन टू मूव, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ work done to move pi by two to theta, pi by two to theta. ये आप याद रखना कि जब हम उसको पाई बाई टू से थीटा मूव करते हैं तो जो वर्क डन होता है वो पोटेंशियल एनर्जी कहलाता है। तो इसी टॉपिक को हम क्या करेंगे, अगेन इसको लिखेंगे, तो मैं वहां से कम स्टार्ट करता हूं। W इक्वल टू हमने निकाला था इंटीग्रेशन ऑफ डी डब्ल्यू ये, तो फ्रॉम क्या हो जाएगा pi by two Pi by two to theta. मतलब आपको क्या करना है, ये जो प्रीवियस टॉपिक है, इस प्रीवियस टॉपिक में जो जीरो टू थीटा हमने वर्क किया उसको pi by two to theta करेंगे। That means to move a electric dipole from perpendicular position to any position is called potential energy. जब उसको हम इलेक्ट्रिक डाइपोल के परपेंडिकुलर, इनिशियली वो परपेंडिकुलर पोजीशन में रखा है, तो परपेंडिकुलर पोजीशन से हम किसी पोजीशन पर उसको मूव करते हैं तो वो पोटेंशियल एनर्जी कहलाता है। तो यहाँ ओनली लिमिट चेंज होगा, ये लिमिट हम चेंज कर देंगे, बाकी, बाकी इंटीग्रेशन सेम टू सेम होगा। Pi by two to theta D W का वैल्यू क्या हो जाएगा, P E sine theta into D theta, क्योंकि D W equal to I into D theta लिखोगे और हो जाएगा P sine theta D theta. अब इसको हम इंटीग्रेट करें, that equal P E constant है, इसको हमने बाहर लिख लिया। अब ये हो जाएगा इंटीग्रेशन ऑफ साइन थीटा, बिल्कुल अभी जो टॉपिक पढ़ा है वही अगेन पढ़ रहे हैं अपन, बस लिमिट चेंज करके पढ़ रहे हैं। Pi by two to theta that equal P E integration हो जाएगा minus cos theta from pi by two to theta, that equal minus common कर लेंगे, minus P E under bracket upper limit minus lower limit, ये हो जाएगा cos theta minus cos pi by two, cos pi by two zero होता है, तो देयरफॉर अब ये हो जाएगा पोटेंशियल एनर्जी। तो potential energy equal to minus अंदर माइनस को यहाँ रहने दो, कॉस नाइन्टी जीरो हो जाएगा, तो minus P E cos theta, minus P E cos theta is potential energy, ये पोटेंशियल एनर्जी होता है और ये फाइनल इक्वेशन इसको। तो पोटेंशियल एनर्जी का वैल्यू होता है पी ई मतलब पोटेंशियल एनर्जी ना, लेफ्ट साइड में जो पी लिखा है वो पोटेंशियल एनर्जी है, ऐसा नहीं कि पी पी कैंसिल आउट हो गया, पता चला है cos theta equal to one लिख दिया। ये पोटेंशियल एनर्जी है और ये पी ई है। पी ई मतलब क्या है वहां पर, electric dipole and intensity of electric field. Okay, ये हो जाएगा इलेक्ट्रिक डाइपोल। अब हम एक टॉपिक पढ़ें जो कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यह है comparison of comparison of electrostatic force and gravitational force. Electrostatic force और ग्रेविटेशनल फोर्स का हमको कंपैरिजन करना है। देखो इस टॉपिक का कॉन्सेप्ट क्या है, पहले मैं आपको ये एक्सप्लेन कर दूं। इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स और ग्रेविटेशनल फोर्स क्या होता है। देखो न्यूटन ने बताया कि पूरे यूनिवर्स में जितने भी पार्टिकल्स हैं जिनका मास है, उनका उनके बीच में एक अट्रैक्शन फोर्स लगता है, और ये अट्रैक्शन फोर्स होता है F equal to G M one M two upon R square. फिर बाद में कूलाम ने बताया कि Electric Charges के बीच में भी फोर्स लगता है जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स कहलाता है। अब यहां पर सवाल यह है कि चार्ज पार्टिकल का मास भी है और चार्ज पार्टिकल के पास चार्ज भी है, तो इनके बीच में टू टाइप्स के फोर्स लगेंगे, एक तो ग्रेविटेशनल फोर्स भी लगेगा और इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स भी लगेगा। तो यहाँ पर हमको कंपेयर करना है कि भाई इन दोनों फोर्स में किस तरह का रिलेशन है, कौन ग्रेटर वैल्यू है, कौन स्मॉलर वैल्यू है, कौन कितना ज़्यादा है। तो ये एक कंपैरिजन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये कई बार आपके बोर्ड एग्जाम में पूछा जा चुका है, आगे पूछा भी जाएगा और कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी इसका फाइनल रिलेशन आपको काम आएगा। तो पहले हम इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन के लिए एक सिचुएशन देखें कि ये सिचुएशन पर कैसे काम करते हैं। देखो तो सपोज हमने एक इस तरह का सिचुएशन लिया एक एटम का कि ये सपोज एक एटम है और इस एटम के सेंटर में ये पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल प्रोटॉन है ये, और इलेक्ट्रॉन इसके ऑर्बिटल्स में रिवॉल्व हो रहे हैं सर्कुलर मोशन का, ये इलेक्ट्रॉन है। अब ये प्रोटॉन है और ये इलेक्ट्रॉन है, तो प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन के बीच में जो फोर्स लगता है, इनके बीच में जो फोर्स लगता है वो दो तरीके से लग सकता है। कैसे दो तरीके से लग सकता है? देखो ये प्रोटॉन का मास हो जाएगा एम पी और इलेक्ट्रॉन का मास हो जाएगा suppose mass of electron M E. तो दोनों मास पार्टिकल के बीच में ग्रेविटेशनल फोर्स लगेगा, ठीक है, दोनों के बीच में ग्रेविटेशनल फोर्स लगेगा। तो सबसे पहले हम निकाल लें इनके बीच का ग्रेविटेशनल फोर्स, कि इनके बीच में भाई ग्रेविटेशनल फोर्स कितना लग रहा है। तो पहले हम कैलकुलेट करते हैं gravitational force which is given by Newton, इसको हम न्यूटन फोर्स भी कह सकते हैं डायरेक्ट। और इसका वैल्यू होगा एफ, मैं एन लिख रहा हूं, एफ एन मतलब न्यूटन फोर्स इक्वल टू होता है G M one into M two upon R square. That is इसका वैल्यूज पुट अप कर दें तो यहाँ पर वैल्यू जी मतलब यहाँ पर इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन के बारे में बात कर रहा हूँ मैं, तो यहाँ पर हम इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन का ही मास लिख देते हैं डायरेक्ट ताकि ज़्यादा अच्छे से क्लियर हो। Mass of electron into mass of proton, ये तो कैपिटल जी का वैल्यू होता है six point six seven into ten to the power minus eleven. Mass of electron मैंने पहले लेक्चर में ही आपको समझाया था, वो होता है nine point one into ten to the power minus thirty one. पहले लेक्चर में मैं आपको शुरुआत में सब बता दिया था स्टार्टिंग में। और इनटू ये है one point six seven into ten to the power minus twenty seven mass of proton होता है। और इनके बीच के डिस्टेंस को हम आर ही रहने दें तो आर स्क्वायर ये हो जाएगा ग्रेविटेशनल फोर्स। तो इतना होता है ग्रेविटेशनल फोर्स, मतलब ये जो इलेक्ट्रॉन है और प्रोटॉन है इनके बीच में इतना ग्रेविटेशनल फोर्स लगेगा। बट अकॉर्डिंग टू कूलम, चूंकि इसके पास भी चार्ज है इलेक्ट्रॉन के पास और प्रोटॉन के पास भी चार्ज है, तो इनका जो चार्ज है वो इक्वल होता है, अमाउंट में इक्वल होता है, बट इनका नेचर अलग होता है। इलेक्ट्रॉन में निगेटिव चार्ज होता है, प्रोटॉन में पॉजिटिव चार्ज होता है। एक इंपॉर्टेंट बात आप नोटिस करना कि इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन के मास डिफरेंट डिफरेंट है, प्रोटॉन हैवी पार्टिकल होता है with respect to electron, but their electrostatic charges are equal, same. उनका दोनों का इलेक्ट्रिक चार्ज सेम होता है, मास डिफरेंट है बट दोनों में इलेक्ट्रिक चार्ज क्या होता है, इक्वल होता है। तो यहाँ पर हम निकालेंगे कि कूलाम्स फोर्स, ठीक है। तो कूलाम्स फोर्स हम निकालें, इसको हम कहेंगे electrostatic force. Again electrostatic force, again electrostatic force, electrostatic force को हम क्या कहेंगे, एन सॉरी एफ कूलाम, मतलब हमने लिख लिया F C. F C equal to क्या होता है, nine into ten to the power nine into charge on electron, तो इसको हमने क्या दिया, इलेक्ट्रॉन का चार्ज, तो सीधा ई और पी, इसका वैल्यू पुट कर देता हूं मैं डायरेक्ट, तो ये हो जाएगा one point six into ten to the power minus nineteen into, only magnitude put करेंगे उसका, one point six into ten to the power minus nineteen, और बीच के डिस्टेंस को ले लिया हमने आर स्क्वायर, ये हो गया रिलेशन नंबर टू। तो यहाँ पर देखो ये इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है अकॉर्डिंग टू कूलाम। तो इन दोनों का अब हमको कंपैरिजन करना है। तो देखो ये जो ग्रेविटेशनल फोर्स है इतना आया और इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स जो है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स इतना आया, दोनों को कंपैरिजन करना है तो हम उसमें डिवाइड करके देखते हैं कि कौन किसका कितना टाइम्स है। तो डिवाइड करने से हमको पता चल जाएगा कि कौन किसके साथ में कितना रिलेशन रखता है, ठीक है। चलो तो अब हम यहाँ से एक किसी एक रिलेशन में किसी दूसरे रिलेशन को डिवाइड कर देते हैं। सपोज हमने सेकंड में फर्स्ट को डिवाइड किया, ठीक है, second divided by first, equation second divided by first, ये हमने कर लिया। तो यहाँ पर हो जाएगा F C upon F N, F C upon F N. अब वैल्यू को आपको यहाँ पर पुटअप करके रख के सिंप्लीफाई करने की जरूरत नहीं, क्योंकि बहुत लेंदी वैल्यू है। यहाँ पर आपको उसको डिवाइड करने के बाद जो वैल्यू आता है सीधा लर्न करके याद रखो, क्योंकि इसके इतना लेंदी वैल्यू है, इनको आप यदि सिंप्लीफाई करते रहोगे दोनों को डिवाइड करके तो कई घंटे लगेंगे। बस यहाँ पर आर स्क्वायर तो डायरेक्ट, वैसे पावर माइनस नाइनटीन वगैरह बहुत आसानी से सॉल्व हो जाता है, लेकिन आप उसको डायरेक्ट लिख लो तो ज़्यादा अच्छा है। एक बार मैं वहाँ पर वैल्यू को ऐसे पुटअप कर देता हूँ। चलो डिवाइड करने के बाद क्या आएगा, ये वैल्यू मैं पुटअप कर देता हूँ, nine into ten to the power nine into one point six into ten to the power minus nineteen into one point six into ten to the power minus nineteen upon में आर स्क्वायर होगा, न्यूटन फोर्स डिवाइड होगा तो रेसिप्रोकल हो जाएगा और ये आर स्क्वायर न्यूमरेटर में चला जाएगा।
यहाँ हो जाएगा six point six seven, six point six seven into ten to the power minus eleven into nine point one into ten to the power minus thirty one into one point six seven into ten to the power minus twenty seven. अब इतना आपको डिवाइड करना है। इतना आप डिवाइड करोगे, आर स्क्वायर आर स्क्वायर साथ में कैंसिल हो जाएगा, माइनस नाइनटीन माइनस नाइनटीन को ऐड करके उसको ऐड करके सब आप कर लोगे। इसको कर लेना, मैं डायरेक्ट आपको रिजल्ट बता रहा हूँ। इसका वैल्यू डिवाइड करने से आता है two point two seven into ten to the power thirty nine. ये वैल्यू आता है। इस वैल्यू को, इस डेटा को बल्कि आप याद करो। Two point two seven, two point three भी लिख देते हैं कई जगह अपन 2.27 को सिग्निफिकेंट नंबर में 2.3 लिख देते हैं। तो 2.27 into ten to the power thirty nine, therefore इस रिलेशन को हम क्या लिख सकते हैं, F coulomb equal to 2.27 into ten to the power thirty nine into F newton. ये रिलेशन क्या कहता है, रिलेशन को ध्यान से समझना। ये रिलेशन कहता है कि कूलाम फोर्स जो होता है वह न्यूटन फोर्स का ten to the power thirty nine times होता है। यदि 2.27 को हम नेग्लिजिबल भी मान लें और 2.27 को हम ten to the power thirty nine के कंपेरिजन में नेग्लिजिबल मान सकते हैं, तो यहाँ से कॉन्सेप्ट कहता है कि कूलाम फोर्स क्या होता है, वह न्यूटन फोर्स का ten to the power thirty nine times होता है। दैट मीन्स यहाँ से एक बात बहुत स्पष्ट है, यहाँ से एक बात बहुत स्पष्ट है कि दोनों के बीच में, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन के बीच में जो सेंट्रीपेटल फोर्स लगता है, क्योंकि सेंट्रीपेटल फोर्स से ही वो क्या होता है, सर्कुलर मोशन करता है। तो यहाँ पर मैं एक बहुत डेप्थ डिस्कस आपसे बात कर रहा हूँ, ध्यान से सुनना कि इलेक्ट्रॉन जब अपने न्यूक्लियस में चारों तरफ घूमता है, सर्कुलर मोशन करता है, तो उसके पास सेंट्रीपेटल फोर्स होता है। और ये जो सेंट्रीपेटल फोर्स है उसका मेन रिसोर्स है electrostatic force, not gravitational force. क्योंकि ग्रेविटेशनल फोर्स तो इतना पुअर है कि यदि सिर्फ ग्रेविटेशनल फोर्स होता उसके बीच में तो वो सर्कुलर मोशन नहीं करता, क्योंकि सर्कुलर मोशन करने के लिए एक नेसेसरी फोर्स चाहिए, सेंट्रीपेटल फोर्स चाहिए। जहां पर सेंट्रीपेटल फोर्स प्रोवाइड कौन करता है, ये प्रोवाइड करता है इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, मतलब दोनों के चार्जेस जो कि ग्रेविटेशनल फोर्स का ten to the power thirty nine times ज्यादा होता है। Clear? That means here electrostatic force is responsible for circular motion of the electron. Clear? ये बात आप ध्यान रखना। तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कई बार इसको बोर्ड एग्जाम में पूछा भी जा चुका है और आपको इसको डेटा को भी याद रखना है कि ten to the power thirty nine होता है। ठीक है, नाउ नेक्स्ट टॉपिक इज, अब देखो यहाँ पर इलेक्ट्रिक फ्लक्स। अब यहाँ पर जो हम टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ाने से पहले ध्यान से सुन लो। यहाँ से एक तरह से एक नया शुरुआत है। नया शुरुआत कैसे? चैप्टर तो यही है लेकिन नया शुरुआत कैसे है?
अब हम यहाँ पर इलेक्ट्रिक फ्लक्स पढ़ेंगे और फ्लक्स से रिलेटेड आगे का जो स्टडी है वो गास थ्योरम पर बेस्ड है। एक्चुअली इस चैप्टर के दो मेन साइंटिस्ट हैं, कूलाम एंड गास। दो पार्ट में हम इसको पढ़ते हैं, एक कूलाम से रिलेटेड और दूसरा गॉस से रिलेटेड। तो आगे का जो टॉपिक हम पढ़ने वाले हैं वो गास से रिलेटेड है। अब हम पढ़ेंगे गास थ्योरम और गास थ्योरम के application, application of Gauss theorem. और मैं आपको बता दूं, ऐसा आपका कोई एग्जाम नहीं हो सकता, physics का ऐसा कोई एग्जाम नहीं हो सकता, board exam including competitive exams, कि गास थ्योरम से रिलेटेड कोई क्वेश्चन ना पूछा गया हो। तो आपको इसको 100% प्रिपेयर करना है। खासकर यदि आप बोर्ड एग्जाम का प्रिपरेशन अभी आप कर रहे हैं तो गास थ्योरम का एक application आपके एग्जाम में 100% आ रहा है, तो आप उसी के अकॉर्डिंग इसको ढंग से प्रिपेयर करना। ओके, चलिए तो हम सबसे पहले देखें कि इलेक्ट्रिक फ्लक्स क्या है, क्योंकि गास थ्योरम को पढ़ने से पहले कुछ बेसिक चीज हमको पढ़ना है, जिसमें सबसे पढ़ेंगे electric flux. Electric flux, actually electric fluxes are number of perpendicular electric lines. ये इलेक्ट्रिक फ्लक्स क्या है, एक्चुअल में इलेक्ट्रिक लाइंस ही हैं, बट ऐसे इलेक्ट्रिक लाइंस जो अपने सरफेस पर परपेंडिकुलर होते हैं उनको हम क्या कहते हैं, इलेक्ट्रिक फ्लक्स कहते हैं। देखो हमने डेफिनेशन में लिखा हुआ है, डेफिनेशन आप ध्यान से रीड करो एक बार। The electric flux linked with any surface in an electric field is a measure of total number of electric lines of forces passing through normally through the surface. ये परफेक्ट डेफिनेशन है, इसलिए मैं आपको अपने वन शॉट वीडियो में, आपने पहले भी मेरे प्लेलिस्ट में पार्ट पार्ट में वीडियो देखा है, मैंने पार्ट पार्ट में एक एक टॉपिक, छोटे छोटे टॉपिक को लेकर 30 मिनट, 40 मिनट, 1 आवर के आपको मैं वीडियो प्रोवाइड कराया हूँ। लेकिन मैं आपको अब पूरे टॉपिक पर, ये बहुत यूजफुल होगा आपके लिए, मुझे मालूम है, तो ये इसमें मैं आपको थोड़ा सा डेफिनेशन वगैरह का स्टेटमेंट को दे रहा हूँ उस तरह से पीडीएफ फॉर्म में, तो आप उसको यहाँ से भी लर्न कर सकते हो। बाकी आपको बार बार बता रहा हूँ, मेरे नोट्स में सब अवेलेबल है। तो यहाँ पर आप देखो कि ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो अपने सरफेस पर यदि परपेंडिकुलर निकले तो number of perpendicular electric lines of forces are normally, normally is perpendicular है ना, उसका सिनोनिम से, तो उसको हम क्या कहते हैं, इलेक्ट्रिक फ्लक्स कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल कि सपोज अपने पास कोई एक चार्ज बॉडी है, हमने कोई भी एक चार्ज बॉडी इमेजिन कर लिया, किसी भी साइज शेप का कर लेते हैं, लेकिन सपोज मैंने स्फेरिकल टाइप का ही सपोज कर लिया ये। अब इससे बहुत से इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस बाहर निकल रहे हैं, इससे हम बहुत से इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस बाहर निकाल लें। चलो ये इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस है, ये इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस है, ये सब इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस है। ये हम इमेजिनरी इस तरह से कर लेते हैं, हालांकि ये कर्व होते हैं, लेकिन यहाँ पर हम इसको ऐसा स्ट्रेट लाइन सपोज कर लिए। ये सब इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस हैं और ये इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस में सपोज ये अपने सरफेस से 90 डिग्री बनाया है, ये 90 डिग्री बनाया है, ये 90 डिग्री बनाया, ये सरफेस पर 90 डिग्री है, ये सपोज हमने इमेजिन किया कि 90 डिग्री है, सपोज ये 90 डिग्री है। तो यहाँ पर आप देख रहे हो कि जो जो अपने सरफेस पर 90 डिग्री का एंगल बनाए हुए हैं ये सब क्या है, इलेक्ट्रिक फ्लक्स है। ये इलेक्ट्रिक फ्लक्स है, ये इलेक्ट्रिक फ्लक्स है, ये इलेक्ट्रिक फ्लक्स है, ये इलेक्ट्रिक फ्लक्स है, और बाकी इलेक्ट्रिक फ्लक्स नहीं है। ये इलेक्ट्रिक फ्लक्स नहीं है, ये भी इलेक्ट्रिक फ्लक्स नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, क्योंकि अपने सरफेस पर वो परपेंडिकुलर नहीं है। अब आप समझ गए होंगे the number of perpendicular electric lines of forces which is passes through perpendicular on the surface is called electric flux. तो ये इलेक्ट्रिक फ्लक्स कहलाता है। अब देखो इसके टाइप्स, इलेक्ट्रिक फ्लक्स के टू टाइप्स होते हैं। टाइप्स ऑफ इलेक्ट्रिक फ्लक्स, इसके टू टाइप्स होते हैं। First is positive flux, first is positive flux and second is negative flux. अच्छा, इलेक्ट्रिक फ्लक्स को हम किस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं? इलेक्ट्रिक फ्लक्स को रिप्रेजेंट करने का जो सिंबल है वो है फाई ई। इलेक्ट्रिक फ्लक्स को हम रिप्रेजेंट करते हैं किसे? फाई ई से। फाई नीचे में छोटा सा ई लिखते हैं, ये इसको रिप्रेजेंट करते हैं। अब देखो पॉजिटिव फ्लक्स क्या कहलाता है? तो number of perpendicular which is passes through any surface outside, out, outside of the surface, मतलब सरफेस के जो आउटसाइड जाते हैं या एग्जिस्ट होते हैं उससे, जो उसे बाहर निकलते हैं, उनको हम क्या कहते हैं? पॉजिटिव फ्लक्स कहते हैं। तो पॉजिटिव निगेटिव फ्लक्स का कॉन्सेप्ट यही है। इस तरह से सपोज यहाँ पर मैं दो फिगर से आपको बता दूं कि कुछ नंबर ऑफ पॉजिटिव, जो number of electric lines of forces हैं, वो यदि बाहर जा रहे हैं, वो सपोज अपने सरफेस से बाहर आ जा रहे हैं, ये मैंने कुछ लाइन बताया, ये सरफेस से बाहर जा रहे हैं तो पॉजिटिव है, और जो सरफेस में अंदर के तरफ एंटर करेंगे इस तरह से, ये क्या है? निगेटिव फ्लक्स है। तो यहाँ पर देखो ये कहलाएगा पॉजिटिव फ्लक्स जो सरफेस से बाहर जा रहा है, और जो सरफेस पर एंटर कर रहा है उसको क्या बोलते हैं? निगेटिव फ्लक्स कहते हैं। तो number of perpendicular electric lines of forces which is exist from any surface is called positive flux and they are which is enter into the surface is negative flux. जो बाहर निकलेंगे, एग्जिस्ट होंगे, वो क्या कहलाता है? पॉजिटिव कहलाता है, और जो एंटर करते हैं अंदर वो निगेटिव कहलाता है। तो फ्लक्स के टू टाइप्स होते हैं, positive flux and negative flux. अब हम यहाँ पर थोड़ा सा फ्लक्स कैलकुलेट करने के कंडीशन को देखें कि फ्लक्स हम कैलकुलेट कैसे करते हैं, इलेक्ट्रिक फ्लक्स हम कैलकुलेट कैसे करते हैं, उसके लिए हम फार्मूला देखें। तो ये फार्मूला आप ध्यान से समझना कि हम उसको किस तरह से कंसीडर करते हैं। तो सपोज ये हम एक सरफेस इमेजिन करते हैं, ये थ्री डायमेंशन में सपोज हमने एक सरफेस इमेजिन किया इस तरह से, ये कोई एक सरफेस है, एस सरफेस है सपोज, और इस एस सरफेस में हम देखते हैं कि किस तरह से फ्लक्स पास होते हैं। ये फिगर भाई बहुत ध्यान से समझना। सपोज इस सरफेस में मैं एक नॉर्मल ड्रा किया, ये नॉर्मल लाइन है, और यहाँ पर मैं इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस का डायरेक्शन शो किया, ये इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस का डायरेक्शन है ये। तो यहाँ पर देखो ये सरफेस एस है या सरफेस डी एस है, सपोज स्मॉल सरफेस डी एस है। सपोज पूरा मेरा जो स्क्रीन है, ये जो मेरा बोर्ड है वो एस सरफेस है, और इस अपने पूरे बोर्ड एस सरफेस पर मैंने एक स्मॉल सरफेस लिया दैट इज डी एस। तो डी एस यहाँ पर स्मॉल सरफेस है, और यहाँ पर ये जो आप व्हाइट कलर से देख रहे हो ये यहाँ पर नॉर्मल ड्रा किया गया है, मतलब सरफेस पर परपेंडिकुलर है, और ये जो ब्लू कलर से आप देख रहे हो ये इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस का डायरेक्शन है ई, इस तरह से। अब दोनों के बीच का एंगल हम सपोज कर लेते हैं कि थीटा है, ये दोनों के बीच का एंगल क्या है, थीटा है, ये सपोज कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देखो, यदि मैं यहाँ पर इसके कंपोनेंट्स फाइंड करूं, यदि मैं इसके यहाँ पर कंपोनेंट्स फाइंड करूं तो कंपोनेंट्स इसके क्या क्या हो जाएँगे। देखो मैं कुछ कंपोनेंट्स आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं ई का। तो ये जो कंपोनेंट्स होगा जो कि हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट होगा ये, और एक वर्टिकल कंपोनेंट इसी डायरेक्शन में जाएगा जो मैं इसके पैरेलल ड्रा कर रहा हूं, किसके, व्हाइट लाइन के साथ में मैं ड्रा कर रहा हूं, ध्यान से देखना, ठीक है। ये आपको दिखा होगा दोनों कंपोनेंट्स। तो टू कंपोनेंट्स इसको जो होंगे, जिसमें से ये वाला जो कंपोनेंट्स होगा, ये वाला जो कंपोनेंट्स होगा वो ई से दूर है, तो ये कंपोनेंट हो जाएगा ई साइन थीटा, और ये वाला जो कंपोनेंट आप देख रहे हो वो ई से पास है, तो ये हो जाएगा ई कॉस थीटा, ये ई कॉस थीटा होगा। तो नॉर्मल के डायरेक्शन में जो कंपोनेंट आपको मिलेगा, जो नॉर्मल के डायरेक्शन में कंपोनेंट मिलेगा वो क्या होगा, ई कॉस थीटा होगा। और हमने अभी पढ़ा है कि जो number of perpendicular electric lines of forces होता है वो फ्लक्स होता है। इसका मतलब क्या हुआ यहाँ पर, इसका मतलब ये हुआ कि ई कॉस थीटा तो फ्लक्स होगा, ये फ्लक्स होगा, but E sine theta flux नहीं होगा। इसीलिए जब हम फ्लक्स फाइंड करते हैं यहाँ पर, तो फ्लक्स निकालने का जो फार्मूला होता है, number of electric lines of forces phi E निकालने का जो फार्मूला होता है वो होता है E D S cos theta, या इसको डी फाई ई भी कह सकते हो स्मॉल सरफेस के लिए, E D S cos theta, मतलब नंबर ऑफ फ्लक्स निकालने का फार्मूला होता है E D S cos theta. तो यहाँ पर बहुत बार स्टूडेंट्स ऑफलाइन क्लास में पढ़ाते समय तो जरूर बच्चे पूछते हैं कि सर आपने कॉस थीटा ही क्यों लिया, इलेक्ट्रिक फ्लक्स में साइन थीटा क्यों नहीं आता।
ठीक है, इलेक्ट्रिक फ्लक्स का फार्मूला है, उसमें कास कंपोनेंट ही क्यों आता है, तो ये मैंने आपको स्टार्टिंग में एक्सप्लेन कर दिया कि कास थीटा जो कंपोनेंट है, ये cos theta component flux count किया जाएगा क्योंकि ये towards the direction of normal है, और ई साइन थीटा को हम फ्लक्स नहीं कह सकते क्योंकि वह सरफेस पर परपेंडिकुलर नहीं है, और फ्लक्स का मतलब होता है perpendicular electric lines of forces. तो यहाँ पर जो perpendicular electric lines of forces है, जो ई कास थीटा है वो काउंट होगा फ्लक्स, ई साइन थीटा नहीं होगा, इसलिए वहां पर ई कास थीटा लिखा हुआ है। दैट इक्वल आगे हम लिखें तो हमको मालूम है वेक्टर अलजेब्रा का formula A dot B equal to होता है ए बी कास थीटा, ये आपको पता है, A dot B equal to A B cos theta होता है, ठीक है। Vector A dot B equal to A B cos theta. ये सब आपको मैथमेटिकल टूल्स में याद दिलाते जा रहा हूँ, वैसे आप लोग को पता रहना चाहिए, आपको पता होगा तो बहुत अच्छी बात है, यदि आपको पता नहीं है तो आप हमारे प्लेलिस्ट में जाके बेसिक मैथमेटिकल टूल्स का वीडियो आप जरूर देखो, क्योंकि बेसिक मैथमेटिकल टूल्स बहुत जरूरी है आपके लिए। तो E D S cos theta को हम क्या लिख सकते हैं, इसको चूंकि कास थीटा है तो इसको हम लिख सकते हैं ई डॉट डी एस। इस तरह से डी फाई ई का जो वैल्यू होता है उसको वेक्टर फॉर्म में हम ई डी एस भी लिख सकते हैं, और ये क्या होता है, स्केलर क्वांटिटी होता है, मतलब जो नंबर ऑफ फ्लक्स है वो स्केलर क्वांटिटी होता है। क्यों स्केलर क्वांटिटी होता है? क्योंकि टू वेक्टर्स का जो डॉट प्रोडक्ट है, या स्केलर प्रोडक्ट भी कहते हैं डॉट प्रोडक्ट को, तो टू वेक्टर का जो स्केलर प्रोडक्ट है वो ऑलवेज स्केलर होता है। तो number of electric lines of forces are scalar quantities. Okay, तो ये ध्यान रखना, कौन वेक्टर है कौन स्केलर है, इसका आपको प्रॉपर नॉलेज होना चाहिए। तो ये नंबर ऑफ फ्लक्स निकालने का फार्मूला है और वेक्टर फॉर्म में ये इसको निकालने का फार्मूला है। अब यहाँ पर मैं कुछ नोट आपको लिखा रहा हूँ, इस नोट को ध्यान रखना क्योंकि आगे चल के इसी नोट के बेस पर हम इसके एप्लीकेशंस को पढ़ेंगे। तो नोट नंबर फर्स्ट, अब यहाँ पर ध्यान से समझो फिगर में, ये जो इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस है, यदि हम इस इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस को इसके पैरेलल कर दें, ये मैं डॉटेड लाइन से शो कर रहा हूं उसको, कि सपोज हम इसको इसके पैरेलल शो कर दें, ये इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस का डायरेक्शन सपोज हम ये कर दें, तो जब इस कंडीशन में हम इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस का डायरेक्शन ये शो कर देंगे तो ये जो थीटा का वैल्यू है 90 डिग्री हो जाएगा, थीटा का वैल्यू 90 डिग्री हो जाएगा, और उस समय देखो ये सरफेस के पैरेलल हो जाएगा, ये सरफेस के पैरेलल, ये सरफेस के नॉर्मल है, परपेंडिकुलर। कहने का मतलब क्या है कि if if E is parallel with ds, if E is parallel with ds, देखो ये ds surface है और E क्या हो जाए, इसके पैरेलल हो जाए। सपोज ये इसके पैरेलल हो जाए, व्हाइट कलर से मैं लिख रहा हूं, तो जब वो उसके पैरेलल हो जाएगा तो उस समय क्या होता है, थीटा 90 डिग्री हो जाएगा। Then ये बहुत इंपॉर्टेंट नोट है, ये चीज आप नहीं समझोगे तो आगे समझ में नहीं आएगा। Then theta equal 90 degree. क्यों 90 हुआ भाई? क्योंकि जब ये इंटेंसिटी का डायरेक्शन है इधर आ जाएगा तो ये थीटा ये हो जाएगा और थीटा 90 डिग्री हो जाएगा। यहां पर मैं स्पेशली आपको इसलिए बता रहा हूं कि जब पैरेलल होता है, E is parallel with DS, DS के पैरेलल, not normal, normal के तो परपेंडिकुलर होगा, नॉर्मल के परपेंडिकुलर होगा, तो यहां पर क्या होगा, ये थीटा 90 डिग्री। दैट मीन्स जब application मैं आपको पढ़ाऊंगा या जब मैं आपको न्यूमेरिकल्स कराऊंगा तो ध्यान रखना, कभी भी जब इलेक्ट्रिक फील्ड का जो डायरेक्शन है वो सरफेस के पैरेलल होगा तो थीटा को 90 डिग्री लेना है, ये ध्यान रखना। Second, second condition, if E is perpendicular, perpendicular with ds, यदि उसके परपेंडिकुलर हो जाए, देखो यहां पर उल्टा हो जाता है, उल्टा उल्टा होता है इसलिए मैं आपको बता रहा हूं, जब E क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर हो जाएगा किसके, ds के, तो उस कंडीशन में थीटा क्या होगा, 0 डिग्री होगा। तो हम यदि सरफेस के साथ में कंपेयर करें, कंपेयर विथ सरफेस, नॉर्मल के साथ नहीं, सरफेस के साथ, तो जब इंटेंसिटी का डायरेक्शन सरफेस के पैरेलल होता है तो थीटा 90 डिग्री होता है, और जब इंटेंसिटी का डायरेक्शन सरफेस पर परपेंडिकुलर होता है, that means यदि उसका डायरेक्शन ये हो जाए, ये हो जाए, तो थीटा, ये ई का वैल्यू ये यहाँ पर चलाएगा, ये यहाँ चलाएगा, और उस कंडीशन में थीटा क्या हो जाता है, 0 डिग्री हो जाता है। तो ये दोनों नोट आपको अच्छे से याद रखना है क्योंकि ये आपको न्यूमेरिकल, तो ये कहलाता है फ्लक्स, और फ्लक्स का पूरा डिटेल इंफॉर्मेशन मैं आपको दिया कि इलेक्ट्रिक फ्लक्स क्या होता है, या डेफिनेशन है, ये कैसे होता है, पॉजिटिव होता है, निगेटिव होता है, और हम इलेक्ट्रिक फ्लक्स कैलकुलेट कैसे करते हैं, तो कैलकुलेट करते हैं अपन किससे, phi E equal to E D S cos theta से इसको कैलकुलेट करते हैं। ओके, Now next topic, solid angle. देखो ये जो सॉलिड एंगल मैं आपको पढ़ा रहा हूं ये कोई आपका physics का टॉपिक नहीं है। एक्चुअल में सॉलिड एंगल ऐसा कोई physics का सिलेबस नहीं होता। तो फिर आप सोचोगे सर क्यों पढ़ा रहे हैं उसको आउट ऑफ सिलेबस, तो ऐसा नहीं है, आउट ऑफ सिलेबस वो नहीं है, यह मैथमेटिकल टूल है। सॉलिड एंगल मैथमेटिकल टूल है जो आपको गास थ्योरम को समझने में हेल्प करेगा। गास थ्योरम को समझने में हेल्प करेगा, इसके हेल्प से ही आप गास थ्योरम को समझ सकोगे। तो सॉलिड एंगल होता क्या है, देखो मैंने डेफिनेशन में यहाँ पर लिखा है, the angle subtended by a surface at a point is called as solid angle. अब यहाँ पर आप सोचोगे डेफिनेशन में तो उतना क्लियर हुआ नहीं होगा, सॉलिड एंगल कैसे होता है, तो मैं आपको बता दूं। देखो यहाँ पर मैं एक एग्जाम्पल दूं, उस एग्जाम्पल से ही आप समझ पाओगे कि सॉलिड एंगल क्या होता है। सपोज अपने पास इस तरह से कोई ये वाटरमेलन है, तरबूज है। तरबूज तो सबने आपने खरीदा होगा, खरीदा नहीं होगा तो देखा तो जरूर होगा, आप पेरेंट्स के साथ में गए होगे तो बाजार में आपने देखा होगा। तो जब हम तरबूज खरीदते हैं तो कोई भी तरबूज खरीदने वाला सीधा ये वाला तरबूज दे दे करके लेके नहीं आता, ये आपको मालूम है। क्या करते हैं, तरबूज के सरफेस में एक छोटा सा कट करके तरबूज वाला निकाल के हमको बताता है और बोलता है देखो भाई तरबूज अच्छा है, अच्छे से पका हुआ है, तब हम उसको खरीदते हैं। ये तो आपको मालूम होगा। तो प्रैक्टिकल एग्जांपल से आपको सॉलिड एंगल में समझा रहा हूँ। तो सपोज ये एक तरबूज है, अब आपने क्या किया, इसमें से एक स्मॉल पार्ट निकाला, ठीक है। सपोज कुछ कलर कॉम्बिनेशन ऐसा ले लूँ कि आपको समझ में आ जाए, दिखता नहीं रेड कलर वैसे, चलो ये टुकड़ा वो आपको निकाल के देता है। और यहाँ पर थ्री डायमेंशन स्ट्रक्चर है, ये इस तरह से सिचुएशन होता है। तो यहाँ सेंटर पर जो एंगल बन रहा है, यहाँ पर इसके सेंटर में ये जो एंगल बन रहा है वो सॉलिड एंगल है। मतलब यहाँ पर इसका जो आउटर सरफेस है, ये सरफेस हमने लिया, ये एक छोटा सरफेस है डीएस, ये एस सरफेस है और ये छोटा सा सरफेस है डीएस। एस मतलब पूरा तरबूज है और डीएस मतलब वो छोटा सा पार्ट है जो हमको निकाल के दे रहा है। तो यहाँ पर सेंटर में जो एंगल बन रहा है मैंने बताया वो उसका सॉलिड एंगल कहलाता है, जिसको हम रिप्रेजेंट करते हैं डी ओमेगा से, ये डी ओमेगा है। अब यहाँ पर कुछ मैं आपको सिचुएशन बता दूं जिसका हमको यहाँ पर जरूरत पड़ेगा कैलकुलेट करने का, वो ये है कि सपोज हम यहाँ पर ये लाइन को मैं कंटिन्यूअस आगे किया और यहाँ पर मैंने एक नॉर्मल ड्रा किया। ये सपोज मैंने नॉर्मल ड्रा किया, ये नॉर्मल होगा, ये नॉर्मल होगा और ये इंटेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड होगा, क्योंकि सर, वो सरफेस क्या है, स्फेरिकल है, तो जो रेडियल डायरेक्शन में होगा, radius is always perpendicular on the surface, ये आपको मालूम है। तो इन दोनों के बीच का एंगल सपोज थीटा डिग्री है, इनके बीच का एंगल सपोज थीटा डिग्री है, ये हमने थीटा ले लिया, और यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस है जिसको हम रेडियस कह रहे हैं उसको आर ले लिया। तो इस कंडीशन में सॉलिड एंगल निकालने का जो फार्मूला होता है, इस सॉलिड एंगल को निकालने का जो फार्मूला जिसको हम डी ओमेगा कहते हैं, उसका फार्मूला होता है D S cos theta upon R square. अभी आपको इसका डेरिवेशन नहीं देखना है, आप ये मत सोचना कि sir D S cos theta upon R square कहाँ से आ गया। तो ये इसका फार्मूला होता है D S cos theta upon R square, ये होता है आर इस, इसका सॉलिड एंगल का, और स्टेरेडियन इसका क्या होता है, यूनिट होता है। Steradian is the unit of solid angle. Actual में सॉलिड एंगल क्या है, थ्री डायमेंशन एंगल है। जैसे तरबूज का टुकड़े का मैंने एग्जांपल दिया तो आप उसमें तीन लाइन देखते हैं इस तरह से, एक लाइन, दूसरा लाइन, तीसरा लाइन, और इसके सेंटर पर जो एंगल बनता है वही क्या है, सॉलिड एंगल है। तो ये डी ओमेगा होता है। और ओमेगा यदि हम निकालें, यदि हम ओमेगा निकालें तो ओमेगा क्या होगा, इंटीग्रेशन ऑफ डी ओमेगा। कहने का मतलब ये कि यहाँ पर ये जो छोटा सा एंगल बना है, यदि इस पूरे एंगल को हम कंप्लीट कर दें तो पूरा सरफेस के लिए जो एंगल बनेगा वो क्या होगा, omega. D omega is solid angle for small surface and omega is solid angle for whole surface, complete surface के लिए। तो इसका जो वैल्यू होता है इंटीग्रेशन ऑफ डी ओमेगा, और ये फोर पाई के इक्वल होता है, ये ध्यान रखना, ये फोर पाई स्टेरेडियन होता है, ये होता है ओमेगा। इससे क्या पता चलता है अपने को कि किसी भी सॉलिड स्फीयर के सेंटर में फोर पाई का एंगल बनता है, यह ध्यान रखना। तो ये दो फार्मूला आपको याद रखना है, ओके। तो किसी भी, जैसे आपको पता है कि सर्कल के सेंटर में टू पाई एंगल बनता है और सॉलिड स्फीयर के सेंटर में फोर पाई एंगल बनता है, फोर पाई स्टेरेडियन उसका एंगल बनता है, स्टेरेडियन उसका यूनिट होता है, ये ध्यान रखना। तो ये है सॉलिड एंगल, और ये सॉलिड एंगल को हमको आगे यूज करना है गास थ्योरम में, ओके। तो चलिए अब हम इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट थ्योरम पढ़, पढ़ने जा रहे हैं, और इसीलिए हमने पहले आपको फ्लक्स और सॉलिड एंगल बढ़ा, पढ़ाया। तो वो हमारा इंपॉर्टेंट चैप्टर, सॉरी टॉपिक क्या है, गास थ्योरम। गास थ्योरम बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं आपको स्टार्टिंग में ही थ्योरम स्टार्ट करने के पहले ही बता दिया कि गास थ्योरम से क्वेश्चन आता ही है। तो गास थ्योरम क्या है, मैंने यहाँ पर स्टेटमेंट लिखा हुआ है, देखो कि किसी भी क्लोज सरफेस में, सपोज अपने पास कोई चार्ज सरफेस है, क्लोज सरफेस है, और उस क्लोज सरफेस से जो नंबर ऑफ फ्लक्स बाहर निकलेगा, वो टोटल नंबर ऑफ फ्लक्स जो होता है वह उसमें जो टोटल चार्ज होता है उसका one upon epsilon naught times होता है। That means the total number of charge in any close surface is one upon epsilon naught times of the total charge present on it. ये इसका डेफिनेशन है। मैंने स्टेटमेंट यहाँ पर शो भी कर दिया है। देखो स्टेटमेंट एक बार रीड कर देता हूं मैं यहाँ से। The net flux through any close surface, यहाँ पर क्लोज सरफेस कहना जरूरी ध्यान रखना क्योंकि Gauss theorem applicable only for close surface, not open surface. जो सरफेस पूरा क्लोज हो, जिसमें पूरा चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन हो, यूनिफॉर्म चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन, सब मैं आपको स्टार्टिंग के लेक्चर में मैंने समझा दिया है। तो जो क्लोज सरफेस होता है उसका one upon epsilon naught times होता है of net charge present inside that close surface. जो उसके अंदर जो टोटल चार्ज होता है उसका one upon epsilon naught times होता है। मतलब इसको यदि मैं मैथमेटिकल शो कर दूं तो देयरफॉर इसको हम क्या लिख सकते हैं, phi E equal to Q upon epsilon naught. ये इसका थ्योरम होगा, मैथमेटिकल फॉर्म है, क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट। ये तो हो गया थ्योरम का स्टेटमेंट। अब हम करेंगे इस थ्योरम को प्रूफ। थ्योरम प्रूफ करेंगे तो चलिए हम इसको प्रूफ करना स्टार्ट करें। ये तो स्टेटमेंट हुआ। तो प्रूफ करने के लिए सबसे पहले हमें क्लोज सरफेस इमेजिन कर लेते हैं। तो सपोज हमने क्लोज सरफेस इमेजिन किया, ये क्लोज सरफेस कैसा भी हो सकता है, ऐसा नहीं कि एग्जैक्ट स्फीयर हो, कुछ भी सरफेस हो क्लोज होना चाहिए। तो सपोज ये एक क्लोज सरफेस एस है और इस क्लोज सरफेस में हमने एक स्मॉल सरफेस ले लिया। ये, ये यहाँ पर एक स्मॉल सरफेस है, इस सरफेस का सरफेस एरिया है सपोज ds। अब यहाँ के लिए हम पूरा सॉलिड एंगल वाला कंडीशन हम यहाँ पर अप्लाई करते हैं। सॉलिड एंगल वाला कंडीशन अप्लाई करें इस तरह से सपोज, और यहाँ पर ये सेंटर है, यहाँ पर प्लस क्यू चार्ज रखा हुआ है, इस सरफेस के अंदर प्लस का चार्ज रखा हुआ है, ये आर डिस्टेंस है। यहाँ पर जो सॉलिड एंगल बन रहा है वो सपोज डी ओमेगा है, सब मैं भी आपको बता दिया। यहाँ पर सपोज एक पॉइंट पी है और ये नॉर्मल है, नॉर्मल का डायरेक्शन है, ये इंटेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन है और दोनों के बीच में सपोज थीटा का एंगल है। ये हमने कंसीडर कर लिया। तो ये फिगर हमने कंसीडर कर लिया और इसके बाद फिर हम स्टार्ट करते हैं इसका कैलकुलेशन की टोटल नंबर ऑफ फ्लक्स कितना होता है। ठीक है, तो कैलकुलेट करें अपन सबसे पहले। तो पहले हम निकाल लेते हैं पी पॉइंट पर intensity. Intensity of electric field पहले हम पढ़ चुके हैं। Intensity of electric field At point P. ये जो P point है वहां पर इंटेंसिटी कितना होगा, तो इंटेंसिटी का फार्मूला होता है E equal one upon four pi epsilon naught Q upon R square. ये होगा रिलेशन नंबर फर्स्ट। तो यहाँ से चार्ज है उसका डिस्टेंस R है और यहाँ पर Q charge है, तो यहाँ पर इंटेंसिटी का जो वैल्यू होगा वो होगा E equal to one upon four pi epsilon naught Q upon R square, ये इंटेंसिटी होगा। अब हम कैलकुलेट करेंगे total number of flux. Therefore number of flux, number of flux passes through, process through ds। यहां पर ध्यान देना, ये जो ds surface अपने पास है, ये जो स्मॉल सरफेस है, इस सरफेस से कितना फ्लक्स पास हो रहा है, ये फ्लक्स को अपन काउंट करते हैं। तो इसके लिए मैंने अभी आपको फार्मूला बता दिया है कि उसका जो वैल्यू होता है फाई, वो कहेंगे अपन डी फाई स्मॉल सरफेस है, तो d phi E equal to होगा E D S cos theta. ये हम नंबर ऑफ फ्लक्स निकालने का हमने अभी फार्मूला देखा है। अब हम करेंगे क्या, यहाँ पर ये जो ई का वैल्यू निकला हुआ है, इस ई के वैल्यू को यहाँ पर लाके पुटअप करेंगे। ये ए का वैल्यू, ई का वैल्यू यहाँ पुटअप करेंगे, ठीक है। चलिए तो नेक्स्ट स्टेप में हम लिखें उसका वैल्यू को पुटअप करके, तो देयरफॉर यहाँ पर जो नंबर ऑफ फ्लक्स होगा फाई ई इक्वल टू हो जाएगा ई का वैल्यू, एक बार एक बार वैल्यू को फिर लिख देता हूँ, E D S cos theta that equal one upon, अभी का वैल्यू पुट कर रहे हैं, one upon four pi epsilon naught Q upon R square into D S cos theta, ये हो जाएगा। अब अभी आपने सॉलिड एंगल में देखा है, देखो यहाँ पर मैं आपको बताऊं, ये सॉलिड एंगल में आपने देखा है कि d omega equal to D S cos theta upon R square होता है। तो यहाँ पर जो D S cos theta upon R square आ रहा है, ये D S cos theta upon R square को, इतने वैल्यू को D S cos theta upon R square को हम क्या लिख सकते हैं, डी ओमेगा लिख सकते हैं। तो that equal ये होगा one upon four pi epsilon naught Q into d omega. ये हमने जो अभी निकाला है ये नंबर ऑफ फ्लक्स है किसके लिए, स्मॉल सरफेस के लिए, मतलब स्मॉल सरफेस डी एस के लिए हमने नंबर ऑफ फ्लक्स अभी काउंट किया है। अब हम यहाँ पर देखेंगे टोटल फ्लक्स, तो therefore total number of flux, therefore total number of flux passes through passes through surface S. अब पूरे एस से जितना फ्लक्स पास होता है वो हम काउंट करेंगे। अभी हमने स्मॉल सरफेस के लिए निकाला है, ये जो निकला हुआ है वह स्मॉल सरफेस के लिए है। ये है डी फाई, ये sorry D phi E, D phi E मतलब स्मॉल सरफेस के लिए। अब आपको मालूम है कि डी मतलब होता है डिफरेंशिएट पार्ट, तो उसको हमको टोटल नंबर ऑफ फ्लक्स निकालना है तो क्या करेंगे, इंटीग्रेशन करेंगे, तो वो हो जाएगा phi E equal to integration of D phi E. तो integration of D phi E करेंगे, मतलब ये जो, जो स्मॉल इंटरवल है, थोड़ा कॉन्सेप्ट को ध्यान समझना, ये अपना जो सरफेस है, इस सरफेस में ये छोटे-छोटे बहुत सारे स्मॉल पार्ट हैं, तो ये पूरे स्मॉल पार्ट के कारण, ये छोटे-छोटे जो स्मॉल पार्ट हैं, इसके कारण जो टोटल फ्लक्स निकलेगा वो करना है, तो डी फाई ई को हम इंटीग्रेट करेंगे तो total number of flux count हो जाएगा। That equal यहाँ पर हम वैल्यू इसका पुटअप कर देते हैं, डी फाई का वैल्यू जो निकाल के रखा है वो पुटअप कर देते हैं, ये हो जाएगा one upon four pi epsilon naught Q into D omega, that equal आगे सॉल्व करें तो one upon four pi epsilon naught constant है बाहर आ जाएगा, क्यू भी बाहर आ जाएगा, इंटीग्रेशन ऑफ डी ओमेगा होगा। और अभी मैंने आपको बताया है integration of D omega four pi होता है, ये integration of D omega, integration of D omega का वैल्यू फोर पाई होता है। तो इस वैल्यू को हम यहाँ पर पुटअप कर दें तो फोर पाई पुटअप कर देंगे वैल्यू, तो क्या हो जाएगा that equal one upon four pi epsilon naught into Q into four pi. यहाँ से आप देखो कि फोर पाई फोर पाई के साथ में कैंसल आउट हो जाएगा, और कैंसल आउट होने के बाद हमको मिल जाएगा यहाँ से फाई ई इक्वल, यहाँ से बचेगा Q upon epsilon naught, Q upon epsilon naught, और ये हो जाएगा प्रूव्ड। ये गास थ्योरम हमने प्रूव्ड कर दिया, बहुत आसान तरीके से प्रूव कर दिया गास थ्योरम को। ओके, तो ये है गास थ्योरम का डेरिवेशन, बहुत आसान है, बहुत सिस्टमेटिक, मैंने बहुत छोटे स्टेप पर उसको सॉल्व कर दिया। कई बार कई जगह कई बुक्स में बहुत लेंदी इसको दिया रहता है, और आपको मैंने इसीलिए ये सब पहले समझा दिया कि डी ओमेगा का वैल्यू फोर पाई कैसे लिख सकते हैं, नंबर ऑफ फ्लक्स कैसे काउंट कर सकते हैं, E D S cos theta क्या, ये इसलिए हमने गास थ्योरम पढ़ने के पहले पढ़ा। तो ये गास थ्योरम है और गास थ्योरम का डेरिवेशन है। अब गास थ्योरम में एक स्पेशल केस है, वो केस क्या है कि यदि चार्ज सरफेस के बाहर हो, मतलब चार्ज क्या है आउटसाइड ऑफ द सरफेस हो, तो टोटल नंबर ऑफ फ्लक्स कितना होता है ये हमको कैलकुलेट करना है। ठीक है, तो चार्ज को हम कंसीडर करें कि सपोज वो आउटसाइड है, यदि सपोज वो आउटसाइड है तो आउटसाइड होने पर कितना फ्लक्स होता है ये हमको कैलकुलेट करना है। तो एक स्पेशल केस मैं आपको बता रहा हूं, special case, special case that means if charge is, if charge is outside of the surface, यदि चार्ज क्या हो, सरफेस के क्या है, आउटसाइड हो, तो चार्ज जब सरफेस के आउटसाइड होगा तो उसके आउटसाइड होने पर कितना फ्लक्स होगा ये हमको कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो देखो इसके लिए हम एक फिगर ड्रा कर दें कि ये सपोज एक फील्ड है और चार्ज हमारा बाहर है उसके, और ये सब इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस हैं, ये सब इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस हैं, और चार्ज को हमने ये बाहर रखा है प्लस क्यू, देखो अब ये सरफेस से बाहर है, तो ये चार्ज देखो, ये चार्ज इस तरह से इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस जा रहे हैं, और ये इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस क्या होंगे, यहाँ पर एंटर करेंगे और इस सरफेस से क्या हो रहे हैं, वो बाहर जा रहे हैं। देखो आप ध्यान से समझना, यहाँ पर इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस इस सरफेस में सपोज एस वन है, इसमें एंटर कर रहे हैं, और ये सरफेस, सरफेस एस टू है, इससे क्या हो रहा है, वो बाहर जा रहे हैं। तो इस कंडीशन में टोटल नंबर ऑफ फ्लक्स कितना होगा ये हमको कैलकुलेट करना है। तो यदि आपको एग्जाम में ये पूछ दे कि state Gauss theorem and so that the total number of charge and total number of flux will be zero if charge is outside of the surface, क्योंकि चार्ज जब सरफेस से बाहर होता है तो जीरो होता है, इस बात को आपको प्रूफ करने के लिए बोल दे, तो हम यहाँ पर जो कैलकुलेशन है वो सीधा यहाँ से स्टार्ट करेंगे। ये जो मैं इक्वेशन निकाला हूँ डी फाई ई, यहाँ से अपन क्या करेंगे, इसको कैलकुलेट करना स्टार्ट करेंगे सिंस करके। तो यहाँ तक का कैलकुलेशन आप कर लोगे और यहाँ से नेक्स्ट आप उसको कंटिन्यू करेंगे, ध्यान रखना यहाँ तक तो करना है, उसके बाद ये वाला पोर्शन को शो नहीं करना है। ये जो हमने गास थ्योरम प्रूफ किया इसको शो नहीं करना है, इस कंडीशन के बाद हमको आगे चले जाना है और वहां से हम क्या लिखेंगे, देखो मैं यहाँ पर डायरेक्ट फार्मूला को लिख रहा हूं कि D D phi E, D phi E equal to one upon four pi epsilon naught Q into D omega, ये हमने लिखा है। कहाँ से, रिलेशन पहले से, यहाँ से ये रिलेशन फर्स्ट से कर सकते हैं। सपोज इसको मैंने रिलेशन फर्स्ट दे दिया तो आप यहाँ पर लिख लोगे फ्रॉम फर्स्ट, फर्स्ट से कर लिया। अब इसको हम दोनों सरफेस के लिए अलग-अलग निकालते हैं, तो due to, due to surface S one, ये अपने पास एस वन सरफेस है, तो एस वन सरफेस के लिए जो नंबर ऑफ फ्लक्स होगा वो कितना होगा ये हम काउंट कर लेते हैं। तो कितना होगा ये D phi E one, D phi E one equal to हो जाएगा one upon four pi epsilon naught Q into D omega, और ध्यान रखना ये माइनस होगा। अब माइनस क्यों होगा, देखो अभी मैंने आपको फ्लक्स के टाइप में समझाया है कि जो लाइन किसी सरफेस पर एंटर करता है, जो लाइन किसी सरफेस पर एंटर करता है उसको हम क्या कहते हैं, निगेटिव फ्लक्स कहते हैं। और जो सरफेस से बाहर निकलता है, जो सरफेस से बाहर आउटसाइड में जाता है उसको पॉजिटिव कहते हैं। तो चूंकि ये इंटर कर रहा है इसलिए हम इसको लिख दिया, रीजन एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है। तो due to surface S one d phi E one equal to this and due to surface, due to surface S two, मतलब यहां पर आपके समझने के लिए मैं लिख दूं कि ये निगेटिव फ्लक्स है, ये निगेटिव फ्लक्स है, एग्जाम में लिखने की जरूरत नहीं है, ये आपके समझने के लिए है, और ये पॉजिटिव फ्लक्स है। और लिख भी दो तो कोई गलत बात नहीं है। वैसे मेरा हमेशा सजेशन रहता है स्टूडेंट्स को कि बोर्ड एग्जाम में यदि आपको अच्छा मार्क्स गेन करना है तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा एक्सप्लेन करो, शॉर्टकट मत करो, ज़्यादा से ज़्यादा एक्सप्लेन करो शॉर्टकट कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए। तो due to surface S two, यहाँ पर एस टू सरफेस के लिए हम यदि इसको निकालें तो कितना हो जाएगा ये d phi, d phi E two equal to plus हो जाएगा, ये प्लस लिखने की जरूरत नहीं है लेकिन मैंने शो कर दिया फोर पाई एप्सिलॉन not, और ये हो जाएगा क्यू इंटू डी ओमेगा, क्योंकि देखो दोनों के लिए डी ओमेगा कांस्टेंट है, यहाँ पर डी ओमेगा कांस्टेंट है और चार्ज भी कांस्टेंट है, क्योंकि दोनों का सॉलिड, सॉलिड एंगल जो होता है वो कॉमन है, कॉमन सॉलिड एंगल है, तो दोनों में डी ओमेगा यूज होगा और दोनों में क्या होगा, चार्ज का वैल्यू तो उतना ही यूज होगा। अब देखो ये निकल गया तो देयरफॉर टोटल फ्लक्स, अब हम यहाँ पर निकालें therefore total flux, total flux phi E equal to क्या हो जाएगा, दोनों का वैल्यू पुट अप कर देंगे, that means d phi E one plus d phi E two, ये हो जाएगा। अब देखो डी फाई ई वन का वैल्यू ये है और डी फाई ई टू का वैल्यू ये है, दोनों मैग्नीट्यूड इक्वल है, दोनों इक्वल है, एक प्लस एक माइनस है, तो टोटल सम कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। इस तरह से जो टोटल फ्लक्स होगा वो जीरो के इक्वल होगा। तो क्या प्रूफ हो गया यहाँ पर कि यदि चार्ज, यदि चार्ज क्या हो, आउटसाइड हो, मतलब सरफेस से बाहर हो, तो उस कंडीशन में total number of flux zero होता है। ठीक है, तो एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कभी-कभी क्या पूछता है, खासकर सीबीएसई में, खासकर सीबीएसई के एग्जाम में क्या करता है कि इसको थोड़ा घुमा के पूछ देता है। स्टेट बोर्ड वगैरह में तो प्रायः क्वेश्चन स्ट्रेट फॉरवर्ड आता है, लेकिन कई बार ये क्वेश्चन को सीबीएसई में इस तरह से पूछा गया है। ओके, चलें अब हम नेक्स्ट टॉपिक में चलें। ये हमारा नेक्स्ट टॉपिक है application of Gauss's theorem.
अब हम स्टार्ट कर रहे हैं गास थ्योरम का application, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं आपको शुरू से बताते आ रहा हूं कि गास थ्योरम का application एग्जाम में आता ही है, ठीक है। सिर्फ गास थ्योरम नहीं आता, कभी भी आता है, तो गास थ्योरम के साथ साथ उसका application भी आता है। चलिए, तो यहाँ पर हम देखें application ऑफ गास थ्योरम में, तो मैंने यहाँ पर लिखा है वर्किंग स्टेप्स। वर्किंग स्टेप्स का मतलब क्या है, कोई भी बड़ा कैलकुलेशन होता है तो मैंने उसके लिए क्या है, वर्किंग स्टेप बनाया हुआ है। कोई भी बड़ा कैलकुलेशन है तो उसके लिए मैंने वर्किंग स्टेप बनाया है ताकि स्टूडेंट को क्लियर रहे कि किस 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 स्टेप से जाने पर हमको वो प्रॉपर डिराइव हो जाएगा। तो वर्किंग स्टेप सबसे पहले देखो कि गास थ्योरम का application है क्या, तो इसके हम, इसके लिए हम क्या करते हैं, ई कैलकुलेट करते हैं। Calculation of E, calculation of E, calculation of E, E का मतलब क्या होता है, कैलकुलेशन ऑफ ई मतलब इंटेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड हम कैलकुलेट करते हैं। तो गास थ्योरम का मेन application है कि हम इसके हेल्प से intensity of electric field calculate करते हैं। इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी कैसे कैलकुलेट करते हैं देखो, तो सबसे पहले हमको इसमें निकालना होता है, पहला वर्किंग स्टेप है हमारा, सबसे पहले हम निकालते हैं चार्ज। सबसे पहले हम चार्ज निकालते हैं और चार्ज निकालने के लिए हम फार्मूला यूज करते हैं charge Q equal to charge density, या सीधा चार्ज डेंसिटी निकालता हूं, थोड़ा स्टेप और कम हो जाएगा। आपको मैं यूनिफॉर्म चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन में बताया हूं कि जो चार्ज होता है, चार्ज डेंसिटी जो होता है, तो वो क्या होता है, पर यूनिट लेंथ में जो चार्ज होता है वो उसका चार्ज डेंसिटी होता है, ठीक है। मतलब charge density equal to charge upon length. तो यहां पर इसी फार्मूला में भी निकाल दूं तो ठीक है। चलो, charge Q equal to charge density, ये सब स्टार्टिंग में पढ़ा चुके हैं ना आपको, और इनटू चार्ज डेंसिटी के साथ हम मल्टीप्लाई करेंगे। किसका मल्टीप्लाई करेंगे, या तो लेंथ का, क्लियर, या लेंथ का करेंगे यदि वन डायमेंशन होगा, या तो एरिया का करेंगे, या वॉल्यूम का। ये तीनों में से किसी एक का मल्टीप्लिकेशन करेंगे। कैसे करेंगे भाई, आप याद करो स्टार्टिंग के लेक्चर हमारे कि चार्ज डेंसिटी में यदि हम लेंथ का करेंगे तो क्या हो जाएगा, लाइन चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन हो जाएगा। यदि एरिया के साथ में करेंगे तो सरफेस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन हो जाएगा, और वॉल्यूम के साथ में करेंगे तो वॉल्यूम चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन हो जाएगा, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था। इस फार्मूला को हम यहाँ पर यूज करेंगे चार्ज निकालने के लिए। तो इस फार्मूला से चार्ज निकलेगा, ये फार्मूला सबसे पहले आप यूज करोगे। इसके बाद दूसरा काम क्या करोगे, दूसरे काम में हम करेंगे टोटल नंबर ऑफ फ्लक्स निकालेंगे। Total number of electric flux, Total number of electric flux निकालोगे, मतलब क्या निकालोगे, फाई ई निकालोगे, फाई ई निकालोगे। और ये जो फाई टोटल निकलेगा, टोटल फ्लक्स निकालना है टोटल सरफेस से, ये फाई हम निकाल देंगे। इसके बाद तीसरा हमारा जो वर्किंग स्टेप होगा वो क्या करेंगे अपन, according to Gauss theorem, according to Gauss theorem हम इसको गास थ्योरम में अप्लाई करेंगे। अकॉर्डिंग टू गास थ्योरम हमको पता है कि फाई ई इक्वल टू होता है क्यू अपॉन एप्सिलॉन not ये होता है। अब फाई का जब अपन वैल्यू पुटअप करेंगे तो यहाँ से E D S cos theta के फॉर्म में आएगा और जो भी आएगा इस, इसमें से हम क्या करेंगे, ये ई को लेफ्ट साइड में हम रख देंगे और देयरफॉर ई को लेफ्ट साइड में रखने के बाद बाकी वैल्यू को राइट साइड में ट्रांसफर कर देंगे और इस तरह से हमको ई कैलकुलेट हो जाएगा। ये इसका वर्किंग स्टेप है। अब इसी वर्किंग स्टेप पर हम काम करेंगे। एक बार मैं रिपीट करता हूँ, ध्यान से सुनना क्या क्या बताया मैंने। सबसे पहले हम चार्ज निकालेंगे, चार्ज निकालने के बाद total number of electric flux निकालेंगे और उसके बाद दोनों के वैल्यू को हम क्या करेंगे, पुटअप कर देंगे। फाई ई का वैल्यू यहाँ पुटअप कर देंगे और चार्ज का वैल्यू यहाँ पुटअप कर देंगे। फाई का वैल्यू यहाँ पुट करेंगे, चार्ज का वैल्यू यहाँ पुट करेंगे तो ई आएगा और ई को लेफ्ट साइड में रख के बाकी सबको राइट साइड में ट्रांसफर कर देंगे, तब हमको मिल जाएगा क्या, टोटल इलेक्ट्रिक फील्ड या इंटेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड। ये वो इसका वर्किंग स्टेप है। अब हम एक एक करके इसको कैलकुलेट करते हैं। देखो, यदि आपको वर्किंग स्टेप क्लियर है तो सभी application आपको एक जैसे लगेंगे और बहुत आसान लगेगा। सभी application एक जैसा लगेगा और आसान भी लगेगा। चलिए तो हम स्टार्ट करें फर्स्ट application जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इस क्वेश्चन का आने का चांस हमेशा 100% रहता है। जब भी ये टॉपिक मैं पढ़ाता हूँ ये जरूर बोलता हूँ कि इसका चांस 100% है आने को। देखो तो पहले मैं अपने टॉपिक को एक्सप्लेन कर दूं क्या है। Electric field due to infinity long straight wire. अब हमारे पास एक इन्फिनिटी लेंथ का लॉन्ग स्ट्रेट वायर है और उस लॉन्ग स्ट्रेट वायर के लिए हमको इलेक्ट्रिक फील्ड कैलकुलेट करना है। तो सबसे पहले हम इसमें डायग्राम बनाएं और एक चीज़ ध्यान में रखना, एक समझ में आने के बाद आपको सब का सब वैसा ही समझ में आएगा। तो एक को मैं पूरा डिटेल में लिख रहा हूं और बाकी को आप उसी के हेल्प से लिख सकते हो और मेरे नोट्स से भी आप हेल्प ले सकते हो। ये सपोज अपने पास एक इन्फिनिटी लेंथ का, इन्फिनिटी लेंथ का क्या अपने पास एक कंडक्टर है, वायर है। अब इसको हमने चार्ज दिया, सपोज हमने इसको चार्ज दिया, ये हम इसको प्लस चार्ज दिया, सपोज इसको हमने प्लस क्यू चार्ज दिया। प्लस क्यू चार्ज जब देंगे तो ये अपने सराउंडिंग में चारों तरफ क्या करेगा, इलेक्ट्रिक फील्ड डेवलप करेगा। और ये जब चारों तरफ इलेक्ट्रिक फील्ड डेवलप करेगा तो उसके इलेक्ट्रिक फील्ड में जो वो क्रिएट करेगा उसमें कोई पॉइंट होगा, उस पॉइंट पर हमको क्या करना है, इलेक्ट्रिक फील्ड कैलकुलेट करना है। ठीक है, तो चलिए एक पॉइंट अपन यहाँ पर कंसीडर कर लेते हैं और उस पॉइंट को सबसे पहले हम ले लेते हैं एक सिलेंडर में।
ये सिलेंडर में ले लेते हैं। सिलेंडर में लेना क्यों जरूरी है ये सब मैं भी आपको एक्सप्लेन करते जाऊंगा, एक एक लाइन में आपको बताते जाऊंगा कि ये क्या है। कभी भी कंस्ट्रक्शन को हमको डॉटेड लाइन में करना है। आप लोग भी जब फिगर बनाओगे तो कंस्ट्रक्शन को आप डॉटेड लाइन में करोगे। यहां पर ये एक चार्ज हमने लिया है और इसका चार्ज डेंसिटी इसमें लेमडा है। अब हमने क्या किया है, देखो यहाँ पर इस चार्ज, ये जो हमारे पास स्ट्रेट लाइन कंडक्टर है, सपोज इसका नाम एल है, इसमें यहाँ पर कोई पॉइंट पी है और इस पॉइंट पी पर हम इंटेंसिटी कैलकुलेट करना चाहते हैं और उसका इंटेंसिटी सपोज ई है। तो हमने पी पॉइंट पर इंटेंसिटी कैलकुलेट करने के लिए एक सिलेंडर का कंस्ट्रक्शन किया, जो डॉटेड लाइन से आप देख रहे हो। अब आप सोचोगे कि सर सिलेंडर क्यों बनाया, तो सिलेंडर बनाने के दो पर्पज हैं। पहला पर्पज ये कि cylinder is a close surface, और आपको मालूम है कि गास थ्योरम सिर्फ वही एप्लीकेबल है जहां पर सरफेस क्या हो, क्लोज्ड हो। तो यहां पर क्या है, सरफेस क्लोज्ड है, इसलिए क्या है, सिलेंडर क्लोज होता है, इसलिए उसको लिया। फिर आपके दिमाग में क्वेश्चन आएगा, सर सिलेंडर ही क्यों लिए, क्लोज सरफेस तो अपने पास बहुत सारे हैं, हम क्यूब ले सकते थे, क्यूबॉइड ले सकते थे, कोन ले सकते थे, बहुत सारे क्लोज सरफेस अपने पास हैं, तो सिलेंडर ही क्यों लिया? तो सिलेंडर लेने का रीजन यह है कि ये जो हमारा स्ट्रेट लाइन कंडक्टर है, यह straight line conductor, straight line actually cylinder का ही फॉर्म होता है। यदि हम स्ट्रेट वायर को और मोटा कर दें, उसके रेडियस को इंक्रीज कर दें, तो क्या बनेगा, सिलेंडर बनेगा। दैट मीन्स सिलेंडर का रिप्रेजेंटेटिव है, समझ लो आप स्ट्रेट लाइन, तो उसको रिप्रेजेंट भी करना चाहिए। हमने वायर स्ट्रेट लिया है तो उसके चारों तरफ हम कोन नहीं बना सकते या फिर हम क्यूबाइड नहीं बना सकते, उसके चारों ओर हम सिलेंडर ही बना सकते हैं, क्योंकि cylinder is also the form of wire. जब उसका रेडियस बड़ा हो जाता है तो सिलेंडर बोल देते हैं। पहले उसको वायर बोलते हैं, फिर थोड़ा सा रेडियस ज़्यादा होता है तो उसको पाइप बोलते हैं, और ज़्यादा रेडियस हो जाए तो उसको सिलेंडर बोल देते हैं। मतलब रेडियस जैसे जैसे बढ़ता है उसका नाम बदल जाता है। अब आप समझ गए होंगे, इसलिए बनाया। अब हम इसका रेडियस वगैरह कंसिडर कर लेते हैं कि रेडियस कितना लिया, लेंथ कितना लिया इसका। तो सपोज हमने इसके रेडियस को आर लिया ये, तो रेडियस यहाँ पर हम इसका आर ले लेते हैं, आर इसका रेडियस है, और जितना लेंथ का वायर हम यहाँ पर यूज कर रहे हैं उसके लिए सिलेंडर मान लो एल है, ये हमने कंसीडर कर लिया। तो ये फिगर आपको प्रॉपर समझ में आना चाहिए, इसके बाद आपको कैलकुलेशन समझ में आएगा। चलिए तो अब इसका कैलकुलेशन करें अपन। एक को ही ढंग से समझना है, उसके बाद तो सब उसी तरह से बनते हैं। कैलकुलेशन, तो कैलकुलेशन में सबसे पहले हम क्या निकालें, चार्ज। अभी मैंने वर्किंग स्टेप में आपको क्या बताया है कि सबसे पहले हमको चार्ज निकालना है, ये वर्किंग स्टेप में बताया, तो यहीं से हम अपना स्टार्ट करते हैं कैलकुलेशन। सबसे पहले हम निकाल लेते हैं चार्ज। तो amount of charge Q equal to charge density. देखो हमने लेमडा सपोज किया है चार्ज डेंसिटी को, और सिलेंडर का वायर का लेंथ एल लिया है, तो लेमडा इंटू एल हो जाएगा। This is relation number first. अब मैंने क्या बोला है आपको, total number of electric flux count करना है। तो यहाँ पर total number of electric flux count करना है जितना सरफेस है। तो देखो सिलेंडर, सिलेंडर में थ्री सरफेस होते हैं, एक सरफेस एस वन, एक सरफेस एस टू, ये सरफेस एस थ्री। तो सिलेंडर में थ्री सरफेस होते हैं, एक अपर होता है, एक लोअर होता है, एक कर्व सरफेस होता है। ये ऊपर नीचे प्लेन सरफेस होता है और साइड में, अ, कर्व सरफेस होता है। तो तीनों सरफेस के लिए हम क्या करते हैं, बारी बारी से फ्लक्स निकालते हैं, ठीक है। तो टोटल नंबर ऑफ फ्लक्स या number of flux, number of flux due to surface, due to surface S one. हम सबसे पहले नंबर ऑफ फ्लक्स निकालते हैं due to surface S one. तो एस वन सरफेस के लिए फ्लक्स निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, फाई ई वन, या अपन सीधा ई वन कहते हैं उसको, फाई की जरूरत नहीं यहाँ पर, डी फाई का, phi E one, phi E one equal to क्या हो जाएगा, ई एस वन और कास। अब यहीं पर एंगल को आप ध्यान देना, यहाँ पर बहुत ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है आपको, ध्यान देना। ये सरफेस है, मतलब ये सरफेस का डायरेक्शन है, ये सरफेस है और देखो ये इंटेंसिटी है। तो यहाँ पर आप देख रहे हो कि ये जो इंटेंसिटी का डायरेक्शन है वो सरफेस के क्या है, पैरेलल है। और मैं आपको अभी नोट में लिखाया हूँ, देखो एक बार मैं आपको याद भी दिला देता हूँ, पीछे जाके आपको याद दिला दूँ, ये मैं क्या लिखाया हूँ कि यदि ई सरफेस के पैरेलल हो, यदि ई सरफेस के पैरेलल हो तो थीटा क्या लेते हैं, 90 डिग्री, इसीलिए मैंने वहां पर लिखा है। तो यहाँ पर हम थीटा को 90 डिग्री लेंगे, ठीक है। यहाँ पर थीटा को हम 90 डिग्री लेंगे तो थीटा 90 डिग्री ले लेते हैं भाई। यहाँ पर देखो तो कास 90 डिग्री होगा और कास 90 डिग्री होने पर ये पूरा का पूरा वैल्यू क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो number of flux due to surface S one is zero. इसके बाद हम निकालेंगे ड्यू टू, डायरेक्ट लिख रहा हूं अब मैं, due to surface, due to surface S two is also zero, phi E two भी जीरो होगा, क्योंकि ये देखो ये नीचे का सरफेस एस टू है और एस टू के भी क्या है, इसके भी वो पैरेलल है, तो एस टू सरफेस पहले भी जीरो हो जाएगा। इसके बाद हम निकालें due to S three surface, again, again number of flux, number of flux due to surface S three. तो एस थ्री में सरफेस में जो फ्लक्स निकालेंगे उसको हमको फाई ई थ्री कह दे, इक्वल टू क्या हो जाएगा ई एस थ्री इंटू यहाँ पर कास 90 डिग्री होगा। कास 90 कैसे होगा देखो, अब अपना सरफेस ये है, ये हमारा सरफेस है और देखो इंटेंसिटी क्या है उसके परपेंडिकुलर है, तो सरफेस के इंटेंसिटी परपेंडिकुलर होता है तो फाई जीरो होता है। तो यहाँ पर हमने क्या लिख, सॉरी उल्टा लिख दिया, कास नाइन क्लास जीरो डिग्री हो जाएगा, कास जीरो होगा ना, that equal E into S three. S three का मतलब क्या होगा, एस थ्री क्या है यहाँ पर कर्व सरफेस है, मतलब यहाँ पर हमारे सिलेंडर का वो कर्व सरफेस है, तो ये एस थ्री सिलेंडर का कर्व सरफेस होगा। कर्व सरफेस होने पर इसको हम क्या लिख सकते हैं, two pi R L, two pi R L, ये होता है curve surface of the cylinder. तो सिलेंडर का कर्व सरफेस ये हो गया। देयरफॉर अब मैंने क्या बोला था वर्किंग स्टेप में, टोटल नंबर ऑफ फ्लक्स निकालना है, तो total number of flux, total number of flux जिसको हम फाई ई रिप्रेजेंट कर देंगे, तो फाई इक्वल टू क्या हो जाएगा, D phi E one plus D phi E two plus D phi E three. ये तीनों को हम सम कर देंगे। तीनों का जब हम सम कर देंगे तो ये दोनों जीरो था, जीरो प्लस जीरो प्लस ये हो जाएगा E into two pi R L, E into two pi R L that equal to हो जाएगा E into two pi R L. अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर हमने निकाल लिया क्या, टोटल फ्लक्स, तो ये हमने टोटल नंबर ऑफ फ्लक्स निकाल लिया ये, और शुरुआत में हमने निकाल लिया था टोटल चार्ज। अब मैं आपको वर्किंग स्टेप में क्या बताया हूँ, वर्किंग स्टेप में बताया कि जब चार्ज निकल जाए और फ्लक्स निकल जाए तो उसको हमको गास थ्योरम में पुटअप कर देना है। तो चलिए अब उसको गास थ्योरम में हम पुटअप कर दें। तो अकॉर्डिंग टू गास थ्योरम, यहाँ पर स्पेस है मेरा, यहीं पर मैं इसको प्रूफ कर देता हूँ। देखो, therefore according to Gauss theorem, according to Gauss's theorem क्या होगा, phi E equal to Q upon epsilon naught. तो फाई का वैल्यू क्या है अपने पास, E into two pi R L, और क्यू का value lambda into L upon epsilon naught. यहाँ पर देखो, अब यहाँ से, यहाँ से एल एल के साथ में कैंसिल आउट होएगा, ई का वैल्यू हमको फाइंड करना है तो बाकी को हम राइट साइड में ट्रांसफर कर देते हैं। तो देयरफॉर अब फाइनल इक्वेशन को मैं हाईलाइट करके लिख दूं, E इक्वल टू ये टू पाई और आर को उधर ट्रांसफर कर दो तो ये हो जाएगा One upon two pi epsilon naught और लेमडा है ऊपर और अपान ये आर नीचे आ जाएगा तो लेमडा अपान आर, ये होता है फाइनल इक्वेशन। ये इसका फाइनल इक्वेशन है, ये आप हाईलाइट करके रखो, इसको याद करके रखोगे। इस तरह से इनफाइनाइट लेंथ का जो स्ट्रेट लाइन कंडक्टर होता है उसके लिए इंटेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड होता है E equal to one upon two pi epsilon naught into lambda upon R. तो one upon two pi epsilon naught into lambda upon R, ये इसका फाइनल इक्वेशन। ये हुआ हमारा पहला application, ठीक है। नाउ नेक्स्ट application is, अब अगला application देखो, चलो, electric field due to uniformly charge plane sheet. अब हमारा जो टॉपिक है वो प्लेन शीट के लिए है। अब लगभग सबका वर्किंग स्टेप वैसे ही रहेगा तो आसानी से आप उसको समझ सकते हैं। मैं आपको बता दूं, डायग्राम ड्रा कर दूं, उसके बाद आप समझ जाओगे। प्लेन शीट क्या होता है, टू डायमेंशन होगा। इस तरह से सपोज अपने पास कोई शीट है, अब लगभग सबका कैलकुलेशन सेम टू सेम है तो बहुत आसानी से आप समझ जाओगे। ये एक प्लेन शीट है, शीट मतलब समझ लो जैसे आपके बुक का एक पेज, लेंथ और विड्थ बस होगा, उसका थिकनेस नेग्लिजिबल होगा। तो इसके दोनों साइड में हमने चार्ज दिया हुआ है। तो सपोज यहाँ पर हमको इंटेंसिटी कैलकुलेट करना है तो उसके लिए हम कंसीडर कर लेते हैं यहाँ पर एक सिलेंडर। अब इसमें सिलेंडर को हम हॉरिजॉन्टल बनाएंगे। हॉरिजॉन्टल क्यों बनाएंगे? क्योंकि सीट के लेफ्ट और राइट साइड दोनों साइड में इसका इंटेंसिटी क्रिएट होगा, टू फील्ड बनेंगे इसके, इसके लेफ्ट साइड में और इसके राइट साइड में। ओके, यहाँ पर फिर देखो ये हमने एक सिलेंडर बनाया, ये अंदर से पार हुआ है सपोज, ये सिलेंडर बनाया। अब यहाँ पर ये जो सिलेंडर आप देख रहे हो, इस सिलेंडर में हम S one, S two, S three surface यहाँ पर भी लेंगे और ये तीनों सरफेस को हम यहाँ पर कैलकुलेट करेंगे। तो सपोज यहाँ पर हमने चार्ज डेंसिटी ले लिया, यहाँ पर हमने चार्ज डेंसिटी सपोज सिग्मा ले लिया, इसमें हमने क्यू चार्ज दिया हुआ है, यहाँ पर जो इंटेंसिटी का डायरेक्शन है ये यहाँ पर ई है, ये सरफेस एस वन है सपोज, ये सरफेस एस टू है और ये वाला सरफेस क्या है, एस थ्री है। इसका कैलकुलेशन सबसे आसान है और इसमें हमने प्लस क्यू चार्ज दिया हुआ है, तो इसका कैलकुलेशन सबसे आसान है। थोड़ा ध्यान से समझना, लेफ्ट और राइट साइड दोनों साइड में हम क्या करेंगे, इसके इंटेंसिटी कैलकुलेट करेंगे। तो वर्किंग स्टेप अब आपको क्लियर है, कैलकुलेशन स्टार्ट करें।
दोनों साइड से हम तो सबसे पहले हम निकाल लें टोटल चार्ज। तो चार्ज निकालेंगे, चार्ज Q equal to क्या हो जाएगा, इसका सरफेस एरिया सपोज यहाँ पर का जो सरफेस एरिया है वो A है, तो क्या हो जाएगा सिग्मा इंटू ए, क्योंकि चार्ज डेंसिटी हमने सिग्मा लिया है और सरफेस ए है, तो सिग्मा इंटू ए हो जाएगा। ये रिलेशन नंबर फर्स्ट। अब number of flux, number of flux due to surface S one, तो उसके लिए हो जाएगा phi E one equal to E S S one, ये एस वन सरफेस और इनटू कास। अब यहाँ ध्यान देना, ये जो एस वन सरफेस है ऐसा है और इंटेंसिटी के डायरेक्शन ये है, यहाँ परपेंडिकुलर है, क्योंकि यहाँ पर अब सिलेंडर हॉरिजॉन्टल हो गया तो थीटा जीरो डिग्री होगा, दैट इक्वल टू ई, और सरफेस एरिया ए है तो ई इंटू क्या हो जाएगा यहाँ पर ए होगा, तो total number of flux E into A होगा। इसी तरह से निकाल लें due to surface S two, तो एस टू के लिए भी नंबर ऑफ फ्लक्स क्या हो जाएगा phi E two equal to, इसके लिए भी ई इंटू ए होगा, क्योंकि ये जो एस टू सरफेस है उसके भी क्या है वो परपेंडिकुलर है, तो थीटा जीरो होगा, ई इंटू ए होगा। अब बिल्कुल वैसे सिमिलर है, and due to surface S three, S three surface के लिए, तो एस थ्री सरफेस के लिए फाई ई थ्री होगा और phi E three equal to क्या हो जाएगा, देखो यहाँ पर ई एस थ्री, यहाँ पर होगा कास नाइन्टी। कास नाइन्टी क्यों होगा, ये हमारा सरफेस का डायरेक्शन है और ये इंटेंसिटी का डायरेक्शन है, दोनों क्या है पैरेलल है, और पैरेलल में थीटा 90 डिग्री होता है, तो ये हो गया जीरो। इतना करने के बाद हम क्या निकालेंगे, टोटल फ्लक्स निकालेंगे। ये हमने फाइव वन निकाल लिया, फाइव टू निकाल लिया, फाइव थ्री निकाल लिया। अब हम निकालेंगे टोटल फ्लक्स। तो देयरफॉर टोटल फ्लक्स टोटल जो कि फाइव ई होगा, ये तीनों के सम के इक्वल होगा, तो ये क्या हो जाएगा E A plus E A plus zero that equal to two into E A, ये टू ई ए हो जाएगा, ठीक है। तो total flux two E A होगा। अब हम इसको क्या करेंगे, गास थ्योरम में पुटअप कर देंगे। देयरफॉर बाय गास थ्योरम, देखो मैंने आपको एक वर्किंग स्टेप बता दिया तो काम बहुत आसान हो गया, पूरा वर, उसी वर्किंग स्टेप पर चल रहा है, उसी को आपको फॉलो करना है। तो गास थ्योरम यहाँ पे अप्लाई कर दें तो गास थ्योरम का वैल्यू होता है phi E equal to Q upon epsilon naught. Phi का वैल्यू हम यहाँ पर निकाल चुके हैं two E into A equal to Q, तो क्यू का वैल्यू क्या है sigma into A upon epsilon naught. अब देयरफॉर यहाँ से फाइनल इक्वेशन को लिखो तो देयरफॉर यहाँ पर क्या होगा देखो, दोनों साइड से ए ए कैंसिल होगा तो टू को इधर ट्रांसफर कर दो तो ई इक्वल टू क्या हो जाएगा, sigma upon two epsilon naught, और ये होता है इसका फाइनल इक्वेशन। ये कितना आसान है, बहुत ही आसान है, working step same to same है। पहले चार्ज निकालो, सबसे पहले चार्ज निकालो, फिर फ्लक्स फाई वन निकालो, फिर फ्लक्स फाई टू निकालो, फिर फ्लक्स फाई थ्री निकालो, फिर टोटल फ्लक्स निकाल लो और ये टोटल फ्लक्स को गास थ्योरम में पुटअप कर दो, प्रूफ हो जाएगा। बस ऐसे ही है इसका application. और इसका हम नेक्स्ट और लास्ट application पढ़ लेते हैं, ये है electric field due to uniformly charge thin spherical shell. चलो भाई, अब ये स्फेरिकल सेल है, ये मजेदार टॉपिक है क्योंकि स्फेरिकल सेल, ठीक है, स्फेरिकल सेल मतलब क्या हो जाएगा, जो गोलाकार होगा, <clears throat> सेल मतलब हालो स्फेयर, सेल मतलब हालो स्फेयर। चलिए हालो स्फेयर अपन कंसीडर कर लें और बना लें इसको। कैलकुलेशन तो सेम टू सेम होगा। ये हालो स्फेयर है और इस हालो स्फेयर में हमने इसका रेडियस ले लिया, सपोज ये आर इसका रेडियस है, सपोज ये सेंटर आर रेडियस, और इसको हमने प्लस क्यू चार्ज दिया हुआ है, इसको हमने इस तरह से प्लस क्यू चार्ज दिया हुआ है। अब चार्ज इसके चारों ओर डिस्ट्रीब्यूट है। अब इसके आउटसाइड में हमको किसी पॉइंट पर इंटेंसिटी कैलकुलेट करना है। तो देखो स्फेयर बहुत आसान है इसलिए क्योंकि इसमें थ्री सरफेस नहीं है। स्फेयर हैविंग ओनली, स्फेयर के पास ओनली वन सरफेस होता है, only having only one surface, क्योंकि वो सिंगल सरफेस का बॉडी है। तो इसके लिए हम एक पॉइंट बाहर कंसीडर कर लेंगे और उसके लिए हम बना लेते हैं, उस पॉइंट को ले आते हैं अपन डॉटेड लाइन से, हम इस तरह से बना लें। ये सपोज इस तरह से एक पॉइंट हमने ले लिया और इसका जो रेडियस है, इसका जो रेडियस है वो हम ले लेते हैं, ये सपोज हमने कैपिटल आर ले लिया, या इसको थोड़ा चेंज करता हूँ स्मॉल कैपिटल को, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन फिर भी ये कैपिटल आर ले लिया, इसको स्मॉल आर ले लिया, और यहाँ पर पॉइंट पी है और यहीं पर हमको इंटेंसिटी चाहिए। ये हमारा फिगर है, इस तरह से बनेगा। तो सबसे पहले हम क्या करें, पी पॉइंट पर इंटेंसिटी कैलकुलेट करेंगे, नंबर ऑफ फ्लक्स अपन निकाल लेते हैं, total number of flux. Charge इसमें निकालने का जरूरत नहीं है, चार्ज क्योंकि इसमें चार्ज यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट होता है। तो इसमें जितना चार्ज है वही चार्ज डेंसिटी है, यूनिफॉर्मली इसमें डिस्ट्रीब्यूट हुआ है तो वही चार्ज डेंसिटी है, ठीक है। तो सीधा हम इसमें निकालेंगे number of flux, direct total number of flux, वो भी टोटल नंबर ऑफ फ्लक्स क्यों निकाल रहे हैं भाई हम, direct total number of flux क्यों निकाल रहे हैं, क्योंकि एक ही सरफेस है, ये सरफेस एस है और इसका कोई सरफेस का पार्ट नहीं होता। तो टोटल नंबर ऑफ फ्लक्स निकालेंगे जिसको हम कहेंगे phi E equal to E D S cos theta. अब यहाँ पर देखो ये हो गया ई, तो ई का वैल्यू होता है one upon four pi epsilon naught Q upon, ये डिस्टेंस हमने आर लिया है तो आर स्क्वायर ये हो जाएगा, तो ये हो जाएगा one upon four pi epsilon naught Q upon R square. एक मिनट सॉरी, यहाँ पर हमको तो यही फाइंड करना है, ई का वैल्यू हम यहाँ पर नहीं पुट कर सकते, दैट इक्वल टू ये होगा ई, वही तो कैलकुलेट करना है, वही तो कैलकुलेट कर उसका वैल्यू पुट कर रहा था मैं, डी एस का वैल्यू पुट करेंगे तो डी एस क्या है, सरफेस एरिया, ठीक है। तो सरफेस एरिया कितना होता है, स्फीयर का सरफेस एरिया होता है four upon three pi R square, ठीक है। ये हो जाएगा four upon three pi R square और इनटू यहाँ पर देखो ये 90 डिग्री है, यहाँ पर ये 90 डिग्री है मतलब सरफेस पर ये परपेंडिकुलर है, और जब सरफेस पर परपेंडिकुलर होता है तो थीटा जीरो होता है, ये हो जाएगा cos zero that equal to ये हो जाएगा E into four upon three pi R square, ये हो जाएगा total number of flux. Total number of flux निकालने के बाद हम क्या करेंगे, ये टोटल नंबर ऑफ फ्लक्स को हम पुटअप कर देंगे गास थ्योरम में। तो therefore by Gauss's theorem, by Gauss's theorem, ठीक है, बस दो लाइन में इसको पुटअप कर दो और वो सॉल्व हो जाएगा। तो फाई ई इक्वल टू क्या होता है, क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट होता है। इसमें फ्लक्स का वैल्यू हम पुट कर दें तो E into four upon three pi R square equal to Q का वैल्यू, क्यू का वैल्यू क्यू ही रहेगा क्योंकि यहाँ पर चार्ज डेंसिटी चार्ज ही है, upon epsilon naught, that implies यहाँ पर हम उसको आगे ट्रांसफर कर दें, ई निकालना है तो ई इक्वल टू हो जाएगा one upon four pi epsilon naught Q upon R square. ये फोर पाई आर स्क्वायर होता है, सॉरी सरफेस एरिया फोर, वो सॉलिड स्फीयर के लिए होता है, वो सॉलिड स्फीयर के लिए होता है, तो ये हो जाएगा four pi R square, four pi R square into cos zero that equal to E into four pi R square. ये फोर पाई आर स्क्वायर होता है, ये वैल्यू आप यहाँ पर Four pi R square. तो इंटेंसिटी का जो इंटेंसिटी का जो वैल्यू है वो क्या निकल जाएगा अपने को, ये हो जाएगा E equal to one upon four pi epsilon naught Q upon R square. और आप देखो इसी इंटेंसिटी के फार्मूला को हम क्या कर रहे हैं, यूज कर रहे हैं। ओके, नाउ नेक्स्ट टॉपिक। अब अगर हमारा इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक है जो कि इसी पर बेस्ड है, ये जो हम स्फेरिकल सेल पढ़े उसी पर बेस्ड है, और बहुत बार बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन को इस तरह से पूछता है, इसी टॉपिक को क्वेश्चन में इस तरह से पूछता है। कैसे पूछता है? Derivation of Coulomb's law from Gauss's theorem. मतलब गास थ्योरम के हेल्प से हमको कूलम्ब्स लॉ को क्या करना है, प्रूफ करना है। ये इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो एक्चुअल में ये है क्या, हमने अभी जो ये टॉपिक पढ़ा है उसी का आगे का एक्सटेंशन है, वो इसी के आगे का। तो जब वो क्वेश्चन पूछेगा तो आप इसको पूरा लिखोगे, इस टॉपिक को आप पूरा लिखोगे। क्लियर? यहां पर एक मिनट, हेडिंग को एक बार मैं लिख दूं यहां पर, थर्ड, बीच में इरेज हो गया लगता है हेडिंग इसका, ठीक है, स्फेरिकल सेल, बाकी तो ठीक है। Electric field due to uniform charge plane sheet, ये स्फेरिकल सेल, ठीक है। यदि आपको क्वेश्चन में पूछे कि हमको क्या करना है, कूलम्ब्स लॉ को डिराइव करना है, तो क्या करेंगे, यहां पर ये जो पॉइंट P है यहां पर एक Q not charge suppose कर लेंगे। ध्यान से सुनना, अब हम P पॉइंट पर जहां पर यूनिट चार्ज ले रहे थे वहां पर हम Q not charge suppose कर लेंगे। तो Q not charge फिर कितना फोर्स लगेगा, ये फोर्स क्या करते हैं अपन कैलकुलेट करते हैं कि यदि Q not charge हो तो Q not charge पर कितना होगा। अच्छा एक चीज और, वो पढ़ाने के पहले मैं आपको थोड़ा सा एक टॉपिक और पढ़ा दूं, और वो है एक मिनट, इनसाइड और आउटसाइड। यहाँ पर तो हमने सरफेस पर पढ़ा है। देखो ये पहला जो टॉपिक है वो on the surface, sorry outside of the surface, outside of surface, हमने सरफेस के आउटसाइड पर पढ़ा है। इसके बाद हम इसको दूसरा कंडीशन पढ़ लेते हैं, on the surface, सरफेस पर कितना होगा ये देखो, सरफेस का मतलब क्या होगा, अब यदि हमारा ये जो पी पॉइंट है वो यहाँ सरफेस में आ गया तब कितना होगा ये हमको कैलकुलेट करना है। तो ऑन द सरफेस क्या होगा, स्मॉल आर कैपिटल आर के इक्वल हो जाएगा। देयरफॉर इस कंडीशन में intensity E equal to one upon four pi epsilon naught Q upon R square होगा। ये है ऑन द सरफेस। क्लियर। इसके बाद हम देखते हैं third, inside of the surface. Inside of surface, यदि हम सरफेस के इनसाइड में आ गए, मतलब ये जो पॉइंट है अब यदि वो कहाँ आ गया, अंदर में आ गया, तो इनसाइड ऑफ द सरफेस क्या होता है, कई बार मल्टीपल चॉइस में कॉम्पिटिटिव में इसको पूछा है कि inside of the surface total number of charge will be zero. मतलब किसी भी इस स्फीयर सेल के अंदर में कोई चार्ज नहीं होता, चार्ज ओनली आउटर सरफेस में डिस्ट्रीब्यूटेड होता है। तो यहाँ पर क्यू नॉट, क्यू जीरो हो जाएगा और यहाँ पर हम वैल्यू को पुटअप कर दें तो therefore E will be also zero. E भी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, क्योंकि जब हम क्यू के वैल्यू को जीरो पुटअप करेंगे तो ई भी जीरो हो जाएगा। तो ये दोनों कंडीशन में ध्यान में रखना, ठीक है, ये कंडीशन भी मैं एक्सप्लेन कर दूं। हाँ, इसके बाद हम क्या देख रहे थे कि यूनिफॉर्म इस पर क्या हो जाएगा, तो यहां पर हम कंसीडर कर लेंगे, let us consider, consider Q naught charge kept at point P. हमने ये सपोज कर लिया कि जो P पॉइंट है वहां पर एक Q naught चार्ज रखा हुआ है। ये आगे का कैलकुलेशन है ना, उससे आगे कैलकुलेट करोगे इसको, कंटिन्यूअस होगा। Therefore force on, therefore force on Q naught charge. अब Q naught चार्ज में फोर्स कितना होगा, तो फोर्स F इक्वल टू होता है Q naught into intensity, ये होता है। दैट इक्वल ये हो जाएगा Q naught और इंटेंसिटी हमने कैलकुलेट किया है one upon four pi epsilon naught Q upon R square, ये हमने कैलकुलेट किया है गास थ्योरम के एप्लीकेशन से। देयरफॉर इस रिलेशन को हम क्या लिख सकते हैं, बस इसमें दो लाइन एक्स्ट्रा लिखना है और कुछ नहीं। Therefore F equal to Q naught को मैं यहाँ पर एडजस्ट करके लिख दूं तो ये हो जाएगा one upon four pi epsilon naught Q into Q naught upon R square, और नीचे में लिख दोगे which is, which is Coulomb's law, which is Coulomb's law. इस बात से प्रूफ हो जाएगा कि हमारा जो कूलाम्स लॉ है वो डिराइव हो गया। Okay, now next topic is Special condition electric field due to two infinite plane parallel sheet. That means यहाँ पर हमको ये देखना है कि हमारा जो प्लेन सीट है, अभी जो हमने पढ़ा वो उसके टू यदि सीट है, टू पैरेलल सीट है, ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि न्यूमेरिकल्स इसे कई बार पूछा है। तो टू सीट के लिए स्पेशल केस हम देख लें यहाँ पर। देखिए सबसे पहले हम देखें कि एक सीट सपोज अपने पास इस तरह से है, टू पैरेलल सीट मैं आपको पहले यहाँ पर फिगर में बता दूं। एक सीट सपोज ये है, थ्री डायमेंशन फिगर है, और दूसरा पैरेलल सीट सपोज ये है। साइज छोटा बड़ा हो सकता है यहाँ पर, लेकिन आप समझ लो होमोजीनियस सीट है, एक जैसा सीट है। यहाँ पर टू सीट हमने ले लिया, जैसे मेरी हथेली है ऐसे टू पैरेलल सीट है, एक सीट है एक सीट है। अब ये दोनों मिलके किस तरह से फील्ड डेवलप करेंगे हम देख लेते हैं। तो सपोज इसका चार्ज डेंसिटी सिग्मा ए है, इसका charge density suppose sigma B है। अब इसको हमने चार्ज दिया हुआ है, तो सपोज इसके दोनों के लेफ्ट साइड में हमने निगेटिव चार्ज दिया है, लेफ्ट में निगेटिव चार्ज दिया है, तो ये जो फर्स्ट फील्ड क्रिएट होगा, पहला फील्ड, ये दोनों का निगेटिव निगेटिव होगा क्योंकि दोनों के लेफ्ट साइड में है। सेकंड फील्ड जो क्रिएट होगा यहाँ पर इसका पॉजिटिव होगा, राइट साइड है, इसका निगेटिव होगा, तो प्लस माइनस होगा ये। और ये जो थर्ड फील्ड डेवलप होगा, ये थर्ड फील्ड क्या होगा, दोनों का पॉजिटिव पॉजिटिव डेवलप होगा। इस तरह से फील्ड यहाँ पर डेवलप होंगे। अब हमने देखा है कि प्लेन सीट के लिए जो फार्मूला है, प्लेन सीट के लिए जो फार्मूला हमने देखा है, intensity of electric field E equal to, वो होता है sigma upon two epsilon naught. ये sigma upon two epsilon naught, ये प्लेन सीट के लिए हमने इंटेंसिटी कैलकुलेट किया है। ओके, अब यहाँ से हम देखें कि प्लेन सीट के लिए जो इंटेंसिटी कैलकुलेट किया उसके बेस पर हम तीनों के लिए अलग-अलग इंटेंसिटी कैलकुलेट करेंगे, फर्स्ट फील्ड के लिए, सेकंड के लिए और थर्ड फील्ड के लिए। तो देखो यहाँ पर फर्स्ट फील्ड के लिए इंटेंसिटी क्या होगा, ई फर्स्ट, इस फील्ड को बोल रहा हूं मैं ई फर्स्ट, पहला, ये पहले फील्ड के लिए। तो ध्यान देना यहाँ पर सिग्मा का जो वैल्यू यहाँ पर टोटल सिग्मा लेंगे तो दोनों माइनस है, तो हो जाएगा minus sigma A minus sigma B minus sigma A minus sigma B upon two epsilon naught. इस फार्मूला से बनेगा। यहाँ माइनस को हम कॉमन कर लें तो हो जाएगा sigma A plus sigma B upon two epsilon naught. ये पहला फील्ड होगा। अब यदि हम सेकंड फील्ड के लिए कैलकुलेट करें, सेकंड फील्ड के लिए इंटेंसिटी यहाँ के लिए, तो देखो इसका प्लस है, इसका माइनस है, तो ये हो जाएगा ई सेकंड। ये हम जब कैपेसिटर पढ़ेंगे इसका बहुत यूज होगा, अभी जब हम आगे कैपेसिटर पढ़ेंगे नेक्स्ट चैप्टर में तो वहाँ बहुत यूज होगा। तो ई सेकंड हो जाएगा Sigma A plus minus sigma B upon two epsilon naught second field में। मतलब इस तरह के यदि सिचुएशन हो तो ये फार्मूला लगेगा। और थर्ड फील्ड जो क्रिएट हुआ है ई थर्ड मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ ई थर्ड, तो दोनों का यहाँ पर पॉजिटिव होगा तो ये हो जाएगा sigma A plus sigma B, sigma A plus sigma B upon two epsilon naught. ये थ्री फील्ड यहाँ पर क्रिएट होते हैं। तो आपको ये फार्मूला बहुत अच्छे से लर्न करके रखना है कि किस किस फील्ड में किस तरह का इंटेंसिटी कैलकुलेट होगा, क्योंकि न्यूमेरिकल्स में बहुत काम आएगा और आपको कैपेसिटर वाले चैप्टर में काम आएगा। अब जैसे कि हम हर टॉपिक के बाद कुछ न्यूमेरिकल उससे रिलेवेंट कर रहे हैं, तो इससे भी रिलेटेड हम कुछ न्यूमेरिकल्स कर लेते हैं। तो हम यहाँ पर सबसे पहले इससे रिलेटेड कुछ न्यूमेरिकल सॉल्व कर लेते हैं, देखो, ताकि आपको आगे न्यूमेरिकल सॉल्व करने में प्रॉब्लम ना हो। ये हमारा एक क्वेश्चन है, a charge of 17.7 into ten to the power minus four coulomb is distributed uniformly over a large sheet, sheet पर ही बेस्ड है, of area 200 metre square. Calculate the electric field intensity at a distance 20 centimetre from it. ये एक अच्छा क्वेश्चन है जो डायरेक्ट कॉन्सेप्ट पर है। अभी मैं आपको जो न्यूमेरिकल करा रहा हूँ, थोड़ा मेरी बात आप ध्यान से सुनना। अभी जो मैं न्यूमेरिकल्स आपको करा रहा हूँ वो सीधा सीधा फार्मूला को कोरिलेट करता हुआ न्यूमेरिकल्स है, ताकि आपको उसका एप्लीकेशन समझ में आए कि जो फार्मूला हम कर रहे हैं वो न्यूमेरिकल्स में कैसे काम आएगा। उसके बाद जब हम आपको न्यूमेरिकल्स का सेपरेट वन शॉट वीडियो देंगे, वहां पर न्यूमेरिकल्स के स्टैंडर्ड को हम कॉम्पिटिटिव एग्जाम और बोर्ड एग्जाम को कंबाइन करते हुए देंगे। ओके, चलिए तो इसको हम सॉल्व करें, डायरेक्ट फार्मूला पर बेस्ड है। तो हमारा जो कैलकुलेशन होता है, फार्मूला आपको पता है कि इसके लिए यदि हम फार्मूला देखें E इक्वल टू, तो प्लेन सीट के लिए E इक्वल टू होता है sigma upon two epsilon naught, ये होता है। तो सबसे पहले तो हमको क्या चाहिए, सिग्मा चाहिए, और सिग्मा का वैल्यू चाहिए, उसको यहाँ पर पुटअप करेंगे। तो फिर हम सिग्मा का वैल्यू निकालें तो but sigma equal to charge density equal to अपने को पता है, चार्ज डेंसिटी इक्वल टू होता है चार्ज अपान एरिया। तो चार्ज अपान एरिया ये हो जाएगा। अब क्वेश्चन में हमको चार्ज क्या दिया हुआ है, देखो चार्ज का वैल्यू हमको क्वेश्चन में दिया हुआ है 17.7 into ten to the power minus four, 17.7 into ten to power minus four ये चार्ज का वैल्यू है। अपान एरिया, एरिया दिया है 200 मीटर स्क्वायर, ये है 200 मीटर स्क्वायर। अब इसको हम सॉल्व करें तो 17.7 में 200, मतलब 2 को 2 को डिवाइड करो, 2 0 तो इसके साथ में जाके माइनस हो जाएगा, तो ये माइनस सिक्स हो जाएगा। और यहाँ पर हम डिवाइड करें 17.7 में 2 को, तो पहले तो यह हो जाएगा ये two ten to the power minus six, दो जीरो यहाँ का, और 17.7 में 2 डिवाइड करो, ये 2 डिवाइड करने से आएगा 8.85, eight point eight five. इस तरह से आप देखो ये हम निकाल लेंगे चार्ज डेंसिटी। जब हम चार्ज डेंसिटी कैलकुलेट कर लेंगे तो इस चार्ज डेंसिटी को हम इंटेंसिटी वाले फार्मूला में पुटअप कर देंगे। ओके, तो इंटेंसिटी वाले फार्मूला में जब उसका वैल्यू हम पुटअप करेंगे तो क्या हो जाएगा देखो, therefore intensity E equal to sigma का वैल्यू हो गया eight point eight five into ten to the power minus six upon two epsilon naught. तो two into epsilon naught, epsilon naught का वैल्यू क्या होता है, एप्सिलॉन नॉट का वैल्यू मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया था जब हमने कूलाम्स लॉ का टॉपिक आपको पढ़ाया। तो एप्सिलॉन नॉट का वैल्यू होता है eight point eight five, eight point eight five into ten to the power minus twelve. ये होता है eight point eight five into ten to the power minus twelve. ये वैल्यू हम यहाँ पर पुटअप कर देंगे तो यहाँ पर देखो इस क्वेश्चन को इस तरह से एडजस्ट किया गया है कि eight point eight five cancel out हो जाए, बहुत आसानी से कैंसिल आउट हो जाए, इस तरह से एडजस्ट किया हुआ है। ऐसे इसके डेटा को ही दिया गया है। Eight point eight five, eight point eight five के साथ में कैंसिल आउट हो जाएगा वन अपॉइंट टू। अब देखो वन अपॉइंट टू होता है zero point five, zero point five into ten to the power क्या हो जाएगा, ये जाके six minus six plus twelve मतलब क्या हो जाएगा, ये सिक्स हो जाएगा, दैट इक्वल। अब आगे इसको हम सॉल्व करें तो जनरली हम क्या है एक वैल्यू को इंटीजर रखते हैं लेफ्ट साइड में, तो इसको फाइव को डेसिमल उधर खिसका दें तो हो जाएगा five into ten to the power five newton coulomb inverse square, ये इसका आंसर होगा। ये इंटेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड का यूनिट है। तो five into ten to the power five newton per coulomb इसका आंसर होगा। तो देखो ये डायरेक्ट फार्मूला पर बेस्ड है, इस तरह से क्वेश्चन सॉल्व होगा। किसी भी गास थ्योरम के एप्लीकेशन का जितना क्वेश्चन है डायरेक्ट उसका वैल्यू पर आपको put up, value put up करके सॉल्व कर सकते हो। चलिए एक और क्वेश्चन देखें जो मैं आपको स्पेशल केस बताया, उस पर एक क्वेश्चन देख लेते हैं अपन। देखो इस क्वेश्चन को बहुत ध्यान से रीड करो आप। ये क्वेश्चन है two large parallel thin metallic sheets, plates, plates है ना, टू मेटेलिक प्लेट्स है, वही है, are placed close to each other, एक दूसरे के क्लोज हैं, ये पैरेलल थिन सीट है। अभी मैंने आपको जो स्पेशल केस पढ़ाया, इसीलिए मैं स्पेशली स्पेशल केस को आपको भी एक्सप्लेन किया। ये जो स्पेशल कंडीशन है इस पर न्यूमेरिकल्स बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार इसमें से क्वेश्चन आया हुआ है, इसी को मैच करता है question. The plates have surfaces charge densities of the opposite signs and magnitude 20 into ten to the power minus twelve centimetre inverse square, कल कूलाम ना, coulomb metre inverse square. The electric field intensity, अब यहाँ पर टू कंडीशन में हमको कैलकुलेट करना है question. First in the outer region of plates, plates के आउटर रीजन में, ठीक है, दोनों प्लेट रीजन में अपने को कैलकुलेट करना है। दूसरा क्या बोलते हैं अपने को, in the interior region between plates, plates के इंटीरियर रीजन में, एक तो आउट, आउटर रीजन में करना है, उसके इंटीरियर रीजन में करना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसको कैलकुलेट करते हैं।
कैलकुलेशन फर्स्ट हम लेते हैं किसके लिए, फॉर आउटर रीजन, इस तरह से आउटर रीजन के लिए। अब हमको क्वेश्चन में क्या बोला है इसको आप ध्यान में रखना। क्वेश्चन में हमको स्पेशली बोला है कि इसमें अपोजिट चार्जेस हैं, ठीक है, अपोजिट साइंस हैं, मतलब उसके जो चार्ज डेंसिटी है एक प्लस है एक माइनस है। यहाँ पर हमने ध्यान रखना, यहाँ पर हमने अपने चार्ज को दोनों को पॉजिटिव लिया है, ये सिग्मा ए और सिग्मा बी ये दोनों पॉजिटिव है। और देखो क्या बोला है, आउटर रीजन, तो आउटर रीजन ये है, ये इसका आउटर रीजन है जिसका फार्मूला ये है थर्ड, ई थर्ड, ये आउटर रीजन है, ये इंटीरियर रीजन है। तो आउटर रीजन के लिए हम फार्मूला अप्लाई करें तो इस फार्मूला को आउटर रीजन के लिए देखो ई इक्वल टू हो जाएगा E equal to sigma A plus sigma B upon two epsilon naught, ये होता है। अब इसके वैल्यूज यहाँ पर पुटअप किया जाए, सिग्मा ए और सिग्मा बी का वैल्यू यहाँ पर पुटअप किया जाए तो सिग्मा ए सिग्मा बी का वैल्यू क्या हो जाएगा, देखो दोनों में बोला है two large parallel thin plates are placed close to each other, the plates have surface charge density equal, equal charge density दोनों में है, तो इसका हो जाएगा सिग्मा प्लस और इसका हो जाएगा माइनस सिग्मा, क्योंकि उसमें अपोजिट चार्ज है। क्वेश्चन में बोला है कि सिग्मा बी मतलब दूसरा क्या है, अपोजिट चार्ज है, तो प्लस और ये माइनस हो जाएगा, that equal plus sigma minus sigma cancel out होके जीरो हो जाएगा। That means इसका जो आउटर रीजन होगा उस आउटर रीजन में जो इंटेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड वो जीरो होगा। इस तरह के क्वेश्चन कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी पूछे जाते हैं। ये कॉम्पिटिटिव के लिए इसलिए इंपॉर्टेंट है कि मैक्सिमम स्टूडेंट्स इस पर अप्रोच नहीं कर पाते कि ये वाला फार्मूला लगेगा, बस याद कर लेते हैं प्लेन सीट के लिए। तो प्लेन सीट तो एक सिंगल सीट है, लेकिन यदि टू पैरेलल सीट हो, इस तरह से मोर देन टू सीट्स भी हो सकते हैं। तो मोर देन टू सीट्स होंगे तो आपको सीट के अकॉर्डिंग उसको देखना है कि किसका पॉजिटिव है किसका निगेटिव है, उसके अकॉर्डिंग आप उसको सॉल्व कर सकते हैं। Okay, now next second condition is, इसका जो दूसरा कंडीशन है, ये दूसरा कंडीशन को देखो, मतलब interior region, for interior region, for interior region, interior region के लिए हम देखें तो अभी मैंने आपको बताया, देखो एक बार दोबारा आपको याद दिला दूं, ये हमारा इंटीरियर रीजन के लिए फार्मूला है, sigma A minus sigma B upon two epsilon naught, sigma A minus sigma B upon two epsilon naught. ये फार्मूला हम यहाँ पर अप्लाई करें तो क्या हो जाएगा, देखो E equal to sigma A minus sigma B upon two epsilon naught. चलिए अब यहाँ पर हम इसके इसके जो वैल्यूज़ हैं उसको पुटअप कर दें, तो दोनों का वैल्यू हम पुटअप कर देते हैं, ठीक है। सिग्मा के अकॉर्डिंग अपन पुट कर दें उसको, तो पहले तो मैं सिग्मा ए सिग्मा बी के ही रूप में लिख लेता हूँ, sigma minus minus sigma upon two epsilon naught, that equal minus minus plus हो जाएगा टू सिग्मा, तो टू टू कैंसिल होगा तो सिग्मा अपान एप्सिलॉन not हो जाएगा ये। अब सिग्मा का वैल्यू हमको क्वेश्चन में दिया हुआ है, देखो इसका मैग्नीट्यूड दिया है ये twenty into ten to the power minus twelve, twenty into ten to the power minus twelve divided by epsilon naught, जिसका वैल्यू होगा eight point eight five into ten to the power minus twelve. अब इसको सिंप्लीफाई करो भाई, इसको सिंप्लीफाई करो, ट्वेंटी में एट पॉइंट एट फाइव को डिवाइड करो, इसको आप लोग डिवाइड कर लेना, मैं डिवाइड करके आपको डायरेक्ट बता रहा हूँ, ten to the minus twelve तो कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यह आ जाएगा twenty upon eight point eight five, two point two six, ये होगा टू पॉइंट टू सिक्स, और ये तो कैंसिल आउट हो गया, ये हो जाएगा न्यूटन कुलाम इनवर्स स्क्वायर। तो इस तरह के न्यूमेरिकल्स इसमें इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है, ये क्वेश्चन आया हुआ क्वेश्चन है। तो देखिए यहाँ पर हमारा इस चैप्टर का टॉपिक कंप्लीट होता है और ये हमारा चैप्टर नंबर वन था, Electric Charges and field. Electric Charges and field को हमने आपको कंप्लीट चार्ज के कॉन्सेप्ट से, व्हाट इज चार्ज से लेके पूरा सिलेबस के अकॉर्डिंग पॉइंट टू पॉइंट पूरे सिलेबस को ध्यान में रख के हमने पूरा लास्ट टॉपिक तक विथ न्यूमेरिकल्स आपको बताया। जितने भी कॉन्सेप्ट बताए उससे रिलेवेंट हमने आपको न्यूमेरिकल भी बताया। तो ये आप शुरू से आखिरी तक इसको एक बार अच्छे से रिवाइज करो, अच्छे से देखो, और उसके पूरे आपको पीडीएफ फॉर्म में जिसका जो नोट्स है वो हमारे एप्लीकेशन में मिलेगा। हमारा एप्लीकेशन है origin द लर्नर्स हब। आप प्ले स्टोर में या इस, आप सेव कर लीजिए, आप डाउनलोड कर लीजिए, उसके बाद जाके आप स्टडी मटेरियल के सेक्शन पे जाइए और वहाँ पर आपको फ्री नोट्स मिलेगा। नोट्स के लिए आपको कोई फी पेड नहीं करना है, तो कंप्लीट वहाँ पर आपको नोट्स मिलेगा। इस तरह से आप पूरे वीडियो को देखने के बाद नोट्स भी बना सकते हैं और कंप्लीट सिलेबस 100% प्रिपेयर करके आप अपने बोर्ड एग्जाम में मैक्सिमम मार्क्स, इवन आप 100% मार्क्स भी ला सकते हैं, क्योंकि हमने 100% टॉपिक को पूरे डेप्थ में कवर किया हुआ है। इसी तरह से आपको कंटिन्यूअस हर चैप्टर का वन शॉट वीडियो मिलता रहेगा, तो आप अच्छे से मेहनत करिए और अच्छा मार्क्स गेन करिए। Okay okay, thank you, thank you so much.